जिसे चाहा वो न मिला जिसे चाहा वो न मिला और जो नो चाहा वो मिला सोचते हैं जिन्दगी में क्या खोया और क्या पाया चलो करते हैं सुरू बिस्मिल्लाह स्री गनेश करते हैं चलो आज हमें एक छोटा सा टोपिक बहुत ही जी तरीके से बताऊंगा मैं ज्यादा माथा स्वीधान की कुछ चीजे हम अनुछेदों में नहीं लिख पाए, उन्हें अनुछ उची बना दिवस, और क्या है, मून स्वीधान जब था तब यह थी आठ, और वर्तमान में यह है बारा, तो हम सब से पहले वो पढ़ेंगे जो मून स्वीधान के अंदर की, फिर कब-कब जोड़ी गई, उनको भी हम एक तरीके से करते हैं, कंप्लीट कर लेंगे, अब मैं आपके कमेंट ज्यादा नहीं पढ़ पाऊँगा, मैं कोशिस करता हूँ कि जल्दी से इसको बढ़िया तरीके से समझाओं आपको, ताकि आपको लगे कि थोड़ा आप में भी मेरा एक राबियां, के कै है, मेतन दिल नुचायो, तु तो मजाक में लेगी, मेतन बबबबबबबबबबब करता रहा, पर तु तो कि योगी होगी, साहिरी तो घजब है, यार कुछ भी कहे, शांदार साहिरी, ये साहिरा ना लिखे करो, पेर के मेरा अंदुरू बोज़ को सा और दिये, बुजा दिये, जितना भी तेल था, सर को लगा कि चंग दिये, चलो, मूल स्विधान में कितनी है, मूल स्विधान में, आटम सुची, आप मैं आपके कमेंड नहीं पढ़ों, सिर्फ पढ़ाई पर ज्यान देगा, कलास में कोई उन्दो सुन्दो नहीं बोलेग है, मेरे पैसे का जले गए, हमें आप से लूटने वाले गुरू की जरूरता है, धन्यवाद गुर्देओ, हमसे पैसे लूट नहीं, इसे कुण से लूट गी हो, कुण से जोइन बटन, आप पांप कोई जोइन बटन राखा ही को नहीं, मार रहे हैं, ब्लोग मार, किर हमारे पास कोई जोइन बटन नहीं है, हाँ, यूटूब पे कुछ लोग जोइन बटन रखते हैं, अपने कोई जोइन बटन नहीं है, अपना यूटूब चेनल पे कोई जोइन बटन नहीं है, ब्लोग मार रहे हैं, गेटी मार रहे हैं, कट मार रहे हैं, कट मार रहे हैं, वाल इन वन नहीं आओ सब जगों गाईब कर जो हमारे बास बटनी नहीं है हमने जोईन बटन करी नहीं रखा है चलो शुरू करते हैं पहली दूसरी तीसरी ठीक है पहली दूसरी तीसरी फिर आपने इन नहीं करते हैं चोथी पांचवी चट्टी फिर साथवी आठवी को अलग से पढ़ लेगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आखन बाद बटना देखो हम किसकी अनुसूची आराम से समझते जाओ आपको पूरा आराम से समझ में आएगा आपका बहुत अच्छी तरीके से आएगा अनुसूची तो मैं यही याद करवा दूँ आपको क्योंकि पहले इजी टोपिक लेना चीए ताकि थोड़ा सा रुत्वा पढ़ जाई सबसे पहले हम किसकी अनुसूची पढ़ रहे हैं सर हम भारत की अनुसूची पढ़ रहे हैं अरे भारत में कितने राज्ये हैं कितने केंदर सासित परदेश हैं यह कहां देखना है सबसे पहले ही देखना है सबसे पहले बारत के बारे में लिको तो पहली अनुसूची में क्या है? पहली अनुसूची में हमारे जितने भी राज्ये हैं और जितने भी केंदर सासित परदेश हैं वो लिखे गए यानि वर्तमान में 88 सनुपात है तो कोई भी नया जुड़ेगा, गटेगा, बढ़ेगा जो भी प्रोसेस होगी वो सारी की सा द्दान शंसोदन द्वारा दिल्ली को रास्ठानी का धर्जा दिया गया ठीक है, आठरे जेगी सोपेलिफोत बारतगा, बारे में जिकर बारतें किता राजजी किता होता है अब बात करांगा नेता जी नेता बनते ही दो काम होंगे तनखा लेंगे वे तनवे बते और सपत भी लेंगे बात ये आती है कि पहले सपत दिलाएं कि पहले पैसे दिलाएं खेल तो सारा बेटा पेसों का यह है बाप बड़ा ना भया सबसे बड़ा रुपया दूसरी तीसरी अनुसुची में नेताओं की सपत और पैसे एके तो आप confused नहों तो सीधा ध्यान रखो कोई लोगों के लिए पैसों से बड़ा कुछ भी नहीं है सब कुछ पैसे को ही मान रखा है तो फिर पहले पैसा सपत बाद में दिरा दियो यानि दूसरी अनुसुची में क्या है दूसरी अनुसुची में ये लिखा गया है यानि दूसरी अनुसुची में मैं क्या कहूँ दूसरी अनुसुची में हो गया वेतन यानि पदादिकारियों का वेतन वे भत्ते सर जैसे जैसे राष्टपती को 5 लाख मिलता है तो इस तरीके का सारा उनका हम अलग से पढ़ेंगे जैसे राष्टपती को कितना मिलता है राष्टपती को जैसे 5 लाख है उपराष्टपती को 4 लाख है वैसे उप्रास्पती को वैसे वेतन सुनने होता है लेकिन हो सभापती के रूप में और फिर जैसे राज्येपाल को साड़े तील लाग तो उनका जिक्र हम बाद में करेंगे जब हम पढ़ते जाएंगे तब एक एक चीज को पढ़ते जाएंगे यानि सबसे पहले हमें पैसे दो फिर हमें सपत दिला दो चाहिए तीसरे में क्या है ये जो पदा दिकारी है जैसे मंत्री है हाई कोर्ड सुप्रीम कोर्ड इनके सपत का लेकिन इन सपतों में एक चीज और बताओ रास्टपती उपरास्टपती राज्य पाल इनका विवरन अनुछेदों में भी है जैसे रास्टपती का है 60 उपरास्टपती का 60 राज्य पाल का यानि रास्टपती से निच्छे होता है तो एक गटाओ 60 में से, कितने वे गुण 60, एक गटाना है वो एक इधर लिख दो, राज्येपाल यानि इनका अनुछेदू के अंदर भी जिक्र है, लेकिन वैसे कहा हो जाएगा, तीसरी अनुछूची में इनके सपत बगेरे की जान कितनी आपको यह बता दी भी इनका अलक्षे अनुछेदू में रास्टपती का, उपरास्टपती का और इसके बारे में यह तो अलक्षे मैंने बताई दिया, यह तो बता दिया, तो अलक् yardım के बारें क्या करो, चलो तेन अनुछूचिए आपको याड़ोगी, चलो आगे च कोण सी अनुसूची देखनी है पांचवी छट्टी साथ यानि पांचवी कहां तक पड़ ली हमने तीन तक ही पड़ा है सोरी एक देखो राज्यों से राज्ये सबा में कितने लोग जाएगे shortcut में मैं बात कुँए, यानि राज्य से, राज्य सबा में कितने परतिनी दी जाएंगे, उन चीजों के बारे में लिखा गया है, कौन सी अनुसूची में, चोथी के अंदर, और ये कितने के आधार पे, गुनमीश सो इकेतर की जनसंक्या के अनुपात में लिया गया है, वह क कि जनसंक्या के अनुपात में था, तो लोगों न सोचा क्यूंकि जिसका राज्य सबा में या लोग सबा में परतिनी दी तो बढ़ेगा, तो उसका दबदबा बढ़ेगा उस टेट का, तो बोल जी ऐसा करो कि जनसंक्या ही बढ़ालो, आग लगा देओ, आपी सद से तब ये नियम करना पड़ा जनजाती के परशासंद के बारे में है जैसे बहुत सारे नहीं होते जैसे टी एसप के अलग से पदाते हैं तो उनको एक तरीके से उथान के लिए यानि अनुसूची जाती, अनुसूची जनजाती उनके परशासन के बारे में हैं लेकिन छट्टे में एक सिदा से याद राखो, मम्ता ने याद राखो मैं, मैं, ता, ता में कुण सा स्वर है? आ अनुसूची जाती, जनजाती के परशासन के बारे में हैं ठीक है गुर्जी है, पांच वी, इंगमा ही फेर अलग निकाड दिया, किन निकाड यह अलग निकाड यह ममतान है, यानि ममता को मतलब हो गयो मेघाले, मिजोरम, तागो त्रीपुरा, आगो आसां, इन जंजाती छेतरों के अलग से परसासन के बारे में विवरण है किसमे अ पहली राज्यां के बारे में, बारत के बारे में, दूसरी तीसरी नेतागी सपत और रिप्यां के बारे में, पहली रिप्या लेाना है, यानि दूसरी अनुसूची में रिप्या, तीसरी अनुसूची में सपत, चोथी पांच वी, छट्टी, इनको साथ में याद करना, चो शॉरम, मेखाले, तिरीपुरा, ता में आ की मात्रा है, असम, असम, असम जो भी है पटवार में है क्या, सो क्या मैं है तुपड़ ले, बताओ इतने तक समझ में आई क्या, इतने तक समझ में आई क्या, यह अनुसुच्ची बड़ी important है, कोन सी सात्मी और 8 है ये दोनों ही important है δोनों को बढ़िया तरीके से हम पढ़ने की कोसिस करते हैं क्या है इसमें ऐसे याद रखना है कोन सी यान सुची है ये सरीवफ यान सुची है साथ में तु सीधा याद रखना सै से साथ में सै से सुची सक्तियों का बंटवारा इसमें सुची है सिधा इसे याद अभी सैसे साथवी सैसे सुची तील सुचिया है संग सुची राजे सुची संवर्ड़ी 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 देखो किया, यानि तीन सूचियां बना दी, एक बना दी संख, एक बना दी राज्ये, और तीसरी बना दी संवर्थ, यानि विश्ये का मतलब यह हो कि अलग-अलग चीजे है, कुछ चीजे संख को दे दी गई, कुछ राज्ये को दे दी, कुछ संवर्थी, यानि दोनु जिस पर नियम बनाए संग और राजी, अब देखो कैसे, इनमें कौन-कौन से विशेर कितने इस चीज को थोड़ा सा मैं बाद में बना दूगा लेकिन यामना, वैसे ये सुची 1935 से ही थी, स्विधान 1935 में से ही शुरू है ये, 1935 में संग सुची में गुणसट विशे थी, यानि squeezing पूल सुची में सुची में सच्चाण में थे, राज्य शुची में 66 थे और समवर्ती में 47 थे, लेकिन हमने इसको दिरे दिरे तोड़ा मरोडी करके कम जयादा किया, अब बात करें कि कितने है, अब जो है वो वैसे देखें तो सत्याण में है, लेकिन किताबें 100 ल जो सब्जेक्ट में, स्कूल एक्टरार वाले में जब ये पर्सन पुछा, तो उसमें सत्याण में सही माना था, अगर सत्याण में सो दोनों option आजे, सत्याण में option नहीं है, तो 100 ज्यादा सही माना है, तो 100 सही है, समझे क्या इस बात को, option के आधार पे इसको देख लेना, RPSC तो सत्याण में 100 परविष्ट हैं, हाई ये बात सही है, RPSC सत्याण में पे अटकी हुई है अभी, इनका 5 उपर नीचे करतो बस और कुछ नहीं, यानि इसमें से 5 गटाओ, अब इसके 61 बचे हैं, इसमें 5 गटाओ, वापस से ये बाँ, इसको संग बनाएगा, यानि बाब बनाओगो, आपर नियम बाबो बनाओगो, आपर बेटो बनाओगो, कोई जरूरी निको निया बेटो, बाब बेगी चल लगी फिरी, सामान्य ते बेटा बनाएगा, लेकिन बाब को इंटर्फेर भी हो उसके, दोनों मिल गए बना लेओ, देख लेओ, वीरिष्टियों करनों, एक कौन करनों, अब दोनों वांगी चल लगी, गुरुजी आवाज बढ़ाओ, आवाज कम मेरे, हैं, मन तो कम को लाग रियाद, खुद को हार गया, बात अलग है, तकदीर के आगे जुकने वाला नहीं हूँ, मुसीवतों में कहां अपनी रफदार बढ़ा ले, क्योंकि अब मैं रुखने वाला नहीं हूँ, साजी को रुखर है, देखो, अब थोड़ों सो में, आब ताजीओं कि गुर्जी संग सुची का विश्य कुण साव है, समवर्ती सुची का विश्य कुण साव है, थोड़ों सु मान बताओ दी, देखो, जी आप मान ले थानाग लो, आप पूछले, कह, रेल विश्य क्या मों है, तो राजस्तान में कोई रेल मंत्री है गे बाई उसी रेल मंत्री तो राजस्तान में जो को नी तो इसका मतलब विश्य किसका है संग का थोड़ो बहुत दिमाग आपाने लगानों ही पड़ेगो जैसे बारती रक्ष्यागी जिम्मेवारी की यह है बारत में रक्षा आगी जिम्यवारी मेन रूपू संगी है विदेसी मामला में कदि आपन एठांगे लोगछी कोजागा विदेसी मामले वी किस में आजाएंगे संग में आजाएंगे युदध और श्यांती का ली युदध और मोद्धी यहां कोन करयो क्यों, क्योंखो संग हो है जदा आपा मोदी नहीं कांगा, तो युद्ध बगेर ये परमानुपरिक्षन करयो जदा आपना एटो, आपना मुख्य मंत्री गए कि कहते हैं ये ना कि परमानुपरिक्षन इंद्रा जी के समय हुआ, अटल जी के समय हुआ क्यों? ये वी से ही उनका है परमानू बगी रहे राज जे सुची राजस्तान पुलीस की बरती नहीं आवेज थे, कि इन कोगा? बताओ दिल्ली की पुलीस किसके अंधर में आती है? चला एक परसंद बताओ इतना मैं थार कमेंट पढ़े राव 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 टी सेट कोंड सी कम्पनी किये? विरु को निया आज़े बताना, जो परसंद पुच्छा है वो बताना दिल्ली किसके अंधर में आती है? आरे का सारा बाबाच आम भारा, हाँ मैं दुबारा रपर रिपीट मानों, तीन बार रिपीट मानों, फेर ही नहीं याद वो उसर्ट ल्याँगा देखा किया याद को निया? संदी ये गोड़ा डरती हूँ परनाम देखो गैलने कोन सुनियोगे? केजरिवाल तो बोले हो कहे पुलीस मन सुमपो पुलीस आरा कहे मन सुमपो क्या होता है? पुलीस जो है वो राज्ये के अंडर में आती है मालो ऐसा कोई मामला हो जाए के अंदर से हमारे आमालो परदानमंतरी आहे अपने यहां का मुख्यमंतरी कहे दे उत्रन ना दे ये और पुलीस आ रो तो आपने जो पुलीस है वो राज्य की अदिना पुलीस अपने पुलीस में अगर अपने गैलोजी कह देनें कि पांक साल उम्मर और बढ़ा देवाई या एज में छूट दे देओ, तनखा और बढ़ा देओ, तो हो सकता है, क्योंकि पुलिस विश्य किसका है, राज्य सुची का विश्य, जेल जो होती है न, वो भी राज्य के अंडर में आती है भई, कर्शी लेश का, दोनों बेल सकते हैं, फिर बात आती है समवर्ती सुची, जैसे दीवानी है, फोजदारी है, शिक्ष्या भी बईया समवर्ती का है, ब्या है, तलाक है, बिजली है, वन किसका विश्य लिखाते हैं वन किसका विश्य समवर्ती सुची का, समझ गया गए? अबाइं ओके हैं, इतना कमेंट जल्दी किया चालना आ गया, गुर्जी आज न्यालो गया, आज क्या न्यालो या, आज किए मिलियो रच को थोड़ा सा धिमाग सा लगाना है, कि इसका मंतरी हमारे हमारे हाँ है, कर नहीं चेंजिंग होद नहीं नहीं ये जैसे सेना है तो केंदर का विश्य हो गया सेना को थनवेरों बारती आर्मी गेलो तो केड़ों मान लेगी तो इह साब फोड़ों सो दिमाख लगाने पड़ेगों ये विश्य किसका है ठीक है कुछ विश्य जो है वो दोनों में आ गए समझ गए बात को आगे चलो दुब रजबाये सवामस उच्लश। पांचों सटों सटों आमान लigration बात के में हमारी 22 भासाओं इंग है वर्तमान में कितनी भासाइं है वर्तमान में 22 भासाइं alors लेकिन मूल स्विधान में कितनी थी, मूल स्विधान में वत्ष चवदय थी, इसका मतलब बाकी बाद में जुड़ी है, इकी सोरी केतर किता वै, इकी सोरी केतर बाण में वै, मूल स्विधान में 22, सोरी, स्विधान में 22 है, मूल स्विधान में जो है न, जन संक्या, जन गणना, जन गणना केंदर का विश्य है, जन गणना केंदर का विश्य है, जन गणना केंदर का विश्य है, जन गणना केंदर सरकार कराती है, भरत सरकार कराती है, बता दिया न, व बाद में जूर्णी है, बाद में जूर्यान के है आधराखऊऊब? 21, 41, 21, 21 मिला, एकिताब बाण में, यानि, सबसे पहले जो जूरी है, वो जूरी है 21, 11, 16, 26, 26, 62, Россия, फिर जूरी है, GU warum 21, 21, 16, mouse और ये दन्हाख, 29, 63, 66, 67, 61, 68, इह यादरा कि और कोई तरीकों गुओं द बाणमें में नमक जोडा गया, 211 इकेतर बाणमें, 2666 सिंदी, 2666 सिंदी, 211 सुधान स्सोधन दवार सिंदी, बाणमें में नमक को जोडा गया, नमक को मतलब नेपाली, मनिपूरी, कौकडी, नमक नेपाली, मनिपूरी, कोंकडी और इन नहीं तो भई जिम्मत तो रट्टा मार राखिया देखो थे मारो तो और ही बड़िया मेथिली, संथाली, डोगरी, बोड़ो मत यहीं रट्रा की थे भी रट्लियो मेथिली, संथाली, डोगरी, बोड़ो मेथिली संथाली डोगरी बोड़ो रट लियो की सुत्र को नमना नो इंगो सड़ सट में सिंदी आगलाई केतरवे में नमक फिर मेथिली संथाली डोगरी बोड़ो मेथिली संथाली डोगरी बोड़ो रट अमार लियो इंगो दो तो यहां हो गयो, सड़ सड़ सिंदी, फिर नमक, फिर बदमास, बदमास हो गया, चारू बढ़न लाग रही है, यादरे जैसी गे, यहां मिल जूल गे नाको लगा देन, कुछ दूर तुम चलो, कुछ दूर हम चले, ऐसे करते करते हम टेंपू का किराया बता लेगे, बताओ आठ अनुसूचि याद हो गई या दुबारा बताओ लेगे, बताओ लेगे, क्या आठ अनुसूचि याद हो गई, या फिर मैं दुबारा बताओ, ये बताओ मुझे दूधे, कैन, इस वर का दिया कभी अलप नहीं होता, हाँ ठीक है बेरह न हाँ, शटक मूटके पाव ल वत्ष बदाई हो आगे चलूं क्या नौमी दस्वी ग्यारवी बारवी और अब बोहत ही जी है अम तो कीको ही नी नौमी दस्वी ग्यारवी बारवी तो देखो उपर ले जाओ भागो जी ले जाओ नौमी दस्वी ग्यारवी बारवी आकुण सी अनुसुकि टावरो आद दस्वी है तो जीया दस्वी दैवूं दस्वी दैवूं दल बदल यानी इंगंडर की है दल बदल कानून है कद कद गी तारीक देखो किया आद रखो आठ पूरी होई 1950 हमारा सुविधान लागू हुआ आठ थी नौमी की जुर्थ पड़ी यानि 1950 के बाद जुड़ी है तो कनपरम है गुन्नी सो इकावन में जुड़ी है यानि ये नौमी अनुसुची जो है वो उन्नी सो इकावन में जुड़ी है तुर्थ एक साल बाद यानि पर्थम सुविधान से सोदन पर्थम सुविधान से सोदन ये नौमी सो इकावन में जुड़ी है इसका मतलब 51 में जोड़ी, 1901 ने सबसे पहला स्वीधान संसोदन कर लिया, जाहिरा 51 में किया है पहला, वो 51 में किया है और 10 में 52 स्वीधान संसोदन है, यानि ये जो 10 में जोड़ी गई है, ये 52 में स्वीधान संसोदन द्वारा जोड़ी गई है, कदगुर जी, राजी उग अगर पूरी पूरी पार्टी में दो बटे तीन सदस्य दल बदल में जारे थी ये रूल लागू नहीं होगा अभी चैंजिंग क्या इसमें अरे मारे तो बरसांत आण लागी है बड़िया बात है यारो बारिस आण लागी है सर मोरतो चलो नमक से क्या नेपाली मनीपुरी कौक नहीं नमक से तीन बासा ही जुड़ गई नमक से अरे आप बासाओं में एक चीज ध्यान रखना अगर आप से ऐसे पुछे कि कौन सी बासा नहीं जोड़ी गई तो ध्यान रहे माइड बासा राभिन आपनी जी कि माइड बासा है राजतानी तो राजस्तानी बासाइंग मा कोनी है जक्या खातर लोग भोध परियास कर रहे पूरा राजस्तान बोलता है पूरा राजस्तान जीस बासा को समझता है उसको तो माननेता ही नहीं 22 बासाओं अंग्रेजी भी नहीं है बोजबुरी भी नहीं है तो अगर आप से पुछा कि कौन सी बासा जो है वो 22 बासाओं में सामिल नहीं हो सकता है वो अपने वाला यह इसमें क्या है? कौन सी में? इसमें संपत्ति या भूमी से समंदित है भूमी सुधार से समंदित है बात यही है कि इसको न्याले में चुनोती नहीं दी जा सकती पुन्रावलोकन कहां से लिया है? अमेरिका से थर्स्तीन में सलसे पहले वहीं वहां था नयाले में चुनोती इसको नहीं दी जा सकती वर्तमान में इसमें कुल 284 अधिनियम है अगर मोलिक अधिकारों का अनन हो 27 के बाद बनाया था तो किया जा सकता है वरना पिर इसको चुनोती नहीं दी जा सकती जो विशेकिस में डाल दिया गया है जोको 9 में फसी हो नहीं वो फसी क्यों फिर ठीक है दस्वी होईगी दल बदल बैस आओ लास्ट आजओ बहुत ही जी है दस्वी ग्यारवी इस बात का सब को पता है कि इसमें एक में पंचायत का बरनन है और इसमें एक नगरपालिका का बरनन है यानि ग्रामीन सौशासन और सहरी नगरपालिका बात ही आई कि किसमें है पंचायती राज किसमें नगरपालिका देखो भई सहरावी विकास तो एडो यूए विकास पहली गावांगों करो गावं का विकास होगा तो सहर का एटो बेटी क्यों जाएगा तो फिर दस्वी ग्यारिवी है तो नगरपालिका पंचायत ग्रामीन और सहरी से समंदित इसका मतलब पहले गावं का विकास करना है तो दस्वी अनुसूची जो है दस्वी अनुसूची किस्य समंदित होगी दस्वी अनुसूची होगई पंचाईती राज से समझे तो फिर ये किस्ये हो गई? ये नगर स्वैसासनिया, नगर पालिकान तो फिर कद जोड़ी गई गुर्जी है, दस्वी गारिया ही बता दो, ये जोड़ी गई तेतरवे स्मिधान, ये चोतरवे अब देखो, इसमें विशे ज़्यादा है, गुर्णतीस है गुर्णतीस मूँ दूए मूँ एक कम करो, एक, नो मूँ एक कम करो, अठारा इसके कितने विशे हैं? अठारा विशे है अब बताओ क्या समझने में एकदम इजी सा है, सिधा सा परसन कुट अप होगा, ज्यादा तर इसमें 22 वासाओं से समन्दित क्यों सन कुट अप किया जाता है वो याद रहेगी, आठी अनुसूची में है दूबारा इसको कहो तो मैं रिपीट एकदम फासली तरीके से इसको याद रखना है आठ हो गई फिन नो, दस, ग्यारा, बारा दस, दैसे, दस, दैसे, दल बदल नौम भी वो है जो नौम में फसी हो, जो को फसी हो ठीक है, नियाईक पुन्रावलोकन वाला कब है, सबसे पहले-पहली स्विधान समसोदन 50 के बाद हो, गहाएक काउण वो बावनोवा स्विधान समसोदन है और इसके बाद, दस, ने, ग्यारा, वर बारा पज्याईट, तीराज माली पांची मिंट में लिख लिए पांची मिंट में लिखो अनुसूची अनुसुची निखो मूल स्विधान में आठ थी वर्तमान में बारा अनुसुची बारा अनुसुची है ठीक है नमर एक लेखो पर्थम अनुसुची राज्येवे इंदर नामों का उते है ठीक है नमर दो ठीक है अनुसुची चलो लिखते जाओ हाँ ग्यार भी फंसाहिती राज है एक से दस लिखिया क्ये लिख दियो जाओ पर्थम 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 अनुसुची दसवी यारी उना बचाई इते रहाँ अचे पीछ्य है लगा दियो गया जाटी होक्याnten ZWG alio लिख दी ओड़कोो दस लिखीजियों तो दस तो दल बदल है बता दी 10 empire men til लिखो लिखते जाओ दिट्टे अनुसूची दिट्टे अनुसूची में लिखो राज वे ये वैस्था पदादी कारियों कारियों वेतन वे बक्तों का उनुसूची में लिखते जाओ सही लिखाया होसके दस कीजा गयारा लिखी जीओ यारा चोटी मोटी बाता सूपर फास्ट रेंज एवा चोटा मेटा एड्डा पर ध्यान कोंदे थे लिख लिख लिओ पड़ी या नॉट्स बनाना है पोलिटिकल का सूना लिखो तर्टे अनुसूची तर्टे अनुसूची लिखो बना दिकारियों सपत बुले ठीक चोट चत्वर्थ अनुसूची तर्टे नुसूची राज्यों वे संगिये छेत्रों राज्ये सबा परती नी धित्वर कावर्ण वर्ड इजन सिंग्या गुनी सुईकेतर क्या अधार पिया तो इसको छोड़ो एक बार हाँ चाहे मंपाय जब लगा था तीन इतना दर्द हुआ कि तो दर्द हुआ पांच में लिको, पांच में अनुसुची है, अनुसुची लिको, विबिन चेत्रों की अनुसुची जाती, जब जाती, के परसासन और नियंतरन का उलेख, गाउन लेख, ठीक है, पिछले से त्रों के लिए लिखते जाओ, आज मेरे बती जाओ, और आप बदाईओ, और आप बदाईओ, बेटी गाब आप बदाईओ, काको बनेगे हो तो तो, चैलो, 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 च्छटी यानुसुची, असम, मेखाले, त्रीपुरा, मीजोरम, राजियों, जन जाती छेतरों परसासन बारें प्रावदा, ठीक, छे, साथ में, साथ में अनुसची है, अनुसची लिए, सत्तावर, सत्ती विभाजर, विभाजर, संसुची, केंद्र, कानों अनाता, प्रारब में, सत्याण में वी सी, वर्कमान ये, सत्याण में सोदन तर्टा, सत्याण में सोदन विभाजर, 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 विदेशी माम देख, रेज, डाक, तार, मुद्रा, बैंकिग, परमानु सब्धि, सब्धि, छीविए. ओनलाइन कोर्स लेना है कैसे ले, यार दुनिया ले राखे, दुनिया डाउनलोड करी ले ले, चल, लेख लिया, नमर दू, संग सुची के बाद आएगा, कुण सी सुची, राज्य सुची, चलो देखो, राज्य सुची, स्वामाना ते राज्य कानून बनादा, राज्य कानून बनादा, राज्य सुची, राज्य सुची, राज्य सुची, वरत्मानमी एक सुची, विस्ची, विस्ची देखो, पुलीस, जेल, राज्य सुची, विस्ची, विस्ची सुची, विस्ची काहां से ले गई है, आस्टेलिया से, वो तो आम बाद में खड़ लें, कोई बात लेको, केंदर राज्य, दोन्नों कानून, अब आप से पूचले कानून किस का मानने होगा, तो जाएंची बात केंदर का मानने होगा, अगर कोई विवात हुआ तो ठीक, लिखो, समर्थी सुची में लिको, प्रारब में सैंताड़ी स्विस्य, वर्थमान में बावन, ठीक है, विस्य, विस्य, दीवानी, होल्दारी, ओस्दारी कानून, विवाह तलाग, विवाह तलाग, बिजली, सिक्ष्या, बिजली हो बिल ज्यादा हो, एकिन कहीं रोल है, सिक्ष्या, वन, सामाचार पत्तर बगी रहे, प्रेग रानी, गलोप में, ठीक है, लिखो, आठ भा, आठ भी अनुसाची, आठ भी अनुसाची, बाइस भासाउं का उल्लेख, मुल्लेख, मुल्स्वीदान, चाउदा भासाथी, चाउदा भासाथी, लिखते जाओ, लिखते जाओ, अच्छे, पैंतीस आरम इसे और लिखाऊंगे, अच्छेर गठ लिखाओ, पैंतीस आरम संग में गुणसटा, राज्यम चोपनहा, और समवर्तिम चत्तीसा, लिख ली, तो अब मैं बोल दियो, पाच्छो करगे लिख, आठवी अनुसूची हो गई, फिर लिखो, अच्छा, बाइस पासा लिखो है, ठीक है, लिखो, 21 में सभिधान संसोदन, 1967 सिंधी जोडी, ठीक है, एक केतर में सभिधान संसोदन, 1902 में, कोंकणी, मणीपुरी, नेपाली जोडी, ठीक है, फिलिको, बाणवा, सभिधान, संसोदन, 2003, मेथिली, संथाली, डोगरी, बोड़ो, जोडी, अंगरेजी नहीं है इसमें, लेकिन, अंगरेजी आच्छा, बोजभुरी में नहीं है विल्कुल, थोड़ा सद्याल लग रहे हैं, अंगरेजी वैसे मिजोरम की राज्य भासा जरूर है, इंदी तो है, विल्कुल है, राजस्तानी नहीं है, भूजपुरी नहीं, इंग्लीज नहीं है, इसका ध्यार रखना थोड़ा साँ, इताली, संताली, डोगरी, गुर्डो, आठ हो गई ना, लिखो, नुमी, नुमी अनुसुची, अनुसुची, पर्थम, सभीधान संसोजन 1951 में जोड़ी, भूमी, संपत्ती, अधिगरण वीदियों का उलेख, वीदियों उलेख, नयाले में चुनोती नहीं, चुनोती नहीं, चुनोती नहीं, वर्थमान, 284 अधियों, यह वैसे उस समय तक हमारी सरकार नहीं वनी थी, यह भी ध्यान रखना, क्योंकि अनुसुची ओ, इनमें चेंजिंग करने का अधिकार तो हमारी संसत को यह संसत तक बेठ़ की नहीं थी, तो यह जो अंत्रीम सरकार बनी थी, उस अंत्रीम सरकार के द्वारा ही जुड़ा गया था, यह थोड़ा से ध्यान रखना अलग टाइप का क्यूसर नहीं, दसुची कि अनुसुची में लेकु, दस वी यह थी, लेक्व बामन में स्वे धान सलसँ न नीऌ सी घ्यासी में जो, दल बदल कानों संब्द है ठीक है फिली को ग्याद आनोस उचिए टेक्तर में स्वेधान संसोर्धन द्वारा जोडी पंचायती राज ग्रामेन स्वेशासन संब्द है संब्द है वी से 29 ठीक है बारवी आनोस उचिए आनोस उचिए जोतर में स्वेधान संसोर्धन द्वारा जोडी जोडी स्वेधान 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 स्वे उधर तो गुरुजी और करा रहे है दो तिन गुरुजी एप के उपर तो मैं तो ऐसे आप से मिल लेता हूँ कभी कभी उधर भी अलग तरीके से करवाई जाती है चलो बच्चो इतिहाँ सर इतिहाँ कहा आ गए पॉलिटिकल में अरब पॉलिटिकल ही है तो समझतो जुरो मैं अतन गठे ले जा रहूँ तुम्हारी कदम तुम्हारी आंखे तुम्हारा कान मैं ही हूँ और तुम जिदर मुझे ले चलोगे भी तो गजını चलो पॉलिटिकल पूरे भारत के इतिहाँ को कितने भागों में बाटा गया पूरे भारत की इतिहास को तीन भागों में बाटा गया है प्राचीन भारत मद्दे भारत आधूनिक भारत हाँ सर, हमें भी पता है सर इतिहास को तैसी बाट रखा है अरे तो फिर भाई साब स्वीधान को भी तो बाटो इतने बड़े पार्ट को कैसे पड़े हम तो हमने स्वीधान को भी बाईस भागों में बाट दिया पूरी राजनिती को हमने बाईस भागों में कनवर्ट कर दिया यानि इतिहास को तीन भागों में कर दिया अमने तो भी राजनीति को हमने 22 भागो में कर दिया ठीक है लेकिं प्राचीन भारत के अंदर क्या-क्या पढ़ना है फिर नीचे और लेसन बना दिये जैसे प्राचीन भारत में सिंदु-घाटी सब देता पढ़ना है बेदी पढ़ना है, मोरी ये पढ़ने हैं, गुप्त पढ़ने हैं, अलग-लग फिर पाठ हो गई, पाठ हो गई, तो 22 भाग में क्या पढ़ना है? परतेग भाग में अलग से अनुचेद हो गई, अलग से अनुचेद बना दिये गई, अब ध्यान रखना, मैं zero leverage से कर रहा हू आपको कुछ भी नहीं आता पॉल्टिक में हो सकता है आपने पड़ी होगी हो सकता है आपको बहुत कुछ आता होगा पॉल्टिक में लेकिन मैं यही सोच रहा हूँ कि आप एकदम अबोद बालक हो आपको कुछ भी नहीं पता पॉल्टिकल का P-O-L-T-I जो भी स्पेलिंग वो भी नहीं पता मैं तुम्हें उस हिसाब से पढ़ा रहा हूँ तो फिर वैसे ही पढ़ा हूँ ना चाल देखो अनुछेद बाती यानि भारत पोल्टिकल को 22 भागों में बाता जैसे इतिहास को तीन भागों में बात दिया फिर इतियास परते हैं कि या मद्यकालिन भारत में किन को पढ़ना है आधुनिक में किन को पढ़ना है अलग से फिर पाठ बन गए उसी प्रकार इसमें फिर अलग से अनुछेद बन गए लेकिन कहीं आप अनुछेद और धारा को एक मत कर देना कई बार गल्ती से या बिना नोलेज कई बार ऐसा भी बोल देते हैं कि राश्टपती इतनी दारा के अंदर है ना मुनाना दारा तो जद लागए जद थे कोई आचो काम ना करो पुली सारा थान पकड़ ये जट ले जया लेज़े बड़ा पड़वे लगे एक दारा लगा दे वो थे आई पी सी की दारा जैसे नहीं सुना किया 302 बापा सुराम वाड़ी 306 तर वो दाराएं है जबकि यहां पर हमें क्या पढ़ना है यहां पर हमें अनुछेद बोलना है समझे क्या बात को पारत हे वाड़ी यह बाते समझी में आई क्या यानि हमें स्वीधान के 22 के 22 भाग पढ़ने है बड़ा इजी है पोल्टिकल से इजी कुछ भी नहीं है बहुत इजी है यह आप साथ साथ पढ़ते रहना आपके पूरी पोल्टिकल में परते एक भाग पो उठाऊंगा पहला दूसरा तीसरा चोथा पांचोवा बाइस भाग पूरे उठाऊंगा यानि आज हमें पढ़ना है कोण सा भाग पहला यानि भाग पढ़ना और इसमें कितने अनुछेद पढ़ने है हमें इसमें अनुछेद पढ़ने है एक से चार यानि पहले भाग जैसे प्राचीन भारत में कितने पाठ है वैसे ही पहले भाग के अंदर चार अनुछेद खिता है चार अनुछेद है कोण से में पहले भाग के अंदर वा गुर जिवा चलो ठीक है अब पहले भाग का पहले पाठ का नाम क्या है जैसे प्राचीनवाग शिंदू घटी वैसे पहले का नाम क्या है पहले का नाम है संग वै उसका राज्ये छेतर यानि जो पहला भाग है नविटा हमारा भारत का ये जो स्वीधान है ये किसका है सरी ये जो बारत का स्वीधान है बिल्कुल भारत का है तो भारत के बारे में जिक्र है पहले में यानि हमारा स्वीधान भारत का स्वीधान है तो पहले भाग में भारत का ही जिक्र है आपको यह समझने के लिए जरूरी है तो इसमें कितने अनुचेद है? चार अनुचेद है, हम चारू अनुचेदों को पर तेक अनुचेद को पढ़ेंगे चलो, with detail पढ़ेंगे देखे यह हमारा भारत है बस इसी के बारे दो जिक्र है इसमें पहले में, कि भारत में कितने राज्य है, क्या है किसको क्या कर सकते, क्या नहीं कर सकते सबसे पहले मा आता हूँ पहले के अंदर चलो, आराम से समझते जाना अब सिर्फ आप कमेंट ने करके सिर्फ आप देखोगे एक एक चीज को मैं भी detail बता रहा हूँ तो सिर्फ आप एक बार देखोगे अरे गुड़ नाइट अबी नागर जाग जाग पाणियों छंट मार मूपर पढ़ ले, बहुत काम ही बात, बहुत बढ़िया बढ़िया बात बताओ मा हाँ, चालो देखो, सबसे पहले है अनुछेद एक अठी रेटाजियूहमें फ्रकुड कोई जूटकवना के मा था पचिक ने इसमें क्या लिखा गया है इसमें लिखा गया है भारत राज्यों का संग है भारत राज्यों का संग है जिसकी इंग्लीश ये है a union of state हमारा जो स्वीधान था वो इंगलीस में लिंखा गया था क्योंकि पटेड़ा लिखा है लोगां लिखे हो मेर बढ़ pasture लिखिए तुस्वीधान आपनों क्या हम लिखेड़ है इंडिया सब्ध याम में नहीं ले रहा है इंडिया सब्ध हम काम में तभी लेते हैं इसलिए इंडिया और भारत दोनों जोड दिये अब देखो यहाँ सब्द इस सब्द के उपर हम एक बार चर्चा करेंगे बस यही तो पॉलिटिकल है इस संग सब्द पे हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे तो आपको भूत सारी नई चीजे समझ में आएगी सर क्या आएगी देखी तीन सब्द है अकेला संग नहीं है इसमें तीन सब्द है एक सब्द है परी संग इंगली से कौन फिट रेल होड़ा है ठीक है दूसरा सब्द है संग और तीसरा सब्द भी है संग सर संग संग में कोई अंतर है बिलकुल अंतर है ये जो पहला सब्द है ये है फेडरे संग और ये संग है यूनियन अरे सर ये क्या बता रहा हूँ ये तो एक्स्ट्रा ग्यान की बात बता रहा हूँ समझो एक सब्द है परिसंग और संग संग इंगलिस है लेकिन इंगलिस में लिखा गया स्विधान यूनियन सब्द परिय लोगवाँ है ना कि इस sangh का Πरियोगाँ है तो सर इसमें होता तो क्या अंतर है इसमें क्या अरप अंतर है बेटा समझ तू चलो समझ यह संग क्या है परीश संग है एक देश बनेगा देश राज्यों से बनता है यानि राज्य आपकी थोड़ थोड़ी साहिता करेगा यानि राज्य जो है वो अपनी थोड़ी-थोड़ी सक्ती देगा और एक देश बनेगा यानि वो देश राज्यों पे डिपेंड होता है और उसमें राज्य जरूरी नहीं है कि उस देश के साथ रही कभी भी अलग हो सकता है उसकी मर्जी कोई मजपूत राष्ट नहीं होता हो तो फिर सर इस फेडरेशन में क्या होता है इसमें क्या होता है कि बनेगा तो देशी बनेगा किस से राज्य से बनेगा लेकिन थोड़ी सी वादा ज्यादा हो जैसे एक नॉर्मल गर्ल्फरेंड आई नॉर्मल गर्ल्फरेंड कभी भी बाग सकती है थोड़ा बहुत वादा कर या ब्याहकरागार, टाबर जामागार, ब्याहरतार, आगे की सपनी दिखा दिये, यानि थोड़ी सी ज़्यादा सक्ती दे दी, किसको इस फेडरेशन को, सर ऐसा कून है, एक उधारन बताओ, जैसे अपने बारत का भी मैं बता सकता हूँ, जैसे अमेरिका है, अमेरिका फेड रिखता है, और कोई चाहे तब अलग हो सकता है, इस से थोड़ा कठिन हो जाता है, लेकिन अलग हो सकता है, और अपने वाड़ा, अपने वाड़ा तो भाई साब ये संग है, जैसे एक उधारन है, अब से पहले का कस्मीर, क्या कस्मीर का अलग जंडा नहीं था? हाँ गुर तो थी डरी रहता है और कभी कोई अलग हो सकता है लेकिन हमारा तो अलग है हमारे स्वीधान निर्माताओं ने तो कुछ अलग ही करके गए स्वीधान निर्माता हमारे भारत को यूनियन बनाके गए नाकी फेडरेशन बनाके गए कोई भी राज्ये अलग नहीं हो सकता जोर लगा लेओ भाई जी थारो थेवी कोल का जोड़ा ये टूटेगा नहीं ये तो गर्ल्फ्रेंड है कभी बाग सकती है ये तो साधी है साथ जन्मों का बंदन है एक बार जो भारत में जुड़ गया वो जुड़ गया और अगर कोई नाकता नहीं करेगो नीमान न्यारा कर दि इन आउठान में बना है हम लोग हमारा संग है यूनियन है कभी भारत अलग नहीं हो सकता एक बार जो राजी जुड़ गया वो जुड़ गया वो फेवी कोल का जोड़ नहीं तोड़ सकती और जैसा कस्मीर कभ से लगा हुआ है अलग देश बना और हमने बनाया क्या नहीं एक बार जो हम से जुड़ गया वो हम से कभी भी अलग नहीं हो सकता बात समझे क्या तीनों सब्दों में पोल्टिकल जो होती है वो सब्दों का फेर बदल होता है पोल्टिकल के अंतर यानि भारत जो है वो राज्यों का संग है यानि यूनियन है ना कि फेडरेशन है आगे चालू यानि हमारे देश में राज्यों को अलग होने का कोई अधिकार नहीं है बाई साब चींचा कॉनकर्स को अब थेकोगा गुर्जी बारत में राज्या है कुनसा कुनसा बाबात इनुछेद में कुनी भी खातर था मैं अलग ट्रांसपर कर जुगा मैं जियां भी थेक कोलिंग टीम ने कदी कोल करो अब कोलिंग टीम पुछेगे आपकी समस्या बताइए थेको आसा राज 5 रिप्या कटिया बिना मतलब वा तो आपका कोल अलग ट्रांसपर किया जाएगा अब थेकोगा गुर्जी इंग मात्य बात तो बता दी कि भारत राज्यों का संग बात में कुण सा कुण सा राज्य बे किया देखा तो मुनों बे देखन खातर थान है अनुसूची म जानों पड़ेगो कुण सी पहली बताया थान पहली अनुसूची में जो लिखा गया है वोही है भारत के राज्यों केंदर सासीत परदेश है तो इसके लिए आपका कोल प्रास्पर कर दिया जाता है, कहाँ अनुसूची पर्थम की ओर, भारत में देखो कितने परकार के रांची हैं, देखो, नमर एक, पहला हो गया स्टेट, जैसे 28, दूसरा है केंदर सास्ट सित परदेश, वो ज आठ, ठीक है, दो, तीसरा परकार जो अभी नहीं है, वो है अर जीत, अभी जीरो है, मान लेओ, आपां कह जा रहे है, चाहिना रो, भुआना रो, पूरे विश्वें थे प्रेशान कर दिया बेटीगा बाभू, के मगर मच खायो रिचो, के खायो, चमगादर खायो, ठार भुआनने नी मेला माल, मान लेओ, वो सहर आपां लेला, आपने आया क्या, अनुचेद पहला समझ में आया क्या, सर आग यो मारे समझ में, अनुचेद पहले हमाई लिखेड़ है कि भारत एक संग है, एक यूनियन है, कोई स्टेट भारत से कभी अलग नहीं हो सकता, एक बार जो जुड़ गया, वो जुड़ अब आता ही, जोड़नो और ह हम incoming कर रहे हैं, जैसे भारत में हमें कोई, जेखो, नाम बगिरे परिवर्तन तो बाद में होगा, पहले जोड़ो तो सही, यानि अनुचेद दूसरे में क्या है, दो नमर, अनुचेद दो, अनुचेद दो में ये लिखा है, संसद, राश्टपती की पुर्वयनुमती, अनुमती से किसी भी वीदेशी राज्ये को भारत में मिला सकती है, डिटेल से समझाओंगा, राश्टपती क्या है, हमारे तुल्ना कर सकते हैं हमारे करेक्टर से, अपने परतेक वेक्ति के परिवार में तीन करेक्टर बड़े ही, शांदार करेक्टर है तीनों, एक तो चा अचा जी, एक फूंपा जी, और जीजा जी, तीनों ये, फूंपा जी पहले जीजा जी थे, दिरे दिरे उनका पद खतम हो बया, दिरे दिरे नए जीजा आए, तो जीजा आते ही ये फूंपा जी बन गई, तो जीजा जी थोड़ी इज़त ज्यादा है, और दिरे दिरे द जो बुड़ा फुंपा बनता जागा, तो फुंपा बन जाए, फुंपा ही थोड़ी, इमेज थोड़ी कम भी हुए, तो विशी सी इमेज आपने राष्टपती जीगी हुए, काम तो अणों है, बस फुंपा जीगी उपस्तिती ची, अब आन पूछ लियो, अब बैजे ना कर है, हाँ करें, की करो भीयाबान, हाँ ही करनी पड़ेगी, कोई इलाज भी गुलबान, कोई करेड़ो तुमाने को नी, विश्योस ही बात है, राष्टपती पहली पूर्वा एनुमती ले, बाकि कुछ ज्यादा को नी निया, हाँ ठीक है, मैं नयो राजी जोड़न लाग र देखो, चीन ने तिबद पर अधिकार कर लिया, शिक्किम सवतंतर राज्य था, अब सिक्किम सोच्यो के भई, आपनों के बंटेगो, जो तिबद पर अधिकार कर लियो तापद गया कम, आपनों बंटेगो के, आपनों कीम ही कोन बंटेगो, शिक्किम आर आप भारता रहा करी बात कि बाइजी इस निटिवर्ट करें तो फूरी दिया निट्सी बात करें और स्ट्रेटाने अगर मेर रिपीया दिया तो तन्हें भी दिया और आंगा तेर अउतल में ले जागे आपनो थोड़ सी, पहली चेक तो करां, चेक करन खातर एक सही राज्ये को दर जो लियो, यानि पैंतीस में स्वीधान संसोधन द्वारा, गुन्नी सो चोतर में एक सही राज्ये को दर जो लियो, भारतो बढ़ी इज़त दे रहे, सगला राज्यान ब्राबर समझ रहे, बूल ब्राबर समझ रहे, जुड़ जाओ, तो फिर चतिस में स्वीधान संसोधन और गुन्नी सो पचेतर में, बाईस में राज्ये के रूप में हमें सिक्किम को हमने ले लिया, यानि आपां बारत में अगर चामा, अब मान लियो आपनों जी करन लाई जया का आपां राउल पि इंडिन आपने अंदर मिला सका, फुपो जी हां करो ना करो कुछ यदा एफेक्ट कौन, पड़ा हां ना सुनों पहले फोन काट सको थे, तो मिला सका, यानि हम किसी को भी मिला सकते हैं, बाहरी किसी भी राज्ये को हमारे अंदर मिला सकते हैं, हमने ऐसा सिक्किम के अंदर क है 1975 राजल के हमारे बराबर दर्जा है बराबर की इज्जत है हमन्हसे बराबर का राज्य माणते हैं शिक्रम को चलो ठीक है यानि अनुछ़े 2 के अंदरक्या है अनुछे 2 के अंदरकिसी भी नए राज्ज्य को हम स्ब्कर Ayanda हैं सीमा नाम परिवर्तन ये ऐसा हम कर सकते हैं ठीक गुर्जी बात मारे समझ में आगी अनुछेद दो गी आगे चालों अब बात करां अनुछेद तीन गी यानि सबसे पहले हमने बात की अनुछेद एक की भारत एक संग है इस संग में आप दूसरे राज़े भी मिला सकते हो अनुछेद दो अब आप मिला लिया तो भी मिलाने बाद में कुछ चैन्जीग करने मालने था नाम पसंद ही नहीं आवे आगले को नाम ही शोई भी तो दूसरों नाम भी तो कडासको ज्यादा बड़ो है तो छोटो करनो यानि अब अंदर लाने के बाद या फिर अंदर किसी राज़े हैं दोनुछीजे हैं अनुछेद तीन क्या है अनुछेद तीन यानि किसी भी राज़े की सीमा नाम परिवर्तन सक्ति गठन राश्टपती किसी पार्शन सद में परस्तूत किया जाएगा राश्टपती किया देखो जी आं मान लिए वो राजस्तान है वो राजस्तान है और वो इनना एंपी है अब मान लिए कोई राश्टपती इस्यों आवे वो कह या राजस्तान थारो है तो सुनो पतंगा का रहे लेकिन ओ जे अठों जे यहां लकीर जे हो जा सीती मान ले कोई पटवारी टाइप हो आजया का लकीर अगर सीती हो जा तो बोलतो फिर किये कर देओ राश्टपती थोड़ सी करे राश्टपती पुछ है ओ जरूर विदान बन लेकर भी देखो बना रखे लिए के बोगरों लेकिमी कोन बंठे बाबैगी चलाईगी देत अनुमती देद्यों राज्जे बठाई विदान बंडल ने देतों भी किमी कोन बंठनों उपर ले आगे कि यह चलनी है दो यानि अब आके देख भी उधारन देरियों में राजस्तान नाम में थ ना तोड़ो बेटी का अब आपो ना तोड़ो माने अलग अलग ना करो लेकिन भाई जी किमी कोन देलो ठै मारे करते हैं दो भाग बना देरा राजस्तान चाहिए की कैबो करो अगर जच्ची ली अलग करेंगी दो पाट कर सकते हैं अलग वैसे नहीं अलग का मतलब भारत म नाम है नाम चे असम को सोम करती हो और की को की करती हो नाम चेंज करना आई रहा हम नाम को भी परिवर्तन कर सकते हैं समझागे बात है किस अनुछेद में है ये अनुछेद तीन के अंदर है जी यहां जमू कस्मीर है पहली तो रोयो कह बाई जी मान न्यारो देश त्यो न् कथा न्यारो द्यां कोई बात निया नमर तीसरो अपा अंदर कदी मिलास काँ मिला लियो एक लोकोक्ति सुनेड़ी एक चोबे जी गए थे छबे जी बन ले दुबे जी बन के वापस आ गए ये एक लोकोक्ति है बालोकोक्ति जम्मू कस्मीर पर पूरी साइट बेठ है जम्मू कस्मीर काओ का माने देश बनाओ बाई जी देश तो छोड़ो विचारान राज जी कुन बनाओ कह तो देश बनाओ यानि सबे जी एर चोबे जी कोन रहे हो स्टेटी कोन रहे हो यानि केंदर सासीत बना दियो देखो दे यानि कोई जरूरी नहीं है कि तेरे में इजाज़त लियां तो तो नहीं देखो बाने वहाँ की विधानों नहीं बस का आँगा इजाज़त लियां कोई जरूरी को नहीं है डेखsin किसमेर की किंडर सासी पर्देश किउम्कि मारे समीधान में चीज़ी पहले ही लिख के चले गए感ूल क्लिंस प्रावधान करें। देख लिए गर्मिय का वीडियो देखो मेरा रेट खंड गा वीडियो दुन्वा मतर है चलो देखो आगे चालो यानि जैसे MP से काट के 36 कर दिया था UP से काट के उत्रा खंड कर दिया हम किसी भी स्टेट को काट सकते हैं कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं नाम चेंज कर सकते ह यह हमारे स्विधान में हमें, यानि हमारे स्विधान में ऐसी चीजें लिखी गई अनुचे तीन के तैट, ठीक है गुर्जी मारबात किमी तो समझ मा आई, यानि अनुचे तीन में क्या क्या कारी यह हो सकते हैं, अनुचे तीन के अंदर राज्ये को बढाया जा सकता है, आ क यानि गटाना बढ़ाना का मतलब सीमा परिवर्तन कर सकते हैं, नाम परिवर्तन कर सकते हैं, देखो, दोनु चीजों में एक तो अंतर समझना, कोण कोण से, अनुछेद तील, और अनुछेद दो में अंतर समझना हो, अनुछेद दो तो है, बाहर की किसी देश को हम अपने अंदर मिलाएं, और उसमें नाम चेंजी बगे रखे, लेकिन अनुछेद तीन जो है, हमारे राजी, यानि आलरेटी हमारे अंदर ही है वो, हमारे देश के अंदर ही किसी हिस्से को हम काटें, कम करें, ज्यादा करें, ब मजमाया गे बात एक बात बताओं मैं आप आज एक नई चीज पूछता हूँ क्या कोई भी हमारा छेतर यानि हमारा छेतर का मतलब हमारा राज्य क्या कोई भी हमारा राज्य हम किसी दूसरे को दे सकते हैं क्या क्या हमारे सुधान में ऐसा कोई प्रावधान है क्या प्लीज अब बताईए मुझे, बदाओ, दसो, बदाओ, बदाओ, आज़ा, हमारे कोलेज के प्रेसिपल आपके बहुत बड़े फैन है, एक उच्छ कोटी के सिखसक है वो, आपका उधारन देकर कहते हैं कि सिखसक बनो तो सुबाजी, ओ, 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 बताओ, मैंने एक परसंट पूछा है, बताईए, कोई जवाब ही नहीं दे रहे हैं, जवाब ही नहीं आ रहे हैं, क्या हम हमारे किसी जगए को दूसरे देश को दे सकते हैं, या, ऐसे सुच, स्विधान के अनुसार बताना है, हाँ, सुणो, दे सकते हैं, लेकिन, जैसे हमने मिलाया, वो प्राउधान नहीं है, के पतो, मान लो कोई शो परदान मंत्री आजया आगे बांगला देशी बीननी लिया और कहा देथा लो मेरे अंडर में है, खंदेद्यू में, आपा मिला तो बहुत साधारन बहुमत उसका, या, किसी जैसे जम्मू को हमने मिला, एकदम साधारन बहुमत से, एकदम साधारन, जितने से सरकार बनी होतने पास कर दो, तो हम हमारा कोई राज्य देना चाहें, तो भाई देना चाहें, तो इसके लिए ऐसा नहीं है, इसके लिए स्विधान में, 368 में, स्विधान संसोधन करना पड़ेगा, जबकि मिलाने के लिए जरूरी नहीं है, 368 में आप संसोधन करो, सिर्फ और सिर्फ देने के लिए, इतने आसानी से नहीं देंगे, एक बार एक विवाद हुआ, क्या विवाद हुआ, देखिए, यह है बांगला देश, यानि उस समय था पूर्वी पाकिस्तान, पूर्वी पाकिस्तान में एक जगह है, यह विवाद था बेरुबाडी, वो मुस्लिम बाहुले छेतर था, वो प 99 स्विधान संसोदन किया, गूनी सो साट में, और बेरुबाडी हमने पाकिस्तान को दे दिया, यहन्य वरतमान में बांगला देश को हमने दे दिया, और अभी 101 स्विदान संसोदन 2015 में भी हमने भारत के कुछ चेतर बांगला देश को दिये, समझाघे, बात पल रपड़ी ये बेरुबाडी विवाद में ऐसा हुआ था, तो हम दे सकते हैं, लेकिन देने के लिए आप साधान महुमत नहीं होगा, वैसा आप देने के लिए आपको स्विधान संसोधन करना पड़ेगा, लेने के लिए स्विधान संसोधन जरूरी नहीं है, ले लेो, आवाज को कोई राज्य है चींचांकराविन मिला स्कों थे लेकिन देने के लिए साधारन मौमत से नहीं दे सकते आप इसको, चलो ठीक है, अब देखो, अगर आप ये काम नए जोड रहे हो, या फिर दे रहे हो, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अनुसूची पहली और अनुस चोथी में परिवर्तन करना पड़ेगा, अनुसूची पहली जैसे आपने नया राज्य जोड़ा, तो वो कहां लिखा मिलेगा, वो अनुसूची पहली में लिखा मिलेगा, तो भी राज्यों के पद, विधा, राज्ये सभा में कितने परतेक राज्ये से, तो वो भी तो च पाड़े अनुचुदेव में तो अनुचुची एक और चार में भी परिवर्तन होगा। इतनी अच्छी बातें हैं वाच। क्या समझ में आया कुछ? कुछ आया क्या? सर साथ साथ में नोट्स बना ले, कोई जूर्ट कोन मीड़ दो में लिखवा दियूँ में, कुछ इंत्य लास्ट, लास्ट अनुचेद चोथो, अनुचेद नमर चार। उपरोप जो वीदी है, वो संसद के साधारन भूमत द्वारा होगी। इसमें 368 में स्वीधान संसोदन करने की जरूरत कताई नहीं है। ये लोजी, क्या समझ में नहीं आया? दुबारा बताऊंगा। रिप हमारे भारत में, स्वीधान में 22 भाग है। और 22 भाग में आज हमने पड़ा है कोण सा भाग? आज हमने पड़ा है पहला भाग। और इस पहले भाग में चार अनुचेद थे। अनुचेद पहला, अनुचेद दूसरा, अनुचेद तीसरा, अनुचेद चोथा। क्या क्या बाते कही गी है अनुचेद पहले में पूरे भारत को एक सुत्तर में बान दिया गया है भारत एक संग है एक यूनियन है फेडरेशन नहीं है बात समझ गए पहले में यही कहा गया है पूरा भारत एक संग है दूसरे में ये कहा गए इस भारत को तुम लोग बढ़ा भी सकते हो मान लो यहाँ पर या फिर यहाँ पर पाकिस्तान में करांची जो सहर है वो हमें पसंद आ जाए तो हम इसको अमारे अंदर मिला सकते हैं साधार्ण भौमत से वीर भोगे वसंधरा यानि वीर ही वसंधरा को भोगते हैं जैसे हमने जम्मुकस्मीर को मिला लिया जम्मुकस्मीर तो बैसे अपनाई था तो तो मिला सकते हैं ये है बात दो के अंदर अब आप मिला लिया तो मिलाने के बाद आप चेंजिंग भी कर सकते हो आपको करांची नाम पसंद नहीं है तो इसमें चेंजिंग भी कर सकते हो आप ठीक है ये किसमे है ये अनुचे तीन में है और चार में ये कहा गया है कि इन सारे कामों को आप साधारन भूमत द्वारा भी कर सकते है अब बताओ क्या समझवे में बताईए बताईए कि बताईए क्या समझवे नहीं आया बताईए आ गए तो मिंट दो में ही लिख लो मिंट दो ही लगानी है लिखो लिखो सविधान में 22 भाग है यानि 22 पाठ है टोटल सी दिशी बात आए और सबसे पहले हम पढ़ेंगे भाग परता ठीक है परत्थम भाग में चार अनुचेद है अनुचेद है ठीक है चलो देखो अनुचेद परत्थम इसमें लिखा है कि भारत राज्यों का संग इंग्लिस में होगा ए यूनियन ओप स्टेट राज्यों का संग है इसमें लिखो राज्य अलग नहीं हो सकता अलग नहीं हो सकता देखो नमर दो अनुचेद दो संसद राष्टपती की पुर्वय अनुमती से किसी विदेशी राज्यों भारत मिला सकती है बढ़िया नौट स्त्यार करना है साधारण बहुमत द्वारा साधारण बहुमत द्वारा सिक्किम को अनुचेद तर्मी 22 मेराचे का दर्जा ठीट अनुचेद दिखो अनुचेद तिन राज्यों के सीमा नाम परिवर्तन कर सकती है मैं देखो अपनी इजी लेंग्वेज में लिखा रहा हूं ये राश्टपती के सिपार्स द्वारा राश्टपती वीधान मंदन समझे क्या बात को यानि राश्टपती समंदित विधान मंदन को पूछेगा जैसे राजस्तान को पूछेगा विधान सबा है यहां तो उसको पूछेगा कि थार थोड़ सो पार्ट में बिन्न दे रहा अब आपने को ना को कोई फरको प्रप्रेवी चीदे चल नोट लगा के लिखना कोई राजस्ती दूसरे देश को दूसरे देश को साधारण वीती द्वारा नहीं दे सकते दे सकते इसके लिए 368 में तहत सवीधान संसोदन करना होगा संसोदन करना होगा करना होगा देखो 9 में स्वीधान संसोदन द्वारा निसो साथ में बेरुबाडी को बांगलादेश को देखो देखो एक ओ लेतो सोवेश वीधान संसोदन 2015 में भारत के कुछ शेतर बांगलादेश को देखो बांगलादेश को देखो ठीक है कुर्जी थे हिंदी कर चालो करशो करांगा रहे है रेट में हिंदी आपनी करवाईडी है मुना पुरानी है वो देख लो हिंदी तो नोर्मल है सोदी पॉइंट सेरो लिखो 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 जल्दी लिखो बढ़िया तरीके से नोट्स बनाओ इजी लेंग्वेज में बनवा रहा हूँ नया राज्य चुडने से या राज्य परिवर्थन से परिवर्थन से अनुचेद चुरी अनुचुची एक वै च्यार में भी परिवर्थन होगा परिवर्थन होगा लिखो अनुचेद चुरी अनुचेद चुरी उप्लियों की वीद्री संसद साधार्ण बहुमर्द्वारा कर सकती है तीन सो अरसट स्वीधान संसोगन आवसकता नहीं आवसकता नहीं ये लोटा वरो पहला भाग हो चुका है बढ़िया तरीके से मैंने पूरा बताने की कोशिस की है कर भाग दो बढ़ेगी एक साम निकले सेर को एक साम निकले सेर को दिल में कुछ अर्मान थी एक तरफ जंगल एक तरफ समसान थी समसान में एक हड़ी थी हड़ी के यही बयान थे समल के चल मुसाफिर हम भी कभी इनसान थे चालो होगे चलो करे शुरू चालो आज जो टोपिक है, गजब का टोपिक है, सिर्फ आपको समझना है, पोल्टिकल में मैं आपको कोई टैंसन नहीं होने दूँगा, भले आप कहीं से इसके अलावा कहीं से आपको पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, जिन टोपिकों को मैं एक दिन का गैप बीच में इसलि एक फिर भाग दो भाग एक में तो भारत की जिक्र है भारत के राज्ये छेतर बगेर बता दिया खल भाग दो फिर भारत में रहने वालों का जिक्र है यानि आज भाग दो पड़ेंगे नागरिक्ता यानि आज जो टोपिक है वो है अपना नागरिक्ता किसमे भाग दो यानि भारतिय स्वीधान के पार्ट नम्मर दो पार्ट नम्मर दो में है नागरिक्ता पहले में भारत का जिक्र है भारत के राज्ये छेतर बता जी दूसरे में नागरिक्ता है यानि भारत में को रह रहा ह तीसरे में भारत को अधिकार है, फिर नई अधिकार है, यानि निती निते सके, इस तरीके से मैं बाद में एक ट्रीक द्वारा आपको सेट कर दूँगा, लेकिन अभी सिर्फ हम पढ़ेंगे नागरिक्ता, जिसमें अनुछेद 5 से 11 तक है, 1 से 4 तक तो उसमें थे, और 5 से 11 इसके अंदर है, यानि भाग दो अनुछेद 5 से 11, किसका जिक्र है, नागरिक्ता का, यानि मैं क्या हूँ, मैं क्या हूँ, मैं इस देश का एक नागरिक हूँ, और तुम भी इस देश के एक नागरिक हो, कहते हैं ने मैं भारत का नागरिक, क्योंकि हम देश के नागरिक है हमें ये नागरिकता कैसे मिल गई क्या इसका कोई अलग से पट्टा है गया दियो गए ओ नागरिकता ओ प्रमान पत्त ले गया इना तुम वोट डालते हो इसलिए डाल रहे हो कि तुम भारत के नागरिक हो कोई अमेरिका का यहां वोट नहीं डाल सकता तुमारा अधार तुम देश के नागरिक हो, अगर देश के नागरिक ना होते तो ना तुम्हें वोट देने का अधिकार होता है यहां पर और ना ही तुम्हारा आधार कार्ड बनता है, क्यों क्योंकि तुम नागरिक हो, तो किन किन लोगों को नागरिकता मिलेगी, कैसे मिलेगी, हमारे देश में एकल नागरिकता है पहले कुछ देशों में दोहरी नागरिकता है दोहरी को मतलब दोहरी है दोहरी है दोहरी है दोहरी को मतलब हो गयो कि डबल नागरिकता लेनी पड़ेगी जैसे हमारे अंदर भी पहले दोहरी थी जैसे कस्मीर की अलग से लेनी पड़ती थी अब नहीं अब तो बजमेरी नहीं है, मिल गया अंदर, पहले अलग नागरिकता थी, अलग स्वीधान था, उसका अलग जंटा था, उसका वो चीज़े तो अब रही नहीं, तो अब आप वाद बताएंगे, तो वर्तमान में हमारी क्या है, एकल नागरिकता है, कुछ देशों को है, जिन नहीं लगाना है, हमारा दिमाग छोटा दिमाग है, तो ज्यादा लोड नहीं लेना है, किसी परकार का, चलो, लोग आईगे दरुन लोग, तथास्तो, हाँ, अमेरिका में दो रही है, बिल्कुल अमेरिका में दो रही है, चलो, मैं सुरू करता हूं, देखिए, अनुचे पिच्पन में पारित हुआ, अब पिच्पन में पारित हुआ, तो कोई चीज पहली बार में सपन नहीं हो सकती, वच, जैसे आज आज आप एक कोई किताब लिखोगे, तो उसमें गल्तियां होगी, हम भी लिखते हैं, लिखते हैं, तो गल्तियां होती है, फिर उसके तो भई स्विधान में भी तो कुछ ऐसे प्रावधान हुए कि जिनको संसोदन करने की आवसकता पड़ी कि ये गलत है इसको चेंजिंग करो तो नागरिकता संसोदन अधिनियम में भी बहुत सारे चेंजिंग आए सबसे पहले इसमें 1986 में आया फिर 1902 में में आया फिर 2003 में फिर 2005 में आया फिर 2015 में आया फिर 2011 में आया लेखिर हम पढ़ते हैं पहले फिर आपको बताऊंगा कि जिनकी आवसकता वत्स कैसे पड़ी क्यूं पड़ी ठार कमेंट में एक ही कौन पड़ी स्वासार्ण का नंबर बताओ एच्छा मेरा नंबर बताओ केकरे गोरे नंबर अप्रिन उन्दी वादा नागरो चालो करूँ सुरू पहले तो हम ये देखते हैं कि बारत में नागरिक्ता कैसे कैसे मिलती है तो भारत में नागरिक्ता आपको 5 परकार से मिल जाएगी अगर ये पांच नियमों में से आपके पास कोई एक रूल है आपको नागरीकता मिल जाएगी संसोधन की क्यों जूर्थ पड़ी ये भी बताऊंगा रुको तो सही पहली है जनम की आधार की यानी बाई बर्थ शुरुआत में ये शुरुआत में काम ज़्यादा आई कुछ अनुसेद शुरुआत जैसे ये लिखा है कि 26 जनवरी को हमेरा हमारा स्विधान लागू हुआ सविधान लागू होने से पहले या बाद में अगर आपका जनम भारत में हुआ तो फिर आपको बारत की नागरिक्ता मिल जाएगी अब देखो इसमें संसोदन क्यूं करना पड़ा क्यूंकि पहला संसोदन कब आया पहला संसोदन 1986 में क्यूं आया क्या हो है? सिर्फ इतनी बात है कि आपका जनम भारत में ओनाचीर आपको भारत की नाग लिखता मिल दियेगी मतलब समझ भी नहीं है हमारे पिछपन से लेके 86 तक चलता रहा पाकिस्तान से तो हमारी कभी बढ़ी नहीं आगे भी कभी बनने वाली तो लग नहीं रही है बात पाकिस्तानियों ने इसका दुरूपयोग किया वहां से टंकी फुल कर देते थे पेट फुला फुला आगे बठू लुगायान भेज देता और अठा आगे आउट गोइंग चालू हो जाती अठा आगे टाबर जाम देती लेओ देओ नागरीकता उर्वाग देरी वह क्यों देड़ा माल लेओ कोई मैला आई विदेशू ताज मैल देखना इर भीग नौव मिन्नों चालाई अठा बा टाबर जाम दे जा पाकिस्तानार येठ मैला आगे टाबर जाम देखना आई या फिर माल लेओ आपने मालोग गुर्खुल देखना आई कभी देख्याऊंगे अर्विंग नौव मिन्नों चाल तो अरे टाबर जा नागरीकता देओ बुले आरो तुगड़त ओर ये जामनेंगा आदारपना आगरीकता क्या देद्यांगा जद भेरिंग माँ चेंजिंग करनी पड़ी क्यों क्योंकर इसका दुरूप्यों गोड़ी लग गया तो इसमें चेंजिंग की गई गुनी सो छियासी में कि जनम के आदारपय ऐसे नहीं मिलेगी जनम से पहले बाप या मा, माता या पिता में से कोई भारतिये होना चींगे यानि भारत में से पहले एक नियम था अगर कोई भारतिये राजनाईक रह रहा है मान लोग कोई विडियेश का यहां पहले दराजदूतो थे उनके बच्चों को नहीं मिलेगी नागरिकता कि 26 जनरी 1950 से पहले और जिस चेतर पर भारत ने सिर्फ अधिकार कर रखा हो या जिस दुस्मनों को पकड़ रखा हो और बांग अटाबर जाम जिया बन भी कोई भी लेगो एदो आदमें भी टन लेटा भी टेम थरकी समझ मायोगी के जनम गा अधार पर देता पहली लेकिन विंगो पाकिस्तान या गलत उप्योग करियो करियो जापा चेंजिंग कर दी बोल माबाप मुए एक भारती होनों चीए बोल ठीक है जी वंस जनम के अधार पर आपको नागरिक्ता मिल जाएगी नमर दो वंस परंपरा वंस परंपरा देखो 26 जनमरी 1950 ये तो स्विधान के अधार पर हमें नागरिक्ता कैसे मिल गई हमें इसलिए मिल गई कि हमारे पिता जी भारत से ही थे लेकिन उनका जनम तो स्विधान लागों बाद हुआ है तो हमारे दादा जी भी तो भारती है थे मान लो आपको रमको तो हमारे दादा जी के आधार पे हमें नागरिक्ता मिल गई भारत की तो वो ही है वंस परंपरा कि किसी बेक्ती को वंस परंपरा के आधार पे मिल जाएगी कैसे पहले नियम यही था कि पिता भारतिय होना चीए मान लो कोई वेक्ती बारत से बाहर जन्मा है उसका पिता बारत से है तो उसे नागरिकता दे देंगे महिला होगी सगडी बेडी गोले अच्छा सुईदान में तो बात तो करो यहां का पूरस और महिला बराबर है है यहां बाप का अधार परिवंस आच्छा बही मैन योगदान तो अमाओं का यह बच्चे को रखने का भी हमारा बलड नहीं है कि डियने सर्चना हमारी नहीं है कि उसमें बाच जाई से यार तो उसके बाद में फिर माता पिता दोन्नू करना पड़ा इसमें संसोदन करना पड़ा 1902 में पहले सिर्फ पिता के आधार परी के वंस परंपरा ही बाद में 1902 में में इसमें करना पड़ा चेंजिंग फिर एक चेंजिंग और आया 3 दिसंबर 2004 कि बारत से बाहर जन में वेक्तिकी नागरिकता नहीं होगी वंस परंपरा के आधार पे तभी मानी जाएगी जब एक साल के अंडर में उसका यहां रजिस्टेशन कराओगे पंजियन कराओगे क्यों क्योंकर जामली और पंजियन कराओगे यह कोई तरीका नहीं है एक साल के अंदर अंदर पंजियन कराओ तब ही आपको नागरीता दी जाएगी या कोई पत्टो थोड़ी है जो यह दे दे दें बारत का होना कोई छोटी मोटी बात थोड़ी है ऐसे नहीं देंगे registration करवाओ चालो एक वर्स के भीतर आपको पंजी करण करवाना होगा बारतिय वानी जेक दुतावास के अंदर समझ गया बात ने गए कि कैओ आपकी कलास के बिना रहा नहीं जाता अच्छा तुम्हें देखे बगेर रहा नहीं जाता है सर्टोंक से सराज फूटरा लागो आज मनलागे कैमरे की स्पाइक रेड़ी है बाकी में पहली जिशाई यहाँ के कैओ तेरे बदल तेमीजान इसे ना इसे साहिरें गठूआ थारकन दोजार चार तीन के कह रहा हो रहा है थारकी समझ मैं दार है नहीं इसरे समझनों है एक्जाम मैं जदाओ गो नीज़ आराम करिया होगा पहलो जनम गा आदार पर दूसरो वस परंपरा गा आदार पर तीस रो यहनी आपन नागरिक्ता था ने नागरिक्ता किया किया मिलागी महालियो था न कोई कह देगी में भारत वो नागरिक्त तीस रो है पन्जी करण पन्जी करण को मतलब बाई रजिस्टरेशन किन किन वेक्टि अगर रजिस्टरेशन करवाए तो उसे भारत की नागरिक्ता मिल जाएगी पहले वेक्ति जो पहले नियम 6 मा का था बाद वे 5 वरस का तिया वर्तमान में 7 वर्स का कर दिया कि अगर कोई 7 वर्स से बारती है रह रहा तो वो बारती ही हो गयो भी देखो 7 साल उने लाग रहे फिर कब जो जैविंगो ठीक है जनम उसका भारत में वा ये लेकिन वो रह बारत से बाहर रहे है जैसे आजादी के समय हमारे बहुत सारे लोग थे जो विदेशों से भी उनौने संचालन किया, बहुत सारे ऐसे लोग थे, वह इंडिया है, तो वहां भी थे हमारे बहुत सारे लोग विदेश से हमारे आजादी के लिए लड़ाई कर रही हैं, क्या हम उनको नागरिकता नहीं देंगे, उन्होंने विद तो अगर आपने किसी विदेशी महिला से बिवा कर लिया, तो भाई साब उसको भी हम नागरिकता दे देंगे. राश्ट्र मंडल वो लोग थे जो इंग्लेंड के अदिन थे, उन देशों का कोई व्यक्ति अगर भारत में नोगरिकता दे देंगे. समझ माया गे थे? जनम परमान पतर उना उसक है, तो जनम परमान पतर तो आज काल तुरंत ही बनावाए जामता ही. हाँ? हर समझ माया गे, हर बात समझ मायी गे, बात पल्ले पड़ी गे, चलो पड़गी ठीक है फिर, यानि पंजी करन थे करवाओगा, लेकिन कुण-कुण पंजी करन कराओगो, बात चीज थे देखे. नेक्स्ट चलता हूँ, समझना है, जादा माधा पच्छी नहीं करनी है, सिरफ समझते जाओ, चलो, नमर चार, देश ये करन, देखो, कोई विदेशी वेक्ती है, और विदेश की नागरिकता छोड़ देखे. और विदेश की नागरिकता छोड़ देखे, एक साल हूँ बारत में रहतो है, और टोटल बिन मिलावाय मान लेओ, तो साथ साल हो जा, तो बिन आपा नागरिकता देध्यांगा बारत की, और मान लेओ, कोई वेग्यानिक आजियाठ है, तो कडो वेग्यानिक है, भी, आपन अगर कोई वेग्यानिक है, बहुत सारे पाकिस्तानी कलाकार भारत में रहे, उनको नागरिकता भी मिल गई, तो उन्होंने याँ की कोई बाहसा सीख ली, यानि जो माननेता प्राप्त 22 भासा है, उनमें से किसी एक भासा का ज्यान अगर प्राप्त कर लिया, तो हम उसे नागरिकता दे देंगे, नमर पांच, पांच नमर नागरिकता किया देंगा, भूमी अर्जन, भूमी अर्जन का मतलब ये वाँ, देखो, जिया मान लिओ, आपा कबजो कर लिया, आपा लावर पर करां, रावल पिंडी पर करां, रावल पिंडी पर कर लिया, रावल पिंडी पर आपा कबजो कर लिया, रावल पिंडी आपा भारत में मिला लिया, तो भई रावल पिंडी आरान आपा एक्टोमेटिक नागरिकता दे देंगे, दे देंगे बन नाराज उने को जूरती को नहीं है ये को रहा है कि बोलो समझ मायोगे नागरीकता भी खतम तो कौन करी सानिया मिल जागी पड़ वैसे देखे तो वहाँ अगर साधी कर ली तो एक हिसाब से बार्तिया नागरीकता समाप्थ हो जाती है नियम के हिसाब से ठीक है कि टाप रहो ठीक है कि बात समझ माईगे कि नागरीकता के के तरीकों मिलेगी दुबारा देखो पांच तरीकों से नागरीकता मिलेगी आपको आओ प्रादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादाद बाता-पिता दोनों के आधार पे कर दिया गया है, आप रजिस्टेशन कर्वाओ, साथ साल से भारत में अगर रह रहे हो, एक साल रहते हों, continue हो गए हो, तो आप रजिस्टेशन कर्वाओ के, कोई विदेश ही मैला ली या थे ब्या करागे, तो भी थे कर्श को, देश ये करण के आधार पे भी आपको नागरिक्ता मिल जाएगी, वहां की छोड़ देते हो, यहां कंटीन्यू रह रहे हों, और अगर हमने किसी भूमी पे कबजा कर लिया, तो अलरेडी उनको नागरिक्ता मिल जाएगी, बात समझ में आई, बात समझ म पूरा हिंदी का विद्वान है यह बनता, पूरण ते सुध हिंदी की भासा का प्रियोग किया है, चालो, करें शुरू आगे चलें, आगे चालूँगे, चलो आगे चलतें, नेक्स्ट, अब आपा, आवेक गुर्जी, कोई आदमी की नागरिक्ता समाप्त भी कर सकेगे, क कि के तरीकों होसके, देख लिए बाई, नागरिक्ता का अंत भी हो सकता है, अब नागरिक्ता, देखो, पहली तो बढ़ाओ, अगर आपने किसी दूसरे देश की नागरिक्ता ले ली, आपकी नागरिक्ता समाप्त, और मान लिए कोई आपकी नागरिक्ता प्रित्याद करन पन्चीत कर सकती है अब भेकति हैं माले खेल खेल जो कोई के नागरीकता छीन लिए कोई वेकती है उसकी नागरीकता ठेल लिए छी लोय भिगति हो कोको नि ब्मारत भारत में यह हो गया कि वो फिर कोई जैसे चुनाव नहीं लड़ us कर excel केंगा वो वो कोई बड़ा IES RPS बड़ा अधिकारी नहीं बन सकेगा वो वोट नहीं डाल सकेगा वो मतलब कोई महर गोंडियो भी नगरिक्ता ले ली उसने कोई ऐसे कारी किया हूँगे कि उसको ना वो पर्धानमंत्री बन सकता ना रस्टपि बन सकता है तो नागरिक्ता चिन्नों अब वन्चित के सरकार के करें अगर कोई व्यक्ति स्विधान के परती एनिष्टा दिखावे हमारा स्विधान है हमें स्विधान के उपर गर्वे करना है सबसे बहतरीन स्विधान है ये नहीं कि आप स्विधान के परती एनिष्टा दिखाओ, नहीं, आपकी नागरिकता छिल ली जाएगी, क्या बात है, नमर दो, माल लो भारत और पाकिस्तान का युद्ध हो, और थे पाकिस्तान का बठे साइता करन लाग रहे हो, नालाइक ये कारिये नहीं है किसी नागरि नागरिकता छिल ली जाएगी, वो अलग चीज होती है, लेकिन उसकी नागरिकता छिल ली जाएगी, ठीक है गुर जी, और क्या, अगर कोई बेकती गलत तरीकों नागरिकता लिए, गलत समझो, माले कोई जुटा-मुटा डोकुमेंट दिखाए नागरिकता ले लिए और और किसी गलत तरीके उसकी नागरिकता भी चीन ली जाएगी, समझ गया बात मेंगे, यानि आपकी नागरिकता छिनी भी जा सकती है, भारत पाकिस्तान का युद्ध हो रहा है, आप पाकिस्तान के स्पोर्ट में पोश्टें डाल रहे हो, तो आपको पकड़ के इलाज कर द तो बिंगी भी नागरिकता जागी, और लगातार कंटीनु अगर साथ वरस तक कोई बाड़े रहे गिए, तो भाई साब बिंगी भी नागरिकता जागी, हम जगया गे थे, समझ गया गे, समझ गया गे, बड़े होकर क्या मिला, दिमाग का बोज और दिल में गमकास वो बच्पन फिर शे जी पाते आगा, समझ दार बनके कुछ ना मिला, मजा तो बकवास करने में ही आया, कि खुर जी पकवास क्यों करना, आनदी पकवास करने मारे है, चलो ठीक है, पढ़ते आगे, अब हम अनुचेदों को पढ़ेंगे, पांच से ग्यारा तक जो अनुचेद है, वो पढ़ते हैं, पांच से ग्यारा, बस समझना है, ज्यादा माथा पच्ची आपको नहीं करनी है, मैं बड़ी इजी तरीके से पोलिटिकल बता रहा हूं, एक बार आप अपनी किताब में पढ़ लेना, फिर आपके कहीं कोई समस्या नहीं आएगी, चलो ठीकिए, अनुचेद नम्मर पांच, ये अनुचेद ये कहता है कि प्रारंब से ही नागरिकता है, कैसे सब, ऐसा बेक्ती आलरेडी पहले से ही नागरिक होगा, जो भारत में पहले से रह रहे है, बिल्कुल जो भारत में रह रहे है, भी हमारा स्वीधान लाग हुआ, नागरिकता प्रावदाओं तो हमारे स्वीधान में था, लेकिन स्वीधान से पहले जो बारत में रह रहे है, वो तो अल्रेडी बारत का नागरिक हो गया, तो शुरुआत में जो पहला अनुछेद है, वो यही कहता है, कि प्रारम से नागरिकता आपको मिल जाएगी, जैसे जिसका जनम पहले ही भारत में हुआ हो, जिसके माता-पिता में से इसी का जनम भारत में हुआ हो, सुईदान निर्मान से शुरू में ये कह दिया कि शुरू से इनागरिकता है अनुछेद 5 बात आई अनुछेद 6 इतना तो ये नहीं पूछेंगे लेकिन फिर भी देख लेते हैं कोई समझे ने जो लोग पाकिस्तान से भारत आए विल्कुल आया बहुत लोग आया वैसे उनकी एक तारीक रेजि क्योंकि ये जो नियम थे ना वो उस समय के लिए थे वर्तमान में नियमों का कोई मैत है नहीं कोई पाकिस्तान से भारत नहीं आ रहा है ना उसे नागरिकता दी जाएगी ये नियम उस समय के लिए थे अनुछेर 5 है 6 है 7 है वो उस समय के लिए थे ना कि अब इनका कोई चिते नहीं है अब सिर्फ हमें नियमों को पड़ रही है देखिए ये तारीक डिसाइड की गई है गुनीज जुलाई गुनीज सो अड़तारीस अगर इंग बाद में गुर्जी कोई आये हां बाद में तो भी विंगो थोड़ो सो 6 मिनाव रिजिस्ट्रेशन प्रोसेस एक त अनुचेट से कोई बाहर से आये यानि पाकिस्तान से कोई बाहर आये उसके लिए नागरिक्ता अनुचेट साथ बहुत ही जी है पोलिटिकल बहुत ही जी है अनुचेट साथ पाकिस्तान परवजन वेक्तिक नागरिक्ता गुर्जी मारत बासाई कुन से ही जो छेतर पाकिस पाकिस्तान में चला गया उनकी नागरिक्ता तो समाप्त हो गई कोई बताने की जूरत नहीं है अब हुआ क्या बई पाकिस्तान कोई एक जटके के साथ तो बना नहीं दोस्त इसके लिए भी भूत लंबी प्रोसेस चली थी बहुत लंबे आंदोलन हुए थी लेकिन लोगों क बेटिया यानि दस दिन पहली आ गया खुल लगा शुरूए अपाज आ लिया तो कई लोगान पहली पतोल आ गयों को पाकिस्तान बढ़ेगो तो कई ज्यादा शाना बढ़े और शाना बढ़े शाना हो मतलब हो एक समझदार समझदार बढ़े मैं एक मारच उननीस सो सेंता नगुए नगुए और शाना पकर लिए यानि नग्या पहली उटिया वोल पहली जाागे प्लोट आलोट लेल लिया पहले ही चले गए एक मारच उन्नीस सेंता आ आजाद वहे थे हम कम और पहले ही चले गई बड़ जा गये देख्ख्यो तो पाकिस्तान पसंद को नहीं की वो विशो देश कीन पसंदा भाई जद भाई देशन चलो देशन चलो देश मांगता है कुरुबानिया जद वो ला रहा है पाच्छो सालो यारा आप गए देश की ओंद को नहीं है तो कई गया जरूर लेकिन वापस आ गया तो जो पहले गयर बाद में वापस आगे तो यह भी तो भी अपने ही है अपने है तो उनको भी नागरिकता दे दो सबसे एजी है पोल्टिकल देखो सर कोई ओफर कल लाएंगे ओफर कल नए बैंच है बहुत बड़िया तरीके से कल वाले ओफर सुनके देखो आपकी अंतरा आत्मा ये कहेगी वाह क्या दर्द है तेरी आवाज में छुरे चलो सबसे पहला नुच्छे नागरिक्ता का पांच पहले से नागरिक्ता है जिसका जिनम हो गया छे जो पाकिस्तान से भारत में आई उनको लेकिन कुछ पहले चले गए फिर बाद में आई कुछ तो वैसे हुए कि वहाँ से सिद्य आ गए उस चेतर में थे वो नहीं रहना चाते थे वो अमारे भारत में आ गए उनको दे दी कुछ ऐसे थे जो ज़्यादा ग्यानी थे वहाँ चले गए फिर पाथ हांडी ये वापस आ गया तो बाने भी अपना नागरिक्ता द्यागा अनुचेद साथ ये उस समय के लिए है वर्तमान में इन अनुचेदों का कोई योचिते नहीं है ठीक है नेक्स चलते हैं किता नमर है अनुचेदाट अनुचेदाट कहता है कि भारत से बाहर रहने वाला कुछ वेक्तियों को नागरिक्ता का अधिकार है भारत से अगर बाहर रह रह रहा है उसके माता पिता दादा दादीक नाना नानीक जिनका जनम भारत में हुआ हो लेकिन बाद नागριक्ता दे दी जाएगी ठीक है गुर्जी याद राखोद राख लिया नम्मर अनुछेद 9 कहता है अगर स्वेच्छा से किसी वेक्ति ने दूसरे देश की नागरिक्ता लेली तो उसकी भारतिय नागरिक्ता समाप्त कर दी जाएगी और अनुछेद 10 किसी वेक्ति की नागरिक्ता जो है वो विदी के तैती होगी ये सारी प्रोसेस संसद ये विदी द्वारा यानि संसद तै करेगी तै करती रहेगी संसद के आधार पे किसी की नागरिक्ता ली जाएगी दी जाएगी यानि नोर्मल होग है ये भी कोई important अनुचेद नहीं है, अनुचेद 11, अनुचेद 11 में ये लिखा है कि संसद नागरिक्ता क्से समंदित कानून बनाएगी, बना रही, changing कर रही है, बनाती जा रही है, नए-ने कानून आते जा रही है, ये कहा गया अनुचेद 11 में, तो ज्यादा इसमें कोई माथ से 11, भारत की नागरिक्ता कौन सी है, एकल, मैं ये तेन है, बाकी मैंने आपको बता दिया, इजी तरीके से, अब बताओ क्ये करना है, सरमारियो, रास्तान पलीस का रजल दुबार आएगा क्या? हाँ, हो सकता है, क्योंकि नियम ये था कि 5 गोना फिजिकल के लिए पास किया जाता है, और रास्तान पलीस पांच गोने पास नहीं किये गए थे, तो हो सकता है, इसमें कोरट आदेश दे दे कि भी आपने कम पास क्योंकि अपूरे पास करो ना चलो अब पांची मिन्ट में लिख लो पांची मिन्ट में सोरट में आपको लिखवा देता हूं लिखो हेडिंग डालो नागरिकता नागरिकता शेटीजन सिप ठीक है भाग दो में अनुचेद पांच से ग्यारव भारत में एकल नागरिकता है एकल नागरिकता है यानि ब्रिटेन में भी एकल है भारत में भी एकल है अमेरिका में दोहरी नागरिकता है लिखो अमेरिका में दो करें ठीक है लिखो भारतियर नाग रिखता अधिनिय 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 पिच्पन में पारित पारित चीक है संसोदर 1986 फिर 1902 फिर 2003 फिर 2005 फिर 2015 फिर 2019 लिखते जाओ सर गल्स वोस्टल भी कर ले ना करें डी या अपना वोस्टला वोस्टला आया काम कोन करा लिखो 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 टेलिग्राम तो सीधा होता है लिखो भारतिय नाग रिखता पांच परकादा इसे भी लेगे पांच आना ठीक है नमर एक जनम क्या दा प्रशा पहले आबादे भारत में जनम हुआ थिक है पचास पहले आबादे भारत में जनम हुआ बाहरक में जनम हुआ जनम हुआ जिनके रेखो रेखो उनिसो च्यासी में संसोदन करकी संसोदन किया जनम समय मताया पिता पास नागरिटा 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 हो जिक नमर दो वांस परंपरा वांस परंपरा वांस परंपरा को इनलिस में बोलते हैं बाइ इसेट जिको 26 जन्वरी 1950 बाद भारत से बाहर जनमा हो बाहर जनमा हो जनम समय माता देता पास नागरिटा हो नागरिटा हो नोट लगा की लिखना लिखते जाओ मा कमेंट कॉनफर पाहूं अब लिखता जाओ माता नागरिटा अधार पीदेश जनमे वेक्टी नागरिटा प्रावधान प्रावधान नागरिटा हो संसोदा नादिनिया हो नी सुमान हों दिया हो पुर्वें पिता दारिटा हो पिता हों साधरिटा हो पुर्वें में पिता हों साधरिटा आधरिटा 2004 में ये कर दिया कि रजिस्टेशन करवारा पर लो हाँ दोहरी नागरिटा कुछ देशों के लिए है कुछ देशों के लिए है सब के लिए नहीं लिखो तीन नमर पंजी करनाधार पंजी करनाधार पर मिने गए पंजी करनाधार पर मिने गए जनम भारत में हुआ भारत से बाहर रहता हूँ बाहर रहता हूँ ठीज रोग विदेशी महिला बारती पुर्शे विवा विवा राष्ट मंदल देशो नागरी जो भारत में रहते हूँ या भारत सरकार नोखरी कर रहा हूँ लिखते जाओ दोस्तों लिखते जाओ रहीट इग्जाम पर चर्चा दो दिनों चर्चा एक जाओ रही दुपड ले हाँ कस्मीर में पहले दो लिलाग रिखता थी मैं अंदर खेडा आपा चलो अब लिखो तीन लिख लिए ना सोथा परकार लिखो देशी एक करना, नेचु रिलीसे, विदेशी अपनी नागरिक्ता छोड़ दे नागरिक्ता छोड़ दे छोड़ दे वे आवेदन से एक वर्ष पूर भारत में रहता हूँ रहता हूँ रहता हूँ कुल साथ वर्ष भारत में रह चुका हूँ 22 बासाओं किसी एक बासा जानकार हूँ भूमी अर्चन बारा हूँ भारत कोई नया भाग अर्चित कर ले अर्चित कर चीते हैं तुदेव पानी पीजेव सर मेडम ची केक रहे रोटी बनाती है रोटी केक बाग एक्ट भूमी अर्चित में कौन सा राज्ज आता है जैसे बासा किसी राज्जे पर हमने कबजा कर लिया हूँ कोई हमारे अंडर में हमने मिला लिया हूँ जैसे सिक्किम था इसका सी दासाँ जार ने उनिसो चेतर में मिला सिक्किम उससे पहले का था तो सिक्किम भारत में मिलते उनको आलरेडी नागरिक्ता मिल गई उनको लेने की जूत ने सिक्किम के लोगों को अमने नागरिक्ता दे दी क्यों क्यों कि सिक्किम अब भारत के अंदर हो गया कल को मालो तिब्बत हो जए, कल को मालो नेपाल हो जए, वो हो गया, लिख लिया, चल, मैंन मैं अनुचेद लिख लिख लो, सगडा लिख नहीं दुमिया, जुर थैको नहीं, चलो, अनुचेद 5, प्राणंब से नाज लिखता, यानि जनम भारत में हुआ हूँ हुआ माता पिता जनम भारत में हुआ हूँ सवीधान लागू से पांच साल पहले भारत में हुआ इन अनुछेद को इंपोर्टेंट अनुछेद नहीं है इनको याद करने की कोई ज़रूरी नहीं है बस लिख लो ताकि नोट्स भी थोड़े त्यार हो जाए फिर लिखो अनुछेद 6 6 में लिखो पाकिस्तान से भारत आने वालों के लिए नागरिका के लिए नागरिका 19 जुलाई 1988 से पूर्वे भारत में आकर रहे रहा हो या बाद में आया हो आया हो आनुछेद 6 जुलाई एक मार्च 1947 से पूर्वे पूर्वे जुब पाकिस्तान चले गई चले गई बाद में वापस आगे वे छे मार्वे रजिस्ट्रेशन नागरिका ले ले मिल जाएगे अनुछेद आठ भारत बाहर रहने वाले कुछ वेक्तियों नागरिकता अधिकार जिनके माता पिता दादा दादी जनम भारत में हुआ ये बारत से बार जनम हो चाहिए लेकिन माता पिताम कोई भारती होनुची है चीक है ये लिखो स्वेच्छा से कोई वेक्ति किसी विदेशी राचे नागरिक हो जाए तो भारती है नागरिकता समाक्ट नागरिकता समाक्ट दस सोड़ दो लास देख लो अनुचेद अनुचेद ग्यारा ही देख लो सिराई इनको संसद को नागरिकता समन वीदी बनाने की सकती है अल्योटाबरो कॉम्पलेट नाव आज जो टोपिक है उसका नाम है मूल अधिकार मैन अधिकार फंडामेंटल राइट यानि जिन्दगी जीने के लिए ऐसे सब्दों के जोर देने के बोलेगे जिन्दा रहने के लिए क्या जरूरी है जिन्दा रहने के लिए तेरी कसम एक मुलाकाद जरूरी है ना ओक्सिजन भी जरूरी है लेकिन ओक्सिजन मिलने के बाद भी तुम्हें जिन्दा रहने की ऐसे लगे नहीं कि तुम जिन्दा नहीं हो अगर तुम्हारे अधिकार मार दिये जाए यानि तुम्हारे अगर सारे अधिकार छिल लिये जाए आज जो तुम्हें अधिकार मिले में या बैठ के कमेंट करने के बकबक करने के जितने भी अधिकार मिले में में उन अधिकारों को मार दिया जाए तो फिर कैसा जीना भाई तो वही तो अधिकार है जैसे किसी को सजा हो गई जिल सजा होने के बाद भी उसके लगबग अधिकार खतम हो जाते हैं तो ये जीना भी कोई जीना है नहीं है अभी जैसे लोग टाउन हो जाए तो हमारे कुछ अधिकार खतम हो गए कौण सा जैसे बाहर गूंगने फिरने का तो हमें लगा कि यार ये काई की जिन्दिगी यार गर में बैठें तो वो ही बात है यानि जब आपके अधिकार को मार दिया जाए तो भी आदमी जिन्दा नहीं रहता क्योंकि अधिकारों का मतलब स्वाभिमान है एक तरीके से तो इसी चीज का आज हम जिक्र करेंगे आज कुछ बच्चे कई दिनों से कलास आई है कुछ नहीं आप आएंगे तो आज मैं सिर्फ चर्चा करके छोड़ूँगा अपलोड होगी का कलास अपलोड भी होएगी काम सारा गुर जी साधी कब होगी नोगर लागया होएगी भाग तीन क्योंकि दो भाग हम पड़ चुके हैं और मूल अधिकार जो है वो 22 से 35 सोरी 12 से 35 तक मूल अधिकार फंडा मेंटल राइट मूल अधिकार हमें स्विधान देता है हमारी जिंदगी जीने के लिए ये चीज जरूरी है ये भाग तीन के अंदर मूल अधिकार है और भाग तीन के अंदर अनुछेदे 12 से 35 जो जो चीजे इंपोर्टेंट है उनको मैं दो या तीन बार बोलूँगा और जो इंपोर्टेंट नहीं है उनको मैं एक बार ही बोलूँगा लेकिन बोलूँगा कनफरम चालो देखे सरवय पर्थम इसका विकार जो हुआ था वो ब्रिटेन में हुआ था देखो बेटा टाबरो कुछ लोग हमेशा से एडवास रही जाहिर सी बात है बिटेन तो रहा ही इसमें सोचने माली क्या बात है यार एडवास रहा है तभी तो इसने बहुत सारे देशों की उपर कबजा किया था बहुत सारे देशों को गुलाम बनाया था कितनी पद्वतीश ये बनाया कि गुलाम बनाया ऐसे गुलाम बनाते बनाते जब पता चला कि अब हम गुलाम हो गे तब हम छुटने लाइक नहीं रहे तो एडवास तो थे तो अधिकारों की जो सरवय पर्थम जो है, सरवय पर्थम इसका विकास ब्रिटेन में वाँ ध्यान रही, हमने ब्रिटेन से नहीं दे यह मूल अधिकार, ब्रिटेन में तो सरवय पर्थम विकास हुआ, यह परसन नहीं पूछा जाएगा, तो ब्रिटेन में सरवय पर्थम व किसी ना किसी वजह से ही तो नाम उसका पड़ता हूगा, तो मूल अधिकार, मैगना कार्टा, जो दिये गई वो सरो पर तमें, इतो लेट आओ, काई दो रही है, लेट कदा है यार, उता जिल्दी हैं यार, है, सब सर आप से व्यक्तिक रूप से बात करने है, कैसे करें, कहीं करते गुरुजी हम फोन करते हैं एक मिट का भी टाइम नहीं देते जैसे ओपिस में फोन पूरे दिन ये याज़े रहते हैं इस बात को आप अपने हिसाब से ले लेते हो हालत ये हैं सुबह चुरूपरे रातरी तक चुलास सलती है पूरे दिन माथ हो जाह है सुनो कई पर त तो कई बार आप यह सोचते हो कि बात नहीं करते हैं, इसमें कोई घमंडवारी बात नहीं है, जो सही टीचर होगा, उससे कोई मिलने के लिए आया हुआ है, और उसकी कलास का टाइम है, तो ध्यान रहे, आप भी अध्यापक बनोगे, अध्यापक कलास में जाएगा, आने वा कलास लेने के बाद करेगा, क्योंकि आने वाला अधिकारी जो है, वो तो एक है, आने वाला अधिकारी एक है, कलास में पांस सो बच्चे वेट कर रहे हैं, तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझा करो, लेकिन हाँ फुर्सत होगी, तो करेंगे, विला वक्त तो तेरी जाने में, चलो करते हैं, सुरू देखिए, तो सरवकरत में यही से, देखिए, एक राजा हुआ था, अलग से बात में, कोई काम की बात नहीं है, लेकिन देखते हैं कि वो लोग कितने एडवास रहे होंगे, सत्रा सो लिवासी में फ्रांसी सी का एक राजा था, लुई सोल इसने अधिकारों का उलंगन किया, और एक राजा होते हुए भी इसे भासी देदी गी, हमारे आ तो राजा भासी देता है, वहाँ पर राजा को भासी देदीगी, सर हमारे स्विधान में इनका जिकर कहा होता है तो समझे हमारे स्विधान में इनका जिकर कहा से सुरू होता है चल आगे जिकर करेंगे अभी तो मैं सिरुप जोड़ रहा हूँ जिससे कि सारे बच्चे जल्दी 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 आजे इसके बाद में हम सुरू करेंगे, देखें जी, समझी आगे भारत में मूल अधिकारों की मांग जो है, वो सर्वय पर्थम जो उठी थी वो स्विधान विधेक अठारा सो पिचान में के माध्यम से उठी थी लेकिन जैसे जैसे हमारे लोग जुड़ते गई स्विधान से लास्ट में जब गुद्दी जी भी लोग जुड़ते गए तो उसके बाद में इसकी मांग उठती गई, उठती गई, उठती गई तो उठती गई तो इस परकार उठती गई कि उठती गई तो दिरे दिरे इससे समझ दित एक समिति का गठन कुआ, इसे रिलेटेड प्रामर्स पैरामर्स समिति, और इस प्रामर्स समिति के अधेक्स थे सरदार वलब भाई पटे, फिर मूल अधिकार है तो एक उप समिति का गठन किया गया, जिसके अधेक्स थे जेबी करपलानी, ज वहागती और अनुछिए बारासी पहतीस मूलतिकार जोड़ी गए एक मेंट उस्तो तो तो कोई बीचवे कोला जया बंदो जया कमेंट इनने वी दिखो करें हाँ हाँ बताऊ आगे कौन सी जाती की मैलाई वीवार की बाद गोस्तर नहीं बताएड़ी आचा मन पुछा गया बाद मेरी बताएड़ी बाकी कोई किताब मेरी बताएड़ी आपने इंपर डिटोटाब बरी बात ने बता दोगो चल देखो आईए शी तुक्छा गया परसन है यहाँ से कोई अच्छा क्यूसन नहीं बनता है अगर डंका क्यूसन बढ़े एक तो वो इतना ही बनता है आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है मूल अधिकार भाग 3-12 से 35, मूल अधिकार भाग 3-12 से 35, चलो हम फिर आगे की ओर रवाना होते हैं, आगे की कुछ चीजे पड़ते हैं इन मूल अधिकारों में दोस्तों राज्ये का कोई हस्तक सेप नहीं है राज्ये का हस्तक सेफ नहीं है यह राज्ये के विरुद नागरिकों को परदान के क्योंकि यह तो हमें स्विधान देता है अब देखो मूल दिकानूं कुछ छोटी-छोटी मगर मोटी-मोटी बाते सक्तिमान की तरह जो है न उन चीजों को समझो क्योंकि एक्जाम में नहीं पुछिजा है लेकिन यह थोड़ी से समझना जुरूरी है समझो सर मुझे जवाब दोग मा आऊं कि नहीं आऊं और बेक्तियार रहे एकर रहने दे कोरोना वो टेम चाज रहे अभी तुमारकर ना आ रहा है बन एड़ेस्ट करनें लाग रहा है एक रुक आजरकाल सुप्ती करीं बजों कुरानों महोल बहुत ज़्यादा बढ़तो जा रहे है इसकी वज़े से एक बार रहने दे तब हम कहें तब चल पड़ना वस लेके जोड़ा हम तो फकीर है जी जुला उठा कर चल देंगे देखें अपको अधिकार दे दिए गए क्या उन अधिकारों को जुर्थ पड़े तब आगे पिछे एक ठोड़ा कम बेशी काटा सांटी कर्श के लिए दो सब्द है एक तो सब्द है निलमबित निलमबित का अधिकार ठीक है सब्द है यह और एक सब्द है पर्ति बंद है बात आती है निलमबित और पर्ति बंदित दोनु सब्द अलग अलग है आपको अधिकार दिये गए छे दिकार हैं बूल अधिकार वो आपको दिये गए बात ही आती है कि क्या हमेशा ही आपके पास वो अधिकार रही है कभी हो तो सकते हैं उपर नीचे कम बेशी भी तो कुछ अधिकार हो सकते हैं पुर्जी कियां समझा को ने गूमने को अधिकार हो कोरोनाम ने कड़या तो को ने मोरिया गोन बुला दिया लोगा यह मतलब आपने एक अधिकार कम तो करें कहीं ना कहीं भुआ जैसे आपकी बात करें चुआ छूद अनुझेत 17 एस्फ्रेसिता कान जदकी कोरोना को सरकार कें ना ना किने टच करनो है तच नहीं करना है तो यह अधिकार तो था अब कहें अब जी आ मैं कोई कोई कोरोना दूर बेट दूर बेट मेरे कन नाड़ जी वो मेरे पर केस थोड़ी करस्को का देखो देखाए मेरा अधिकार मन्ने आ अगये उन्हां के बिटने हैं हो भी सकता है परिस्तिती के अनुसार है यह लेकिन यह अधिकार किसको है कि वह आपकी अधिकारों को कम कर दे यह इसे दिकार है निलंबित का अधिकार लेकि निलंबित जो है यानि कोई अधिकार आपको यह कहें कि वरतमान में यह अधिकार आपके पास नहीं है वाई सामत tubing लंबे समय तक नहीं कुछ दिनां का दर के दो इक दीनां का समय लेकिन एक पर्तिबंदी लगा दे पूरा का पूरा ये पर्तिबंदी का जो अधिकार है वो किसके पास है वो संसद के पास है निलंबित पर्तिबंदी कुछ समय के लिए एक हटानों ही वेजिया, संपर्ती जैसे अधिकारों बठा दिया गया तो वो कारिय को उड़ करती है, वो एक तरिखिय का संसद करती है अब देखो, माल लो, संसद अब वर्तमान में जैसे बीजेपी है बीजेपी का बाभूले है, और कोई S.A. नियम बना दे कि आप वीजेपी की एक भी पोस्ट नहीं डाल सकते फेस उपर यह आपको अधिकार मालो, वीजेपी आपसे चेले क्यों पार्टी है और संसद में बैठती है कर सकती है तो फिर बुल गुर्जी याद करते है, तो फिर तो एक ही पार्टी रहेगी यहां कर तो दे लेकिन एक बाबूर भी ठे उपर क्योंकि मूल अधिकार यही तो बात है अगर कहीं पर आपको लगा कि मूल अधिकारों का हनन्द कर दिया तो थे बाब एक रिक्वेस्ट कर सको की करने सुप्रीम कॉर्ट और हाई कॉर्ट एक रहेगा अपनी रक्ष्या इनने तो केवरोज जुरूत का अनुसार चेंज हो जया लेकिन आपनी जी की मैं रक्ष्या मूल अधिकारा इक रहेगा उन्हें वो आपना ओई कर रहेगा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट क्यों क्योंकि यह तो मूल अधिकार अब कैफोन को नहीं उठा कि यह डाम उठा आगे फोन दाजी रहेगा अरे रुख्या अरे जिन्दगी मिली है कुछ दिखाओ आज वक्त है चलो ठीक है आगे चलो आगे चलो अभी मैं आप तो समझा रहेगा आप समझते जाओ मत लिको कुछ मत सोचो जिस दिन एक्जाम में आया उस दिन आपके समझ में आजे की अधिकारों को कुछ समय के लिए राष्टती हटा सकता है पूरा का पूरा अधिकार साथ साथ हटा सकती है लेकिन अगर ऐसा कोई अधिकार गलत उठा दिया शिर्फ नागरिकों का मतलब उनली फोर भारतियों को 15, 16, 19, 29, 30 कुछ अधिकार विदेशियों भी जैसे आपको कोई मार्पीट नहीं कर सकता माल लिए कि आपको अधिकार है कोई विदेशियों गुमनाडबिंग दो धोड़जां वेल्स कांगे उनको भी तो कुछ अधिकार है यानि कुछ अधिकार सिर्फ भारतियों को यह वो होते हैं यानि हम कहें कि सिर्फ हमारे ही नागरिकों को है लेकिन विदेशियों से आते हैं वही कुछ अधिकार उनको भी दिये गए है यह नहीं है कि उनको कोई अधिकार नहीं है या बहुछ सारे अधिकार हम उने पीट थोड़ी सकते हैं तो वोई बाते होई कि अधिकार लेकिन कुछ श्रिप ना अग्री, कुछ वेक्ति भी सेज़ के भी है वेक्तियों के विरूत पंदरा दो है जैसे अब देखो अपातकाल अगर स्थीटी लिख जाई तो धान रखना बीश इकीस अपातकाल के समय इन दो को छोड़ के बाकी सब भी निलम भी थो सकते हैं क्या सब्द है? निलम भी थो सकते हैं बीश इकीस बीश इकीस अच्छा क्यूशन है G.W.O.D. क्यूशन है S.A.N.D.A.R. क्यूशन है शांदार क्यूशन है आपको इस उत्तर का परसन आता है क्या नहीं इस परसन का उत्तर आता है क्या बीश इकीस को छोड़ के बाकी सबीली लम्बी थो सकते हैं बहुत बढ़िया क्यूशन है जे पुराओ ने थे अभी को नहीं आँ पवंदेव पवंदेव औरे वाँ क्या बात है हमारे तो देव लोग से भी अमारी कलासे देखी जा रही है पवंदेव ता विराजवान है साथ साथ चलो आगे चलो गुरूजी ये जो मूल अधिकार है उनकी परकरती कैसी है जो नागरीकों को दे गई सवतंतर ता है वो सकारात्मक है जैसे गुनिश है पत्चीस से अठाइस है राज्य की सक्ति जो पर्तिबंदीत करते हैं वो एक तरीके से नकारात्मक हो जाते है 14 है 15 है 16 है ये बाद में पढ़ेंगे एक बार आपके अभी कुछ समझ में नहीं आएगा गुर्जी क्यों यो तै क्यों ग्यों डट जाओ आज क्यों फोन पर फोन लगाए रहे समझो दुबारा समझो मैंने मूल अदिकार बता है हमें कुछ अदिकार मिले हुई है जो स्विधान ने हमें दिये है जो भागतीन ने हमें दिये है जो नुशेत बारा से पैंतीस ने हमें दिये है हलो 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 जो भाग है बारा से पैंतीस से हमें दिये गए मूल अदिकार हमने कहां से लिए है मूल अदिकार जो हमने है वो अमेरिका से लिए है वैसे इनका सरवपर्थविकास जो हुआ था वो कहा हुआ था ब्रिटेन के अंदर हुआ था अब मैं कुछ एक्स्ट्रा बाते आप से करता हूँ जो इंपोर्टेंट है और 20 और 20 थोड़ा सा ध्यार रखना दुबारा रिपीट मार कुमा चलिए अब हम चलते हैं दो यह अनुचेद आज पढ़ें कि सारे बच्चे नहीं आये कल जो आ जाएंगे उसके बाद हम डिटेल से पढ़ लेगे चलो देखिए आज हम पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ अनुचेद 12 और आज हम पढ़ेंगे अनुचेद 13 अनुचेद 13 12 क्या कहता है और अनुचेद 13 क्या कहता है अनुचेद 12 यह कहता है कि इसमें राज्य सब्द की परिभासा है किसकी स्टेट राज्य सब्द अब हम बात करें कि सर राज्य में कोण आएगा जैसे उसने लिख दिया कि राजय सब्द की परिभादा यानि मूल अदिकार जो है वो ज़रूरी नहीं है कुछ मूल अदिकार जो है वो राजियों को भी दिये गई है अब राज्यों का मतलब राजस्तान MPUP सिर्फ यही राज्य है नहीं यह राज्य नहीं राज्ये सब्द में बहुत सारे सब्द आते हैं सर कौन कौन से सब्द आते हैं देखो समझो इस सीज़ को थोड़ा सा समझाता हूँ आपको क्योंकि राज्ये का मतलब सिर्फ only for राज्ये ही नहीं है बारत सरकार आएगी संसद भी आएगी यानि संसद को आएगी कंपर ठीक है सेंटरल आ गया लोकल गोर्मेंट भी इसके अंदर आएगी एक बार लिखता हूँ फिर देखता हूँ मैं समझाता हूँ स्टेट गोर्मेंट भी इसमें आएगी नमर चार इलेक्ट्रिक बोर्ड मान लो इसमें आता है O N G C इसमें आता है पुर्जी ए राज ये सब्दमा देखो किया मान लो थारे विजली को कनेक्शन लियो थे कनेक्शन थे बरियो को नी कोन बरियो विजली बोल्डार आया थार में ट्रिया पाड़ ले गया अब थे बोल्या रोटी इर पाणी इर विजली ये तो हमारा मूल अधिकार है आप हमें विजली दीजिये तो वाई साथ नियम बना दिया विजली बोल्ड देगी स्विधान में नहीं है ना हाई कोर्ट ने बनाया ना सुप्रीम कोर्ट ने बनाया बिजली बॉर्ड ने नियम बना दिया कि जिसके एक बार बिजली कट गई उसके दुबाराग नहीं द्या जाएका इसके लिए आप नहीं चाहिए तो कुछ अधिकार जैसे गाओं में पंसाईता बना दे याकर पाली का जो है अब जैसे लोगा नातत हुए गर के रोड है रोड को उपर तक तो आई जी आप लोड है फिर गर गया अंदर बनाना खातर एक रैंप बनाओगा यानी और रस तो है नी गर को गेट अठ फुल है तो भाई जी यहां कर गेर अठू चालनू हुए अधी रोड ओर कवर कर देगा और इल्लो गरार ओर आओगा दूनू मिला देगा बहुत जगए से मिल लेगा खान बहुत जगए क्यों भाई अधिकार थोड़ी है यह नगरपाली का ऐसा नियम बना सकती है कि यह आगर चूथरी मिलगी नहीं तो चूथरी थारी उखाड दाना इसके लिए आप न यह नियम स्पेसल बनाई जा सकते हैं जैसे ओनजी सी बना सकती है कल को इलेक्रिक बोल्ड भी ऐसा कोई नियम बना दे कि सगड़ा कुँमारां गरे विजली जाना बना दे बाई साबर आ करते काम भी बाई साने की कुन साट टीवी पाचों भीको सथ यह नियम यह किसने बन प्रादिकारी अन्य प्रादिकारी यह सारे किसमेंी आ जाते हैं यह राज्य सब्द के अंदर आ एगए कि बात में कंषे आ बात बड़ा अपकर पीदौत और आट इस यह कंष्यू क्या पताये मैंने इस विधानवंडल प्राज्य पॉdefined पंचाइट नगरपाले का बहुत सारी चीज़ी आजाती है जो अपने अपने नियम बना सकती है आप यह नहीं कह सकते कि यह अधिकारों का उलंगन हो गया नवर अनुछेद तेरा अनुछेद तेरा जो है वो इन अनुछेदों को अलपी करण करता है अलपी करना और देखो ए संगत अगर है किसी को तकलीफ दे रहे हैं आप घर पे गाना बजाना कर सकते हो आपके अधिकार कहां समक्त होते हैं आपके अधिकार अलपी करन कहां हो जाते हैं आपको बोलने का अधिकार है बोलो लेकिन ये भी तो नहीं है कि बोलने का मतलब आप कुछ भी बखना शुरू कर दो YouTube पे आके किसी के खिलाब कुछ भी बोलना सुरू कर दो मान दिया बोलने का आपको अधिकार है लेकिन ऐसे भी नहीं चलेगा अलपी करन भी होता है आप घर पे अपने गाने बजा सकते हो अच्छी तरीके से DJ बजा सकते हो बजाते भी हैं गर पे बजा सकते हो आराम से बजाओ किसी को कोई तकलीप नहीं है लेकिन आप अपने स्पीकर का मूँ तो कर दोगे जिदर करना है उदर करना और फिर सुरू आजाओगे जलग दिखला जाए एक बार आज जाज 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 चले होनवाई जी आप पडोसी उब्जेक्शन उठा सकता है आपकी अधिकार समप्त है गाणा आपका अधिकार है बोलना आपका अधिकार है गड़ी को औरन पी पाँ पी की निगरिया के जाए पी पाँ पी सुरू कर दियोगा औरन बजानो अधिकार तो मानली है बजास के तू लेकिन जहांपर किजी पडोसी को समस्या हो गई नहीं बड़ी बजाओगा थे तो वहाई जी थाना रंग गंटी मार्च के वहाँ अधिकारों का अलपी करण भी हो गए है हो सकता है आपकी अधिकार तब तक अधिकार है जब तक पडोसी को समस्या ना हो पासवाली को समस्या ना हो खुर जी ए बात है हां मुना ए बात है आपको नहीं का अधिकारों गणत यूज करो तो इन अधिकारों को अब थान गूमने फिरने की आजाती है काल लादे तो कि इंगरेवट जाओगा गूमने फिरने नियम केते है ताया में तो अधिकार है मारों तल्ले को नी यानि कही ना कही इनका अलपीकरण भी हो रहा है यानि फिरने फिरना मतलब आगले रूम में गुशियाए है यहां भी अलपीकरण होता है कम कर दिये जा सकते हैं यह है अनुछेदे तेरा और इसमें ये भी है कि मान लोग पहले से कोई कानून है वो भी लागू रहे गुर्जी पहली कानून अरस्वीधान बढ़नों पहली भी तो अंगरेज़ा कानून बनाए गया सती पर्था पर रोग लगी अनुछे सत्रा बताया था किसी ने लगाई थी अंगरेज़ों लिए लाड वीलियम वेंटिंग सती पर्था को वो अधिकार लागू रहे गा लेकिन कहीं पर लगे कि सती पर्था इस कानून से किसी मूल अधिकार का उलंगन हो रहा है तो आप जा सकते हो सुपरिम कोट हाई कोट वरना आप नहीं जा सकते यानि पुराने जो कानून है वो बैस अरते उसी हिसाब से आपके लागूर रहेंगे लेकिन वो मूल अधिकार के साब किसी परकार की छेड़ खानी ने करते हो बात समझयागी थे और के बोलो थे मेरा आपको निसमझमारी गुर्जी ऐसा ही के लिए हिंदी आप करा दो मैं ही करा हूँगा और बोल इजहारे इसक करूँ या पूछलू तबियत उनकी ऐ दिल कोई तो बहाना बता उनसे बात करने का पूछले लाइट आइडी इठा गरे गुर्जी आप मान और बहुत ही नेक इंसान आप जोशे गुरु हर जगा नहीं मिलेगे और बड़ाई कर लिया सर जी कलकलास होगी होएगी कालवी चलो करू मैं आग लगा दो आग पानी में जवानी उसे कहते छीन लो सलेक्षन कानी उसे कहते है रे वाया बड़िया साहिरी है मोटिवेशन साहिरी है चलो अब मैं कुछ मूल अधिकारों के आपको ट्रीक बताता हूं उन ट्रीकों को धंग से समझो और उसके बाद हम एक एक अधिकार कल पढ़ेंगे आज मैं सिर्फ ट्रीक बताता हूं पहले साथ थे लेकिन साथ बोले नहीं रहोगे पिन इन मूल अधिकारों को कम करके च्छे कर दिये गए संपत्तिका अधिकार था तो उसको हटा दिया गया है संपत्तिका 31 के अंदर था जो 44 सुष्विधान ससोद रूमी सो ठंतर द्वार यह बड़ी इंपोर्टेंट तीज है अगर आप से पुछे कि आपके पास कोन सा अधिकार नहीं है तो ध्यान रहे उसमें हमेशा संपत्तिका अधिकार उपसं मिलेगा संपत्तिका अधिकार हटा दिया गया है मैं ने लिखने, संझो किस किस से दे मेर नाम की है विध्धार नाम तो सुवास है वठोई कर देऊ सkt शुरो सै उन कर देऊ के और नीचलवो भी सै यानि आगे पिछे जा, जिनके पिछ गे जी जिनके पिछे जी यानि आगे भी सै है और पीछे भी से है हाँ समझी से से हमजी क्या बात पुछ को गुर्जी की बतान लाग ज़या हो थी मारत कीम भी कुण समर मारत तू तो सिरफ छे नाम लिख उपर से लिख निचे से लिख यानि उपर भी मैं हूँ निचे भी मेरा वाडा ही से ठीक है पुछी अरे धरम की तायर है पुछी चार ही धरम है हिंदो मुस्लिम सी किसाई ये जो चार नम्मर है इसमें धरम कर दे तो और जहां धरम की बात आएगी वहां ससकर्ती की भी बात आएगी तो धरम के ज़स्त आगे ससकर्ती कर दे ये जो से है इस सह को आदा कर दे और यहाँ पर भगवान संकर वाड़ा सह कर दे पुर जी के करिये होते हैं मारते हैं के को उनको बज़ा है और उसमझा जा जाने हैं हर के बात है तो नाराज क्यों हो लिए और उसमझा जाने हैं देख एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे आगे भी सह, पिछे भी सह आगे भी सह, पिछे भी सह आगे वाड़ा सह आदा और पिछे वाड़े सह पे बिंदी और दूसरा तरीका ले लेंगे धरम चार है तो चार नम्मर में धरम और यहां पर तीन नमबर भगवान शिव से पुजी कियो योरू बताइए थो योगे सौधरी ब्लोक वैगोगे किसी भी संस्ता का नाम तोड़ा मुरोणी करके आप नहीं लिखोगे कोई मतलब नहीं है इन चीजों का अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लो दूसरी का क्या ज़ान रखना आए खुदोर अंडिरो उनों की ज़ान आख लो हाँ जरूरी होता है ये चीजें साथी कैसा पढ़ रहा है ये सारे एक तरीके की बिजनस का हिस्सा होता है कि आपका पार्टनर ये आपका कंपिटेटर क्या कर रहा है लेकिन आप इस चीजों में रूची मत रखो आप सिर्फ पढ़ाई पे जान दो छोड़ो इन चीजों को पहलो से यानि सम्मानता का अधिकार दूसरो से सवतंतरता का अधिकार तीसरो से सोशन के विरूद अधिकार चोथो दरम वे सवतंतरता का अधिकार पांच हों संसकर्ती और शिक्षा समंधी अधिकार और छटो लास्ट मूपचार है स्वेधानिक उपचारों का अधिकार अनूचे 14-18, 19-22, 23-24, 25-28, 29-30 और लास्ट मिन पतिस अरे एक एक डिटेल से पढ़ेंगे यार टैंसल लेने की जरूत नहीं है उपर से, नीचे से, उपर वाड़ा से आदा, नीचे वाड़े से की उपर फिर बिंदी, धरम 4, धरम के साथ संसकर्ती 5 धरम बचाओगे, 4 नमर में तो संसकर्ती 5 नमर में अटमेटिक हो जाएगी और यह से, यह लो, यह लो, हो गया, दुबरा रिपीट मार लेना, बड़े-बड़िया तरीके से, बड़े शांदार तरीके से, मैंने कोसिस की है, आप इसको एक बार पढ़ लेना, ज्यादा बना लेओ, याद रेनी चीए, फ़ी कि इसाइशा ट्रीक बनाया रख है, बताम जी भी कोनी है, लेकिन वो आपको याद करने कि आप कैसी ट्रीक बना लो बस, इनको, क्योंकि यह चीजे जो है, आगे काम बहुता है कि इस होज़ेशे, चलो ठीक है, हम समानता का अधिकार, समानता का अधिकार, अनुछेद 14-18, समानता का अधिकार, अनुछेद 14-18, कल मैं इन सब की ट्रीक बता चुका हूँ, तो दुबारा आज ट्रीक बताने की आवसेक्ता नहीं है, उसको थोड़ा सा दो-तिम बार करना, क्योंकि पोल्टिकल में, बले किसी का एक्जाम दे दे आपको मूल अधिकार से क्यूसर कन फरमाएगा, C-O-N-F-O-R-M आएगा, यानि किसी सूरत में नहीं ठलेगा, अनुछेद 14 यानि, ये अनुछेद बात करता है, समाज में व्याप्त, ऐसमानता को मिटाने किसी तीसी बात है, बले ही वो नोकरियों के अंदर हो, बले ही वो अनुछेद 14, देखे क्या करते हैं, भारत के मैं लिख दएता हूँ कर आपको समझाऊंगा, भारत के सभी वेक्तियों वीधी के समक्स, वीधी क्या नो बलने रहे हैं, कानून, वीधी के समक्स, सम्ता, और वीधीयों का समान सरक्षन पर दान करता है, बले ही ये लिखो ते मार की कुन समस्ट है अरे मैं सोल्ट मैं संभाद जमार हम आए हैं तो ओफ-लाइन बेंच को ये कर रहे हैं एडमिसन बंद कर दिये बाई ओफ-लाइन के बेटा कोरोना का माहूल बिगड रहा है अभी तीन-चार दिन में जो एडमिसन लिये थी उनके कुछ बच्चों को रखा है बाकि अधिकतर बच्चों को फीस वापस रिटन करती है पता नहीं अरे आवाज ना करो आगे मारो मुर्गाम ना पणागे सेलो ठीक है सर रोज लाए वाए करो आपके बीना हमसे रा नहीं जाता अच्छ या फिर इसका दूसरा भी कह सकते हूं दूसरा क्या दूसरी बा अधिये छेतर में विद्धी के समझ समता और विद्धियों का समान सरक्षन गुर्जी की कोन समझ मारो थी के लिख रहा हूं कोई बात नहीं दूबारा फिर इसको बासा में जी करता हूं तेरे तन्य में समझा आगे जाओ नानु छेट चूदा देखू यहाँ पर लिखा ह एक सब्द वेक्ति इस चीज़ का द्यान रखना वेक्ति में नागरिक और एनागरिक दोनों आते हैं इस अमुझेद को मैं दो पार्टों भी बाहन लेता हूं एक दौर्थ है विद्धी के समक्स विद्धी समक्स समता अवधारणा नमर दूसरा मुझेद यह है विद्यों समान सरक्सन यानि आपको कानून के समक्समानता मिली हुई है कानून के आपने फुट्टू देखिए का एकदम तराजू बराबर है आँखे मैंने बंद कर रखिए मेरे लिए सभी समान है वही बात या लाग होती है लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि कानून की नजर में सब समा क्या सभी को एक आँख से देखना क्या सभी को एक आँख से देखा जा सकता है नहीं देखा जा सकता है माबाप भी अपने चार पुत्रों में हो सकता है किसी पुत्तर से जाता मालो किसी कई बार ऐसा होता है कि एक बच्छा थोड़ा सा मंद गुद्धी है या फिर अपंध है तो मावाब जो हुआ उस बच्चे पे ज़्यादा ध्यान देंगे क्यों? क्योंकि सभी को समान तो नहीं रखा जा सकता तो क्या हमारे कानूर में भी ऐसा है सब को समान मज़रों से नहीं देखा जा सकता क्यों? क्योंकि सब को समान पर विशेज ध्यान देना शुरू कर देते हैं जैसे कलास में कोई बच्चा कमजोर है गुरुजी बार-बार में जा गे भी इन कहेगा केलिख्यों बेटा, इनियां कर वो क्यों कर रहे हैं ऐसा वो इसलिए कर रहे हैं कि ये बच्चा और बच्चों के बराबर आ जाए तो सम्मान नहीं हो सकता कभी तो यही बात यहां दो चीजें आई है वीदी के समक्स अवधारणा और वीदियों का सम्मान सरक्सर किया है ये जो निती हमने ली है वो है ली है ब्रिटेन से ये नकारा अत्मक है दोबारा समझाओंगा मैं इसको डिटेल भी और ये जो हमने ली है वो ली है हमने अमेरिका से क्योंकि ब्रिटेन कहता है वीदी के समक्स आप सबको समान रख सकते हो अमेरिका कहता है भी नहीं रख सकते है सबको समान कैसे रख देंगे नहीं हो सकता है साथ तो यही चीज़े देखो यहां क्या काम करेगी देखो समझो इस चीज़ को यह आयेस जैसे एक्जामों में इन चीज़ों को पूछा जाता है वीदी के समाख से यह नकारा तुम बता है यानि इसकी मैं इजी लेंग्वेज में लिखूँ तो समान परिस्तिती वालों वेक्टियों हो समान विवार लेकिन यह चीज प्रेक्टिकली कताई समभाव नहीं है यह वेक्टि था पॉल्टिकल में डाइसी उस सिद्धान पराधारी या यह सुनकूछ था वीदियों के समान सरक्षन कानों किसी वेक्टि की मरडर किया गया मानूँ महभारत का एक किस्सा सुनाता हूँ आपको उस किस्से के आधार पे आप अनमान लगा लोगे महभारत का किस्सा है यह किस्से कोई अन्य था नहीं ले उस किस्से के आधार पे आप कह दोगे किसर समान सरक्षन सबको नहीं किया जा सकता मान लोग किसी वेक्टि की हत्या होई उसमें एक बालक सामिल है और एक युवा सामिल है तो जाहिर सी बात है बालक को सजा कम हो practically संबो नहीं कि दोनों को बराबर सजा दी जा सकती महावारत में एक बार किस्सा आता है कि योजना चल रही थी कि किसको बनाया जाए हस्तनापूर का राजा यानि कुछ लोग तो योधिष्टि के पक्स में थे और कुछ लोग जो है वो दुरियोधन के पक्स में थे ये चर्चाएं चल रही थी इतने में एक केस आ गया यानि उस समय चारी जातियां हुआ करती थी ब्रामण, सत्रिये, वेशे और सुत्र चार जातियां हुआ करती थी उस समय तो उस केस के अंदर आया आते ही सभी गुरूजन, बेठेते बोले काम करते हैं चारू वेक्ती सामिल है लेकिन चारू है अलग-अलग जाती की यानि एक उनमें ब्रामण है, एक सत्रिये है एक वेशे है, एक सुत्र है तो फैसला करो दुलियोदर ने जुना दिया फैसला वो ले आए, एक वेक्ती नमारे बात आई युधिस्ट्री की आप सुनाई है फैसला युधिस्ट्री ने उनको तीनों को अलग-लग फैसला सुनाया युधिस्ट्री ने कहा चैसे मुझे नहीं आत कि उस माबारती उसने कितनी सजा लेकिन मैं प्रे बता रहा युदिश्ट ने कहा कि एक सत्रिये को जो सजा है को 20 साल की होनी चीए वेश्ये को 15 होनी चीए और सुद्र को 10 साल की होनी चीए और ब्राहमन पर मैं फैसला नहीं कर सकता गुर्जन करेंगे तो बोल भी ऐसे अलग-अलग क्यों तो अलग-अलग का कारण ये है कि शत्रियों का काम है लोगों को बचाना अगर यही मारने लगे तो बचाएगा कोर जैसे एक सामाने वैक्ती मर्डर करे एक पुलिस वाला करे तो पुलिस वाले को ज़ादा सजा दी जाती क्यूंकि उनका काम बचाना है मारने का नहीं है वेसे भी थोड़ा समिजदार होता, इसने किया तो इसको भी सजा मिली जी, ये अनपढ है, इसी ज़्यादा knowledge नहीं है, इसे नहीं पता कि इसने क्या गलंद काम किया है, इसलिए इसको थोड़ी सजार कम होनी जी, यानि कानून के समख सब को बराबर नहीं रखा जा क्ता, प् अनुछेद कितना चत्रा है? चौदा ये वरग विभेद को निशेद करता है किन्तु वरगी करण की फिर भी अनुमती देता है वरग विभेद तो निशेद करता है लेकिन कुछ सर्तों में वरगी करण की जैसे वरगी करण मतलब आप कई बार हम राज्ये के लिए पक्स पात कर सकते हैं जैसे इस राज्ये वालों को हम थोड़ी सी छूट दे देते हैं कई बार नहीं होता है नोकरियों में भी होता है या फिर हम जैसे किसी छेतर विशेष को छूट दे देते हैं जैसे हमारे पुलिस में भी होता है पुलिस की नोकरी में जो दक्स नहीं राजस्तान के कुछ शेतर विशेस है वहां के हम छूप दे देते तो ये वरग भी भेद मिशेद लेकिन वर्गेकरण की जरूर देता है प्रसास नदिकारी एतियासी का आधार पर परगेंगर शिक्षा के आधार पर पर कर्दी के आधार पर इन चीजों के आधार पर जरूर ये अनमती देता है गुर जी के बोले थे मारतों की समझ़ों करें यानि सबसे पहले बात चल रही है सम्मानता की क्या रास्टपती कोई उतनी सजा दी जा सकती है मालो रास्टपती है उसको सजा मिली किसी बात ले दस साल की तो रास्टपती के पास तो पावर है मुद कर लेगा अपनी किदी की कम जबकि यहां बात यह कह रहा है हमारे सुईदान की सुईधान में सारे बराबर है यही तो है चुदान अबर अनुछेद सुईधान की नजरों में सब बराबर है तो फिर हमारे सुईधान निर्मातों ने दिमाग लगाया बोल भी ऐसा प्रेक्टिकली तो संब़ ही नहीं कि रास्टपती पास तो पावर है कि कानून की नजर में सब बराबर हो यानि हमें समानता लानी है सबसे पहले हम कानून की नजरों में समानता लाएगे चलो सरागे चलो कुछ समझ में आया है थोड़ा थोड़ा पले पड़े है चलो पड़े है अनुछेद पंदरा चौदा का ही थोड़ा विश्तरित रूप है अनुछेद पंद्रा अनुछेद पंद्रा कुछ सब्दों का परियोग कर रहा है समझो इन सब्दों माँ आपके कमेंड नहीं पटा अनरेज लिए सके नबर बताओ कुछ उतना है प्रोब्लम है मनुख ले अनुछेद पंद्रा कुछ सब्द लिखता है क्या धर्म मूलवंस जाती लिंग जनमस्तान इन चीजों के आधार पर आप विभेद नहीं कर सकते इसके फिर आगे उखंड है पांच उखंड समझो इस चीज को सबसे पहले समानता का दिकार है समानता हम सबसे पहले चवद आया यानि कानून के समक्स आपको समानता है पंद्रा उसका थोड़ा विश्तरित रूप है यानि आपके साथ दुर्विभार नहीं हो सकता किस के आधार पे धर्म के आधार पे ये नहीं हो सकता कि तुम मुसल्मान हो इसलिए तुम्हारे साथ बेदबाव किया जाएगा तुम सी खोद बेदबाव किया जाएगा नहीं आपके साथ धरम के अधार पे कभी कानून में विवेद नहीं किया जा सिता मूल वस यह कह दे कि अच्छा तू तो तेमूर गए वस हो है अच्छा तेमूर गए वस हो तेमूर मारे रहा थे लूट पार्ट मचाई ना भाई नहीं आप किसी मूल मस के आधार पे किसी के साथ नहीं कर सकते जाती का अजका अपने अजय सोता ने उंची जाती नीची जाती हो पहले वहां करती थी कानून की नजरों में ये चीज़े नहीं है उंची नीची तो आप यह नहीं कह सकते लिख दो कि फलानती जाती का में किसी कही भी लिखा देखा है मांगोन जी को न देख और क्यों क CTE कि आप जाती की आधार पे किसी जैक अभी सिर्फ नाम लिखेंगे मैंने धर्म गुर्स जाती लिंक, जनम स्थान आका दे, अच्छा तुँग Cindy, तेरो जनम पहली, पाखिस्तान मोड़े, अब तुभारत माँ आगे करें, तेरसा करें में दूरविवार कराएं ना, पाखिस्तान है पहले भाए, या फिर तेरो जनम तो अच्छ, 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 आप इन चीजों के आधार पर किसी के साथ भी विभेद नहीं कर सकते अब इसके पांच उपखंड है उनको समझो तो ये चीज थोड़ी समझ में आएगी देखो आओ लिजे यानि अनुछेद पंदरा के पांच उपखंड है उपखंड एक और उपखंड दो ये मुलादिकार है उपखंड तीन उपखंड चार और पांच ये राज्ये की सक्ति के बारे में एक चीज ध्यान रहे अनुछेद पंदरा जो है वो केवल और केवल नागरी को के लिए है बाहर से आने वाले के लिए नहीं है समझो इस चीज को जैसे पंदरा एक पंदरा एक क्या कहता है केवल धरम मूलवस जाती लिंग जनमस्तान के अधार पर नागरी को के साथ विभेद करने से राज्ये रोपता है पंदरा पंदरा को फिर उसने दुबारा उसकी व्याख्या की है पंदरा के अंदर अब देखो ये सिर्फ और सिर्फ हमारे बांतियों के लिए है एक चीज ध्यान लगना बासा और निवास्तान के अधार पर विभेद किया जा सकता निवास्तान के अधार पर आज भी जैसे नोकरियों के अंदर नहीं होता क्या जैसे डारक जोन में जो आते हैं उनको हम छूट देते हैं यह चीज तो देखियोगी कि उस साइड से इस छेतर विशेश ते हैं और मुग उस छेतर विशेश को उठाने के लिए कानून में अगर विभेव किया गया है कानून की नजर में सब बराबर है लेकिन अगर कोई नीचे है तो कानून उसके साथ विभेव कर रहा है बराबर लाने के लिए नीचे वाले को सम्माल लाने के लिए कर रहा है ना कि किसी परकार का कानून के उसके उपर हाथ है नहीं कोई पिछड़ा हुआ है उसको बराबर लाने के लिए कानून कोशिज कर रहा है यही बात यहां कहीं गई है कि मूल लेकिन उसके अदार पे कर सकते है भासा निवास के अदार पे किया जा सकता है 15-1 का पिर विष्तरित वीवरन 15-2 के अंदर है यह यही बात बोलता है कि धरम, मूल, लिंग, जनमस्तान के आदार कहीं भी परवेश वर्जित आप नहीं कर सकते, अब भी इंगो मतलब हो को नहीं, जहां लिंग दियो के लेडीज टोईलेट, ठेक है जो लिंग के आदार पर आप विवेद करें, वेभी इंगमा मुसाना, ना मुनाना कई जगे करियो जासे, जिया आके जियो के टाबर जामें, संतान होई ये, तो महिला में छुटी मिले, तीन मिना, चार मिना, छे मिना, सरकार में करा रखे, ठेक है देओ अच्या बाप तो बेभी बने, मानी छुटी दियो, अरे मुना धोसक है, कुछ स्थीपि में होता ऐसा, आज तक सुनाओगा, पतनी केस करती है, कि पती परेशान करता है, परेशान तो विचारा पती भी रहे, छुनेों कोई पतियां खातर कोई विशेस आयोग, महिला कल्यान बना है, पुर्ष कल्यान आयोग बनाए क्या कही, तो कुछ स्थीती में ऐसा हो सकता है बस इसको सीरियस नहीं जब आप पढ़ाते हो, जब में खाना के कहो, सद्री माला मंदिर में, अरे वो पुर्णानी चीजी है, इस से किसी को मानचर आपके वार्ट से किया था, लेकिन आपने रिप्लाइ नहीं दिया, जब तक सपलता नहीं मिलती, पढ़ाते हो खाना पीन दुनियादारी सब भूल जाती हो, कलियों में पश्ची मेरे प्यारे, वाजी कर तो, अनिस्ता दाक्तर तो अच्छी बढ़ाई करिये वाई, ओ, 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 चलो ठीक है, कोई बात नहीं, बढ़ाई करिये, बढ़ी आगे, आप, पढ़ाई कर कोई बात नहीं, चलो आगे किसी ओटल में देखा है कि आपका परवेश बरजीत है, नहीं मुना, इस परकार का, किसी परकार का दिमेद नहीं किया जा सकता, चलो ठीक है, गुर जी, मार्की की पल्ले पड़ाई, बाकी जाता कोई बढ़ाई, कोई बात, पंदरा पीन में स्त्रियों को कुछ विशेस है विशेस परावदान है, जैसे महिला कल्यान, आयो बाल कल्यान, कर सकते हैं कुछ स्तितियों में बराबर लाने के लिए ना की पिछना नहीं, क्योंकि महिलाई जो है सुरुवार्च से पिछली हुई रही, सिंदु घाटी और वेतिक सब्डेताओं में महिलाओं का भोत अच तो स्तियान पर सुती आवकास मिलें, तो आन आ के दियों कि मैं भी बाबनियों मन नहीं छाए मिनाई चुटी चीए वैची और पंद्रा चार्शिक्षन सस्ताओं से समन दीते कई बार किया जा सकता है, विबेद मैडम ने राम राम गोल लियो मेरत रखों अगे चलो अनुचेद चुदा बेटा आ है कानुन की नजरां से बराबर है, अनुचेद चुटा आफो थीक है, detalji है चलो आगे चल के अनुचेद सोडा लोक नीयोजन लोक नीयोजन के अउसर में समानता गुर्जी समझा इन अपवाद भी है सोडा गा सोडा 3, 4, 5 अपवाद है लोक नीयोजन को मतलब है टाबरो नोकरी सरकार की नजर में कानून की नजर में नोकरी में किंग शागई कोई भेदबाव और नियम बन रहा है क्या क्या आप कोगे सर आरक्षन तो बेटा आरक्षन जो को क्या खाते रहे आरक्षन है किसी चीज को ब्राबर लाने के लिए कोई वरग पिछड़ा वाँ है उस पिछड़े वरग पे हम सानुगुती करते हैं और उसको हम बराबर लेक्या आते हैं तो बाकी बराबर आ गया बराबर नाने के लिए किया गया क्या लोक नियोजन के आउसरों में सम्मानता यानि नोकरी में क्या नोकरी में सम्मानता यानि इसको देशी बास, हम जगर में भोलो नहीं, अब देखो, कुछ योग्यता ही रखे जा सकती है, जैसे कई बार हम विशेस कर देते हैं, जैसे हमारी भारती है, फोज में भी नेपाली है, गोर्खा रेजीमेंट है, जैसे कि नोगरी में सब बराव लेकिन, उनको हम विशेस द आपको पता है, फिर भी हमारी भारती है, फोजी है वो, क्यों है, क्योंकि उनमें हमने थोड़ी सी उनको लाड़े के लिए, अब नियम तो ये फोज का कि वी शाड़ी पांस होनों चीए, लेकिन शाड़ी पांस बंग कोई नी कोई, तो बैकि जारा केक रहे, तो बान आप पांवी फोज में भुष्टी कराना, तो बान आपा थोड़ी छूट लियाना है, तो बात ये बान रोकरी लगाना खातर दिये वाएक तरीकों, बान बराबर लियाना खातर है चीजी जरूरी हो जाती है, यानि कुछ जो है वो योग्यता रखी जा सकती है, अब देखो, अ आधार पर है, ना कि आरक्सन धर्म के आधार पर है, मैं हिंदू मन कोई आरक्सन को देख, लेकिन मेरी जाती चारण है, चारणों को आरक्सन हो गया, कि OBC में आते हैं, समझे क्या बात को, यानि कोई मुसल्मान है, मुसल्मान को आरक्सन नहीं, मुसल्मानों में जैसे पठान होते होंगे जो भी है तो उनको आरक्षन है ना कि धर्म के मामले में किसी को आरक्षन आरक्षन जाती पर आधारीत है धर्म पर आधारीत है नहीं है नमर दो बात किसरी तो यह नहीं लिंग के आधार पर भी आरक्षन है जैसे जनरल है जनरल में भी क्या महिलाओं को व लिंग के अधार पर आधार पर इस तוכ विशेश शूट बगए रहें वो भी आधार पर भी आहारन हो सकता है नमर तीन बात स्थान के भी आधार पर भी आधार पर हो सकता है जैसे अपने प्विशेशनी technical मोई शुट नहीं है जा must खर दोगुजी बंद विशेश चूठ थै तो बो भी उसके सम्झया बाद है? यानि आरक्सन तीन आधार पे मिला हुआ है धरम की आधार पर आरक्सन नहीं है आरक्सन है जाती आधारी ठीक है घुझी आरक्सन लिंग पर आधारीत है स्तरियों को विशेश चूट हो सकती है स्तान पर आधारीत है जैसे हम कहए दें कि पाड़ी चेतरों को चूट देंगे हम इस नोकरी में या फिर कहए देंगे कि यह पिछला माच चेतर है कि जैसे दक्सिन रास्तान में कुछ शेकर पिछले हुई है तो हम उनको आगे उठाने के लिए ऐसा कर सकते हैं समझ गया अगे बात नहीं अब मैं थारा दो मीट कमेंट पढ़ लिए फिर माँगे चाप हुआ मेरे प्यारे शुहाँजी, डिसलेट करने वालों को नरक में भी जह लिए ऑदिसलायक, लाइक के बड़े हमा इन चीज़ों से उपर उठो शें लाइक डिसलायक आपकी मिंदा इन जीसों से थोड़ा सा उपर उठोуй उपर उठने के लिए जरूर है मैं तो खुद ही कुण देखू लाइक किता है एक डिसलाइक किता है है अधर्जी मन्ना आपकी ऐससी जीडियों पुराणा वाला बैस ले रखा है उसमें आपकी ज्योगराफी प्लास नहीं आ रही है ज्योगराफी में पड़ाओं कोई मुनाओं कटंग मटगेश आगे चलाओं कलास में दिखा में रियल में को नहीं है कलास के अपनी एक अलग लाइफ होती है रियल्टी लाइफ एक अलग लाइफ होती है कुछ चीजे लोगों को नहीं पता होता है लोगों को उतना ही पता होता है जितना हम बताते हैं सल्कत ये नी पतासा सजी सुधा हां, वारा हां, किता टाप्डर है लोगान नो इकोल परो, इसजी जान जुकह अगु कुरो देगा अंधरूनी बाता हो देगा, उपरनी बाता हो पता हो जिए अंधरूनी बाता हो ग्यान देगा। तो ना तो वया कदी अनिमोन पर गई डा ना कई खिलम डेक्षन गई डा ना अगटी गूमन गई डा साची बाद रठाट पर वागत चलो लाई दिखोंगे मतलब आरक्षन को नाम लेँ लेता हैं चाल हो जियागा दो पक्स भन जियागा अरे बेटीगा बापो जनरल ने भी आरकषन हो जो तो अब क्या मी लड़ना आग रहे हो सबको हो गई आरकषन समप्थि हो गया एक तरीके से भी सबको मिला हुआ है आर्थी कादार पे मिल गया अब क्यों लड़ एनल आयो क्योंकि यारक्समो जिक्र चालता है यह तो विपक्सम हो ज़या मिलेड़ वेपक्सम है नहीं मिलेड़ विपक्सम है इड़ी कानी है तो ना करे करें यहां कोज जो लाज़ चलो नम्मर 17 अनुछेद नम्मर 17 कियोंकि ये बनाना बड़ा जरूरी था, इस अनुछेद में है ऐश प्रस्यता का अंत। तावरो ओ अनुछेद स्वं ज़्यादा बर्भूशी जींदे। अनुछेद 17 सबसे ज़्यादा बार पुछाजा पार। सबसे इंपोर्टेंट आयां चेत सत्रा रटलेई वा दिरादने ऐस प्रसेता कांत चुआ चूत कांत पहली लोग चुआ चूत करया करता है और भाई जी पुराणी बातां जे मैं थाना बता दियू नहीं तो थेक कोग आकर इत्तो कुर जी यानि अलग-अलग बनेडी कुछ लोग तो जकात्हारा नाम कॉन सब्सक्राइब मिथुन ये फिलम है कुन सी है मलब चांडाल बिन इजाज़त होती दिन में बारा बजी आने है का बारा बजी गयालावा अगर आगयो नहीं मार्केट गए अंदर तो भाई जी भी इंकी प्रशाया पड़ आगयो नहीं तो कि गाउं के लोगों घर के अंदर नहीं आने देती थी बाराई बेठो पाणी भी बड़ सान गुप पुरू एकुशे को इत्तु पुरू पिलाता इत्ती कोनी है और ज्यादा देखो मलब डोक्टरी मामले में भी होता था इसा कोई बीमार हो गयो विचारों तो भी चुप करें गो का भाई मुनिया रात किताब जीसोयो के खायो इतनी चुप छुप थी कोई चेक करान आयो अचूत है तो बिन बारे बिठातार बिन जेवडी बांता और जेवडी देख खे कहता हो अच्छा रात बाजरी रोटी खाई हद हो है यार बांदरा बनाने गी इतना चु कोड़ रोग है और बो कह देओ मैं कोड़ रोग देखे दूर गयो अरे तो हो सकता है आज कोरोना के समय कोई कह देगी यह चूरियों को निया इस परिश्यता के उपर अपराद अधिनियम बना था गुनिस सो पिच्पन जिसमें पांसोर पिया जुर्माना था है माका कारावास इस तरीके का प्राजान था तो इसको रट लेला एस प्रिश्यता कान अनुछेद 17 अब हैं अनुछेद 18 च्यार ही बताऊंगा आज आज च्यार यहां तू निसो चिंतर अरे बाद बड़िया बात है देखो आपको च्यार प 15, 16, 17, 17 सह समानों कानुनी नजर में आई बताईए दुबारा रिपीट मारों का फिर दुबारा वापस आउंका कानुनी नजर में सह समानों लेकिन इंगी थोड़ी विश्तरीत व्याख्या पंद्रा में कि जाती मूद दरम आदार पी नहीं किया जा सकता तरम मोकरी में भी थार सक कोई बेदवाओ को उनका फिर 17 सतरा में एस्प्रेशे ताकान और 18 नुछेद भी बनानेगे के नोपता आगी देको के नोपता आगी 18 नुछेद यह कहता है ये ए है ये उ है या यह उ यान यह उपाद्यों का अंत करता है उपादियों का अंत करता है उपादियां गौनते बोले फ्लांड राज राजेश्वर राजा धिराज की उपादी उपादे होती है राय बहादुर की उपादी केसरे हिंद की उपादी पहली उपादियां मिल्या करती है लेकिन उपादिया आदी मी लगा उपादियों का ये एक तरीके से एक तरीके का निर्दे सात्मक है ना की आदे सात्मक है कोई उलंगन के लिए कोई दर ने लेकिन उपादियों में एक चीज और दिये कि अगर आप कोई विदेश से उपादी ले रहे हैं तो आपको अनमती लेनी पड़े हैं मानले पाकिस्ताणा रमन कहा दिया तुमांरे काट वो त्राज या तने एग मानले काट वो एक उपाधी जाँ तो वा उपाधी मन लेनों पड़े मैं रास्त पुछऊंगा तो वा उपाधी लेने से पहले आपको पूछना पड़ेगा अब बात आती है कि गुर जी में तो कई जगा देखा बैं या लगावे किताब गुपुरी में देखा डोक्तर बिंगी किताब प्रोफेसर फ्लान सिंग जीगी हमने तुम्हारे फ्यूज कंडेक्टर निकाल ली है ओ डायलोग ने सुनता जटक आनंद गोलिया तो हमने तुम्हारे फ्यूज कंडेक्टर निकाल ली है अब सिर्फ धुआ बचा है ब्रिगेडियर सुर्यदेव सिंग मेजर कुल्दीप सिंग भाई जी फोकटर कोन मिले डी है मैंनत करे डी है एज्यूकेशन में पड़ पढ़ गे पीयज डी फेडियर दोक्टर बने तो लगाओं आगाओं लगाओं लगानद आतरीक करीए भिर o haid education में लगा सकते हूं rank की लगा सकते हूं लेकिन मान लो कल को भारततन मिल जाए जया मानने मन मिल जा दो मैं लगा कूँ भारत रतन सुवासार्ण यह सम्मान है उपादी नहीं है इसीज का ध्यान रचना यह उपादिया नहीं है भारत रतन यह एक सम्मान दिया गया है बारतगोर रतन है भाई साव इसने बहुत अच्छा काम किया ये पदम सरी है ये पदम विबूसन है ये सम्मान है वक्स ये उपादी नहीं है अगर फिर भी किसी को मिल जाए तो भो अपने नाम के आगे इन सब्दों को नहीं लगा सकता यानि ये उपादियों का क्या लेकिन अगर आपकी एज्यूकेसर में आपने कोई उपादी करनी है जिया कई बार को लिए बीएड राजकुमार पुछकावाला क्योंकि इसे नाम लगाना पड़ा क्योंकि इसके ये समझ में नहीं आए कि पहले कठिन सवाल हल करने है तब इसमें दुकान खळी उसमें लिखा कि बीएड पुछके वाला बीएड राजकुमार पुछके वाला तो यानि एज्यूकेसर की आप लगा सकते हो प्रोफेसर हो और हो जो भी हो बारतरतन नहीं लगा सकते हैं बारतरतन उपाती है यह इवाथ बारतरतन सम्मान है पदम सरी एक सम्मान है उपाती नहीं है लेकिन आप अगर कल को बन जाओ मेजर तो लगा सकते हो मेजर फ्रांड सिंग ब्रिगेडियर सुर्यदेव सिंग हाँ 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 सिक्ष्या और शेना की उपादिया आप लगा सकते हो तो टाबरूं पधम शरी सब मान उपादि को नी मान जाए गरो थे तो थोड़ा विस्तिरी ज्यादा हो गया 40 मिट लग गई इनको थोड़ा से दुबारा देख लेना मैंने थोड़ा ज्यादा लंबा खीच दिया इसको वैसे आज मैंने एक्स्ट्रा बाते नहीं कि आप दोस नहीं दे सकते हैं मुझे स्वेतंतरता का अधिकार आपको कई परकार की सवतंतरताएं हैं जिनका आप बेखी कर मजे से आनंद ले सकते हूँ आपको ये स्विधाएं हमारे स्विधान के अंदर आपको दी गई है जो 19 से लेके 22 तक है आपको कुछ सवतंतरताएं दी गई है आपको मतलब हमें भी द परतिये को दी गई है ये अनुचेद 19, 20, 21, 22 इन 4 अनुचेदों को हम भोत ही deeply पढ़ेंगे यानि अच्छा देन करेंगे आपने नहीं पढ़ा उससे भी extra बाते पढ़ेंगे हां तो चलो फिर करते हैं ओप लाइन कोचिंग करनी है आपसे बेटा अभी ओप लाइन अमने बं साथी वो सारी कोरोना की बज़े से बंद हो गई छोकी संस्ताइं चल रही है लेकिन बड़ी संस्ताइं बंद हो चुकी है जहां तक मुझे knowledge है चलो शुरू करते हैं सबसे पहला है 19, 1 देखते जाईएगा इसमें हमें 6 परकार की 17 तरताएं दी गई है इनका एक एक का हम व विस्त्रित वीवरन करेंगे भूब सारी नई बाते मीं सीखो गया आप इसमें सर पहले पढ़ाओ कि लिखो पहले पढ़ाओ पढ़ाओ यहां है हालो ओए चाहिलाओ रहे अरे परवीने पुप लगा उपर जाओ नहीं हां सर आपकी याद आती है जून जुनु के सुर्टगे तसीम से राम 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 भाई राम राम सर जी एरपोर्स को एकजाम पोस्ट पॉंड हो जो आच्या हो सकता है कोरोना जी बज़े से हो गया होगा कोई बात देखो आपको सौतंतरताई पहले लिखता हूँ फिर उनका विश्तरित विवरण करेंगे एक दो टीन च्यार पांच फड़ोग पर ले लेता हूँ पांच और छे कंटिन्यू है इंची जोंगो फिर हम उसका विश्तरित विवरण देखेंगे देखो नमर एक आपको एक सौतंतरता देखो यह कोण सी बखबख करने है यानि वाक वे अभीवक्ति की सौतंतरता अभीवक्ति सौतंतरता यानि आप कुछ भी बोल सकते हो यह आपको सौतंतरता है सबसे पहले सौतंतरता यह यह बच्छा भी सबसे पहले आके कुछना खुछ तो बोलेग बोलने में क्या क्या आता है वो चीजें तुम बाद में देखो पहले मैं ये करम से याद करवाद हो जब मैं कुछ भी बोलू मा मान लो कि मैं बखना शुरू करती और बड़िया तरीकों आचो बोलना आएगी बड़िया बड़िया बाता जो अच्छा बोलेगा उसके बिखेंगे अब मैं अगर अच्छा बोलने लग जाओं तो लोग दिरे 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 लोग एकटा बड़ा शुरू हो जाएगे तो एकटा होते ही एक सभा बन गई यानि सबसे पहले आपको बोलने की शवतनथा है उसके बाद में, यानि जब आप बोलोगे तो फिर थोड़ा बहुत आप सांती पुन सब्त लगा दो सांती पुन यानि सम्मिलियन सभा लिख दो हम बोलेगे लोग इकटा हूगे लोग इखटा होंगे तो एक सभाव नेगी सबसे पहले मैं बोलूँगा बोलूँगा तो सभाव नेगी अब सभाव नेगे लोग आयार मेरे विचारा हो या परभावीत परभावीत या सभा कहा हो रही थी सभा वही हो रही थी यानि संग्टन एक ग्रुप बना लिया, जिया संग्टन बहुत सही जिया, करणी से ना है, जाट से ना है, और भीम से ना है, यानि एक संग्टन नी तो है, तो बिया संग्टन है, यानि सभा करी, सभा में लोग एकता व्याज बुले थे भी एक संग्टन बनाओ, यानि तीस रहन कियोगी संगठन या सभा बोले अबी गुरुजी थे तो अठैक्ठा राजस्तान में ओ संगठन आपने राजस्तान में ऊस्ग्थन आपने ऊर辉या तो इसPal्तन आपक गए ऊपक गया पर दूसरे राज्या यानि सबसे पहले बोलेंगेी बोलेंगे तो लोग इखटा होगे, सभा होगी, सभा में लोग बोले कि भी आप एक संग्ठन बना लो, फिर चार नमर में आया चारों और घुमना, यानि हम और जगे जाएंगे, यानि चार नमर के अंदर आएगा भारत की किसी राज्ये में अबाद घुमना, यानि घुमनों ही निग दियों ऐस बढ़ते गया कि थानव राज्ये पसंद आगे, थे को गुर जी, महाराष्ट गोवा तो गोच्यांतार ते जाठा बीच पर आगे तो आज मांगन दो जे, तो मैं तो गोवा ही बस हुआ, बसके बसके थानपसंद आगे हो, तो कहीं भी बसने का अधिकार है, मैं देखो, प अंगरे चांद देखे, आदा कपड़ा रागे काम थोड़ी चाला हो, काम तो काम करें चाला हो, थे बठे व्यापार भी कर्सको, यानि इसके अंदर है आप किसी परकार के आजी वीकाया व्यापार के कारोबार की साउधा तो गुर्जी कौन समझ माइए औरों बोला हो, ए दूसरी सभा या संग्धन, सभा करनेगे, सांती कौन सभा, इसका विष्णित वीवना भी नहीं किया, सभा में लोग परभावित हुए तो एक संग्धन बना, तीसरे में क्या हो गया, संग्धन, संग्धन बन ये बोले, आप और राज्या मोर बना होगा संग्धन, तो हम चारोग गूमने के लिए चले, ये चार नमर सोपन करता है, गूमे तो कुछ लोगों को गोवा पसंद आ गया, वो वहीं बस गई, तो बसने की संग्धन, लेकिन बस गई, फिर कमाने के लिए कुछ व्यापार करना पड़ेगा, आपकी मर्दी आपको ही व्यापार करते है, बताओ क्या समझने है, क्या समझने है पहले दिये परोग, है, अब इसका विश्तरित वीवरण, इतनी तो सब नहीं पड़ रखी है, सभी ने जान रखा है, अब हम इसका विश्तरित वीवरण क्या करेंगे, चलो अब हम एक एक बात को हम विश्तरित करते हैं, या आपको इतना ही आद रखना है लेकिन फिर भी जब हम आए है तो फिर थोड़ी चर्चा तो करें सिधे थोड़ी जाएंगे कुछ एक्स्टा एक देखो पूरुए में ये साथ थी लेकिन बाद में हटा दिया गया था संपति वैसे मूल अधिकार में भी अठाय गया यहां से भी अठ ये संपतिक आदिकार तो पहले ये वैसे साथ सवतंतर ताहिए थी फिर संपतिकार अठाय गाया चोमारिसो सीविदान सवतंर बुनी सो इठांतर द्वारा यानि, लोग क्या है, कि संपत्ति का आपका अधिकार कर लिया, जैसे आपकी खेत है, आपने का, हैं मिरा अधिकार है, मैं जमीन रख सकता हूं, इल्कुल रख सकते हूं, लेकिन, आपकी जमीन के नीचे सोना निकल जाए थेको, आपके अपने कागजात में देखोगे तो उपरी उपर लिखावाए भूमी अधिगन करता तसील दार अब क्या पुराने समय में लोगों के अलग साइकलोजी होती थी लोगों को पता नहीं होता था अब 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 हम एक एक का जीकर करेंगे डिटेल से करेंगे देखिए हम मैं आगे चलता हूँ समझते जाईए इसको समझना है और एक चीज़ार रखना ये सारी सवतनतरता है सिर्भारतिये नागरिकों को है पाकिस्ताना रागे या गोन कैसका वेया के थारे संग तर्वनाओना है सिर्भारतियों को है सबसे पहले बात करते हैं उन्नीस एक नमर कोण सी बोलने के सवतनतरता यानि विचारों वाले विचारों द्रश्टी कोण वेक्त करना वेक्त करना कोई भी विचार वेक्त करना जैसे मैं कांग्रेस के बारे में कोई विचार वेक्त करो BJP के बारे में कोई विचार वेक्ट को मेरी अभ्यवक्ती है अब मैं अगर बोलूँगा तो बताओ कहां बोलूँगा मेरे पास साधन क्या है बाई साब ये बताईए आप कहोगे सार आपके पास YouTube एक साधन है बिल्कुल है अकबार एक साधन है Print Media यानि इसके अंदर क्या क्या आएगा विचारों को वेक्ट करने वाले जितने भी साधन है वो साधन सारे के सारे इसमें आएगे जैसे प्रेश की सवतनतरता इसी में आते हैं जो जचे वो बोलते हैं ना क्योंकि प्रेश को सवतनतर आए राष्ट ये धवज फैराना भी इसी में आएगा RTI मैं किसी के बारे में जान भी तो सकता हूँ प्रेस की सोतन दरता है जानने की RTI जो है ना किसी के बारे में भी कुछ भी जानने की जो सोतन दरता है वो भी किस में आती है वो RTI भी इसी में आती है वारी जेक भासंग जानने का अधिकाम मत आता अब जियां मान लो हमारे यहां से कोई नया MLA आई कही से बलड़ सकता है मान लो कोई MP का आके MP के कोई MLA कोई यहां टिकेट मी दियाई BJP की मान लो मैं उसकी बारे जानता है तो मेरा अधिकार है कि मैं जान सकता हूँ भाई साब बताए कि इसके उपर कोई केस तो नहीं कोई अपरादिक मामला तो नहीं है यह कोन है हमें जानने का यह अधिकार है तो वो अधिकार भी इसमें आएगा वो भी उम्मिद्वार अपरादिक है कि नहीं है तो सूचना सामाचार पत्तर जानने के अधिकार वो सारे के सारे इसी में आएगे विदेश जानारो भी इंगमाई या जैविया आगे भी आएगा लेकिन इसमें भी आएगा विदेश जानने का लाइव टेलिकास दिखावा नहीं देखिए लाइव टेलिकास आपस में चल रही है धक्का मुखी ये लाइव टेलिकास जो है नो वो भी इसी में आ जाता है अच्छा गुर्जी हाँ लाइव तेलीकार अब एक चीज नोट लगा कि ध्यान रखना हरताल हरताल वे बंद का जो अधिकार है वो एक मूल अधिकार हरताल का आवान करना देश को बंद करना कोई परकार का मूल अधिकार नहीं है ऐसा बिधानिक है ये तभी तो कोई special नहीं करेगा तभी देखना पिछे हमारा बार्थ कई बार बंद हुआ इतने बड़े ताड़े से लेकिन किसी ने घुसान है कि कखल से बार्थ बंद करें कोरोना का ज्यादा कहरी समय मर्ची दर भी ज्यादा हो वही है उस समय मर्ची दर साइद 2 या 3 परशेंट थी अब 10 परशेंट के लम समा रही है आप प्लोट रहेगा यह अथा दोगे वीडियो अप्लोट रहेगा मुणा हम आउ अड़ थी कोई कामगी बात ही पूछले करू है कोई कामगी बात ही उंदी सुंदी उंदी सुंदी बातां कर बोगर गा हा अ एकोनोमी करवा दियो आ पोल्टीकल त पढ़े पहले इत्ती तो रियात पड़े, आगे चलो, आगे चलो, यह लो, उन्नीस दो, यानि यह जो चीजे हैं, इन पे रोग कब लग सकती हैं, बैशिदी सी बात है कि आप बासन दे रहो, इसका मतलब यह नहीं कि आप देश के खिलापी बोलना शुरूँ जो, ना भई, देश की एकता और अख खंडता को किसी परकार का नुकसान नहीं होती, देश की सुरक्षा को किसी यह नहीं कि आप अपनी सूचना ही देना शुरू कर दो, विवे, सोचल मीडिया पे कहे तो, जैसे बार पाकिस्तान यूद चल रहा है, हमारे या मानलोग भोजी आजे मैं, कहनो हो, आस तो भोजी चीज होती है, यानि मानना जो है न, वो नहीं होनी चीए किसी की, और बोलने का मतलब यह नहीं है, आप कोरट के खिलाप बोलना सुरू कर दो, कोरट ने कोई फैसला सुनाया, जैसे हमारे बाबाजी को सजा हुई, तो कुछ लोग लट लेके चले गए थे, नहीं भी, चीज किया, एक ता, अखन ता बगए यह चीजे समझ गया, आप और ओप्सन देखे भी कर दोगे, अब देख आगे चलते हैं, सूचना, सामाचार पत्तरों जानने का अधिकार प्रेश, इसी में आएगी विदेश आना, लाई और बगएर और सारी आगे ति यह सारी चीज अब चलते हैं, आगे दो नमर, क्या बताया था, गुनिस दो, गुनिस दो में बताया था कि सभा एवं सम्मेलन की सवतंतरता, सम्मेलन की सवतंतरता, आप सांति पुरण सभा कर सकते हो, प्यार से एकदम भागवत कथा कर सकते हो, यदा यदा ही धर्मा से, यह आप सांति प मिलन का आप आहवान कर सकते हों ये बात इसमें लिखी गई है सभा जुनुस बढ़े लेकिन वोई नियम यहां लगेगा कि देश की एकता अखंडता को कोई खतरा नहीं होना चीए और ये नहीं है कि आपको कह दिया कि सभा करनी और मैं काल या कह दिया रोड पर खड़े हो ग लोग घित में होनी चीए यह नहीं कि आप लोगों को नुक्सान पहुचाना शुरू करतो कहीं भी बैटके बगबग करना शुरू करतो संतन है ये चीज़े भी नहीं होगी ठीक है हाँ ना थी बाड़न कर्शक है मुना मैं की कोन बोलोग पड़ लियो हाँ मन कोन बेरो आइकोन की है गूगल पर सर्च मार लियो तब ही तो बहुत रहाओ इतने बड़े बड़ो हाँ मैंका गांधी विवाद जो है नो विदेश भूमले से समन्दी था कितनी अच्छी बात जिए इतने बड़े बनो कि तुम्हारा एक डाइलोग भी थे ना जो ट्रेंडिंग में यह हम है यह हमारी जनता है यह हमारा बोल है और तुम्हार नेता नहीं बॉला नहीं था हुट मैं सकति अब देखो आगे कोन सा था? 19-3 जो था ना 19-3 ही तो था तीन में था? एक में तीन, एक में गय गोर जो कोन सा? संग्ठन या संग बनाने का यानि जिया कांगरे से एक संग्ठन है विजेपी एक संग्ठन है और भी आपको बताए जैसे करणी से ना है भी निसे ना है, तीजा से ना है तो ये भी संग्ठन या संग्ठन बनाने का आपको अधिकार है इसके अंदर लेकिन इससे आप भारत की किसी भी परभूता किसको लुक्सान नहीं होना चीए लोग विवस्ता सही बनी रहनी चीए सदाचार हित में होनी चीए ठीक है नेक्स्ट क्या था गुन्नी से एक का नेक्स्ट था कह खह घह और संचरन की सवतंतर संचरन मतलब भूमनेंगी जनता ही तो होना चीए और जन्जाती हित भी होना चीए जन्जाती हितों का सरक्षन यानि भारत में आज बहुत सारी छेतर में यसी जन्जातिया है जो किसी का इंटरफेर नहीं चाहती जैसे अंडवानने को बार दियुक में और बहुत सी यह निया कि आप वहाँ जाके गुमना फिरा करके उनको डिस्टरब करना शुरू कर दो उनके भी लोखित को भी ध्यान में रखा गए कि आप बिना मतलब किसी भी जगय पे कोई जन्जाती रह रहे हैं उनको आप प्रिशान नहीं कर सके जूटी हसी लेकर महतिलों में कस्ती की तलबदार बहुत है इस पार और उस पार जूटी हसी लेकर उदासी तो फिर उदासी की बूद्रिया हो शर एपर टेस्ट क्या हो एपर टेस्ट पैड ही जुजरों के लिए था आपके लिए भी जल्दी में करने के प्लानिंग चल रही है कभी ता साहिरी रहे साहिरी जगी नहीं चाइनाओ आईडी साहिरी है सिद्धी चाउइनाओ आईए आँ साहिरी थार समझ माजिया नि जद आके दियों का आगली साहिरी शुनाओने इत्ता दिन पर कोई साहिरी को शुनाओंगा चाइनाओ सिद्धी आईडी साहिरी है डाइरेक्ट में से आई है वो लूंग सुंग हाँ सो यह नि समझ माजिया नहीं कहा गुर जी मारा बाद चाहिए ना रिशाईरी ने बाद समझ मागी मैं गूगल में पर देख नहीं ओर किया लूंग सुंग पिंग पुई युन हुई अब आजया समझ मैंने इतद आके दिये गूजी आगली सुनो मारा समझ मागी बावड़ा साहिरी साहिल आया हाँ चाला कट तक बता दियो अच्छा घें तक बता दियो ठीक है बता दियो पर बोता एकता सदाचार इनको नुक्सान नहीं होना चीए पर पर निवास अगला है यह हो गया फिर निवास सवतनतता यह भी जनता भी तो रैष्टी को ज्यान भी रखना है जन्जातियां जो है वो उनको भी लुक्सान नहीं होना चीए चलो ठीक है अनके लागे चाइना उसी रप करोना वाइरस थोड़ी है अब देखो इसमें एक नई चीज है उसको थोड़ा सा देख लेते हैं शक्ती सवतलता जो है आजी वी का दिए मान लिया कि आप इच्छा के अनुसार व्योशाइक कर सकते हो लेकिन इस पर भी अमन सकते हैं भाई साथ ऐसा केस हुआ था उंपरकास बनाम यूपी 2004 में एक केस हुआ था कि रिसी केस या मापाले का कोई अंडा बेचने वाला था जो बोला कि मैं व्योशाइक कर सकता हूँ अंडा बेचूँगा ना मुना ना अब जैसे हमारे हिंदू धरम में है हैं कि गाई को हम पवित्र मानते दिया नहीं कि आहीं भी गाई काटना बेचना शुरू कर दो ना न ना न यहां इस पर नियम बन सकते हैं विवसाइच से समझें, हाँ आप कर सकते हो, लेकिन फिर भी इसमें लोग ही तरखना जरूरी है, इसलिए इस पर नियम बन सकता है, चलो खीक है, नेक्स्ट चलें, अब देलो कि तो ब्रमान करिये हैं गुन्नीस में, देखो गुन्नीस में बार तो तीन चाली, लेकिन और कु क्योंको लेदार्मी संपनों कर कब रोग है, आप अपने धरम की वर्ति कर सकते हो, इसमें कहा नुपसान है, हर चीज का अपना एक नियम है, हम लोगों को पता नहीं होता, मैं अपनी जाती पे अभिमान करूं तो कोई गलत नहीं है, मैं अपने हिंदु धरम पे अभिमान क साम अपने हिंदु धरम की पर सलसा करते करते, कब हम दूसरे धरम की निंदा शुरू कर देते हैं, हमें पता ही नहीं जलता इस सीज का, वहां गलत होता है, आप कभी भी देखना, जेन धरम देखना, वो कभी किसी का दूसरे धरम की निंदा नहीं करते हैं, वो अपने धरम की निंदा नहीं करता वो अपने धरम की वर्दी कर रहा है तो कहां गलत है तो आप अपने धरम के लिए कुछ भी कर रहे हैं अपने धरम के लिए वर्दी कर रहे हैं तो यह गलत नहीं है लेकिन गलत कहां शुरू हो जाता है, हम अपने धरम की पर सलसा करते करते, दूसरे धरम की निंदा शुरू कर देते, आप अपने समाज की बढ़ाई करते हो, हर वेक्ति को अपनी जाती के अभिमान होता है, होना भी चीए, लेकिन आम गलती क्या करते हैं, हम अपनी जाती की पर सलसा करते करते किसी दूसरी जाती की निंदा सुरू कर देते रों में पता यह नहीं चलता तो अपने धरम की संथन बनाना अपने धरम की वर्धी के लिए कुछ का ना कहीं गलत नहीं है ना इसे देश को कोई नुपसान होता है चलो ठीक है दोजी आगे चालो देखो अनुचेद 20 नेक्स्ट अनुचेद 20 दोस सिद्धी सिद्धी के सम्मंद में सरक्सा किसी भी अपरादी को तीन प्रकार की सवतंतर नहीं परती दोस सिद्धी का देखो समझो उनसी कुणसी है कर लेका नमर एक कारियोतर वी दियो ठीक है नमर दो दोहरे दंद सरक्सन और नमर तीन आत्म अभी समझो कैसे किसी भी 21 का विस्तार ही है 21 देखो थोड़ सा समझो समझ में आजएगी दोस सिद्धी सरक्सन कोई भी अपराद आपने किया मान लो आपने किसी को किसी की अंगुली टोल भी यहां पकड़ गे कट देशी माल और इस अंगुली के समंध में नियम ये था कि अंगुली टोपने पे तीन दिन की जेर होगी माल लेते हैं मुझे नहीं बता कितनी दिन की माल लेते हैं कि तीन दिन की जेर इसको छोड़ो यह उदान अब आज तलाग पे जो नियम है साथ साल बाद बदल जाईए बदलते रहते जैसे हमार दिल्ली में जो गैंग रहा था बहुत फैमस वा था कुण सा था वो उसके बाद में बलाथकार से समझ दिख बहुत कड़ा नियम बना दिया गया अब मालो बलाथकार का केस किसी के उपर चल रहा था वो नियम आने के बाद ये कड़ा नियम हो गया और वो अब आगे क्या होगा अब जैसे किसी ने आज अंगुली के तूटने के उपर नियम ये है कि दो दिन की जिलने है कल को लेकिन ऐसा मेरे उपर लागो नहीं होगा, क्योंकि मैंने तो अंगली तब तोड़ी है, तब कोड़सा नियम था, मेरे उपर वही नियम लागो होगा, यानि जिस समय आप अपराद कर रहे हो, उस समय जो रूल है, पहले वाड़ा भी नहीं लगा सकते, जैसे पुराने समय मे तो राजा मारा जरू नियम लगावा, नहीं, जो जिस नियम के तोड़ी है, अब मान लो कि अंगली तोड़ने के उपर कोई अपराद नहीं है, मान लो अंगली तोड़ना अपराद नहीं है, दस दिन बाद नियम बन जाए, एक अंगली तोड़ना अपराद है, तो मैंने प्राद के लिए एक ही सजा मिलेगी, दोहरा दंड नहीं है, एक फिलम थी अमिता बच्चन की ना मुझे नियाद बता देना कौन सा फिलम थी, उस फिलम में क्या होता है, अमरिस्पुरी एक ऐसा नाटक करता है, किसी दूसरी वेक्ति को मार के अपने कपड़े पहना के करता ह है कि अमिता बच्चन ने मार दिया और खुद गायब हो जाता है, और उस वेक्ति की मर्तियों के अमरिस्पुरी दिख जाता है, अमरिस्पुरी की मोध की सजा गी, तो अमिता बच्चन उसे कोर्ट के अंदर ही मार देता है, वो लो हम क्या करोगे कि इसकी सजा तुम दिने क्योंकि एक अपराद के लिए आपको एक बारी सजा मिलेगी मालो आपने किसी को थपड मारा जद साबने आपको सजा दे दी अब दे बारा आगया सजा सजा काटी बारा आगया जद साब मिल ले थ्याभी करेशक को सुना-जज़े कहला है ज़ाएं पराद के लिए आपको एक बार सजा मिलेगी नमर दो खुद के विरूद गवाई के लिए स्वेट सा से तयार अलग बात है खुद के विरूद आपको गवाई के लिए तयार नहीं कर सकती पुलिस आरा ठोका भी नहीं करने प्यार करने अरे आपको नहीं परता है क्या ठाने में दी पुलीश के सामने दी हुए ज़ज के सामने नहीं चलेगी बढ़ जा गे थे मुकर भी सको नामन तो ठोका भी नहीं करी मेरी डील सर्विस करी मना गारनों बढ़े हुए तो हाँ स्वेचा से कहते हैं ने इसने आत्मी समर्पन कर दिया उस परादीन वो आत्मी समर्पन अलग चीज होता है या फिर स्वेचा से कहना कि हाँ मैंने ये पराद कि वो एक अलग चीज है तो पुलीश के सामने यानि खुद के विरुद आपको तयार नहीं किया जा सकता चलो थोड़ा दुबारा देखें गया इनको अब देखो एक सेल्वी बनाम करनाटक राज्ये 2010 नियाई मुर्थी केजी बालकसन इसमें ये कहा गया है कि नार्कोटिंग नहीं किया जा सकता पुलीगराफी नहीं किया जा सकता brain printing नहीं किया जा सकता ये भी जैसे अपने नहीं चला था कि कसाब के मामले में किसाब का इसका नार्कोटीम कराओ ये कराओ क्यों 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 कि अपने वैसे नहीं है उसके उरुद हो सकता था लेकि किया नार्कोटीम ये क्या होता है वो सकता है किसी प्रकार का कोई नसा दिया जाता है जिसमें आदमी ने जो किया है वो बता देता है नसे में तो कुछ ही बता सकता है वो नहीं किया जा सकता है हाँ DNA किया जा सकता है कहनी गड़पड़ो यह डियाने टेस्ट करा हुआ DNA इसका उलंगन नहीं है लेकिन नार्कोटिंग बरगेर है वो जो है वो इसका उलंगन है समझी क्या बात को समझिया के बाद में 19 के बाद 20 20 का ही विस्तार है 21 क्या है प्राण डेहिक सवतंतरता सभी मूल्ली का दिकारों में ये सर्वेस रेष्ट माना जाता है प्राण देहिए तरह थे क्ये कमेंट कर जया हो सर जी कोटा रह रहा हूं लोगडाउन के दर से छोड़ना पड़ रहा है सर क्या परुपलिन देखो वैसे पुराणी समय पहले लोगडाउन मा तो उस परकार का नहीं होगा लोगडाउन होगा तो बहुत सारी छुटे दी जाएगी अब वो नहीं कि आपको घर से बारी नहीं निकलते देंगेर आपको सबजी लाने के लिए नहीं देंगेर अथान वो पुडिया बुजगिया बीडी को मंडल है वो इथान सबी मुलिक अधिकारों में सबसे बेंच ये अपने नागरिक और विदेश दोनों के पास है ये नागरिकों के पास भी है विदेश यू की है विदेश जाने वाला इसी में आता है मैनका गांधी से समंधित मामला था इसे 2010 UPPS में पुछा गया था एकांधा का अधिकार इसी में आता है प्राण देही, सवतंतरदा में कौन सा एकांधा का अधिकार समझागे एकांधा अधिकार नमिला ड्गुनिस्चुराण में या नि मैं अगर चाहूं तो मैं हिमाल लेकि उपर जाके तफस्या बुंजबत चोटी के जाके तफस्या कर सकता हूँ कि मुझे एकांत बास सी है, मुझे कोई मतलब नहीं है दुमियादारी से मैं अकेला रहना चाता हूँ तो एकांता भी कर सकते हूँ वो इसी में आती है, प्राण, वेई, सवतंतरता, जियोकोपारजन के अधिकार क्यों? क्योंकि आपके प्राण को तभी बचेंगे ने, जब आप कुछ खाओगे, पीओगे तो वो भी इसी में आती है, दूसरों देखो, शिक्ष्या, ये भी क्योंकि इंसान, इंसान तो तभी बनता है जब शिक्ष्या उसके पास, तो शिक्ष्या पाने का अधिकार वीशी, 21 में आता है, नी सुल्क कानूनी साहिता वीशी में आती है, नी सुल्क कानूनी इसी में आती है, चिकित्षा साहिता इसी में आएगी, कैसे चिकित्षा साहिता, पुरानी फिल्में देखी होगी आपने, पुरानी फिल्मों में क्या होता था, गायल को ले जाते थे, तो डोक्टर साब कहते थे पहले पुलीस को गुलाओ, कहते थे ऐसा, इतने में मरीज मर आता फिर ये नियम बढ़ाएगा ये प्राणदेग सोतंतरता में है कि पुलिस बाद में आती रहेगी पहले घायल का उप्षार डोक्टर कर सकते हैं तो ये भी किस में आता है ये भी सी में आते हैं चिकिछा ववस्ता बगेर है चलो नेक्स्ट छे नमर आसरे का अधिकार वी सी में आता है नीशुल खादे सामगरी खान खातर जिया अपने को देगे खादे सामगरी जैसे कई जगए पिछरा माचेतर है भूपों के लिए सरकार विवस्ता करती है वो चीजें वी सी के अंदर आएगी परदूसन मुक्ट जल औ अधिकार है जैसे परदूसन हो ना तो आप अधिकार में अधिकार है जैसे परदूसन हो ना तो आप अधिकार मांग उठाते है ना अब देखो नमर फोन टेप अभी ये मामला चर्चा मेरा था कि मुखे मंदर जी ने फोन टेप करा लिया अनुछेद 21 के तहत ये उलंगन है आपकी फोन टेप यानि जैसे आप दोस्तों से बात करते हैं अब दोस्तां सागत किया बात करी जि आपको पता हो तो आधुनीक जो मुबाइल है ना नई उन मोबाइलों में पहले पुराणे मोबाइलों में और talk recording का अटमेटिक सिस्टम आता था जो नए मोबाइलों में नहीं आता है आपकी कोई call recording नहीं कर दलता पिर कई बार सार ये call recording वाइरल हो जाती है उसे फिर मीड मेडिया वाले कैसे दिखाते हैं, मीडिया वाले बड़े एक्सपर्ट होते हैं, बोल यह जी वाइरल न्यूज है जो आजकल चल रही है, इस नाम से करके वो दिखाना शुरू कर देते हैं, जब कि यह phone tap करना ना तो सरकार कर सकती है, हाँ वो प्रादिक मामला होता है, तब कि यह जाता है, वो एक अलग चीज होती है, ऐसे हैं नहीं कि बिना मामले में किसी का करना शुरू कर दे, किसी दोस से आब बात करें, वो आपकी recording करना शुरू कर दे, नहीं, यह phone tap भी इस चीज का उलंगन है, महिला, अगर चाहे कि मैं बच्चा पैदा नहीं करूंगी, तो यह भी अनुछेइद 21 का एक अधिकार है, कोई महिला रहता है कि मैं बच्चा पैदा नहीं करूंगी, तो भाइसा आप उसको अधिकार है, वो बच्चे पैदा नहीं कर सकती, अब वो अपने पती से सेक्शल संबंदो के लिए भी मना कर सकती, यह उसको अधिकार है, और व लेको अनुचे दिक्किसकी नहीं बार, जीने का अधिकार भी है इसमी, हमें जीने का अधिकार है, मान लेख थे आ कहें तो टंकी के उपर चट ज़ेओ, का इकजाम आगया शरकाओ, तो बेटा थी तंकी पर तो चट गया, तो थार प्राणा की रक्षिया करना तो फुलिस आर प्रखा जाओ और जद थे नीचा जाओ बैठान पकड़ गे और धारा 309 गे देथार पर केस ठोके यह IPC की धारा 309 क्यूँ कि आत्मत्या एक अपरा थे तो गुर्जी फिर की आत्मत्या करें नहीं अरे तो भाई जद बना आत्मत्या कर ली जद सजा की नविंग लास्ने सजा थोड़ी देजएगी लेकिन आत्मत्या करते हुए अगर पुलिस इसे बचा लेते हैं पटन लेते हैं तो उसे IPC की धारा 309 पुत है तो उस पर और आप दंकी नहीं दे सकते क्योंकि एक अपरादिक है आपको जीने का अधिकार भी देती है और धुमरपान निशेद भी इसी में आएगा IPC के यह 2005 सक ऐसी से जोड़ा था तो इसको ध्यान लखना एक्जाम में यह पुछा जाज चुका है अगर पुलिस कस्टेडी में मर्ग क्यों हो गई पुलिस अभी इसी में है आम जंता के सामने फासी नहीं दी जा सकती है हमारी रूल नहीं है वो भी इसी के अंदर आता है आम जनता के सामने फासी अतकड़ी लगाने के लोग भी इसी में है और बोली बतार ला गे ला अतकड़ी लगाने के लोग य franchise ये 1980 के बाद पुरानी फिलमों में अतकड़ी लगा के लिजाता था लेकिन आप नहीं चलेगा अपनी फिलम में नहीं लगा सकता और गरब गरभावस्ता में लिंग परिक्षण नहीं करवा सकते आपको पता है जैसे अमेरिका है और भी बहुत सार विक्षित कंट्री उनमें तीसरे महिने ही बता देते हैं कि लड़का होगा कि लड़की हो सकता है आपको इस चीज़ पर विश्वास नहीं होगा तो आपके कोई रेलेटिव रहता है तो उनसे पूछे ना जबकि भारत में यह पूर्णत है क्योंकि भारत में इसका दुरूप्यों करने लगए लोग उन देशों में यह विक्सित देश है उनके लड़का लड़की सब समान है वो हमसे भोत एडवांस लोग है तो उनके लिए चीज़े नोर्मल है वो कभी भी गरपा तो डोक्टर तीसरे महिने ही बता देते हैं रिकोर्ट में कि लड़का है कि लड़की है जबकि हमारे यहा और सम्मान के साथ मर्त्युदंड होना की यह भी चीज़े हैं इसके अंदर अंचे दीकिस में बंग करे जा सकते हैं यह बताएंगे और कोई दिल तोड़ दे तो क्या सब्सक्राइब मुना दिल क्या टूटे कर साबता है तो टूटे भी हैगी ए डायलोग फिलमे डायलोग चलो हाँ बहुत सारे देशों में इच्छा मर्त्युदंड का अधिकार है बहुत सारे देशों में बिल्कुल सही आपकी बात चलो आगे चले और देखो टाप रो इकीस में आवा है आप अपने पसंद का दिवा कर सकते हो जीवन साथी को चुन सकते हो यह अनुछेद 21 में 2018 में लागू हुआ था और आइस 2019 में यह पूछा गया था लेकिन हमारी कल्चर में आदमी लव मेरीज सिर्फ एक स्थिति में कर सकता है जब वो आइस बन जाए आइस बनने का एक फाइदा है कि वो लव मेरीज कर सकता है चलो आगे चलते हैं बाकी किसी सिच्वेशन में हम यहां मनने नहीं होगा समाज विरोधी हो जाएगा जबकि आइस बनने के बाद आपकी यह पास यह चोईस है चलो ठीक है नेक्स चलते हैं शिक्ष्या का अधिकार इसी में आएगा यह 86 में स्वीधान संसोदन 2002 के अंदर जोड़ा गया था आनूछे 6 से 14 तक आनूछे जिसे बाद में 2010 में लागू गया बार बार इसी परसंद को पूछा जाता है कई बार पूछ लिया गया इस परसंद को यानि 21 के बोल दो 21 के के तैद के शिक्ष्या का अधिकार च्याश्वे स्वीधान संसोदन 2002 इसको रट्टा लगा लेना वक्त इसे कई बार पूछा जा चुका है इसे बार बार पूछा जा चुका है जिस परकार लूं सुंग पिन पूई यून हुई वो जो साइरी है वो याज नहीं होती उसी परकार यह चीज भी याज नहीं होती संग तंग मंग दिंग मोंग टुई है चलो अब मैं थोड़ा कमेंट देखने हूं फिर लास्ट एक बच्चे बुकरवा दे असाइरी में इनसांग लिखी ये अच्या में इनसांग लिखे डिए मेरा दर मैं उस अधुलों से बगावत नहीं करने वाला तो ही में महवत रहतीरी अच्या गुर्जी चाइने रासांबड़ा हो जोड़ता लाग चलो आगे चलें लास्ट अनुछेद 22 मोबाइल किंग ओवा जाए आले पसी तो याद राखू मों तो अनुछेद 22 हा का 24 गंटाउं ज्याद इसमें दो परकार की इसमें अनुछेद 22 के है परियावन बगेर总 अच्छा परियावन बगेर यह लाइफ से समन्दित एक फिस प्रांड दही के अंदर आता है वे मा valves जीने का अधिकार है अच्छे स्वास्ते का अधिकार है हमारी अ हमारी प्राइवेसी का आधिकार है ये सारे अनुचेद 21 के तहत ही आते हैं ठीक है अब आता थी है अनुचेद 22 अनुचेद 22 जो है किसी वेक्टी को अगर गिरबदार कर दिया तो उससे समंधित है इससे नियम यह है कि गिरबदार की गए वेक्टी को कारण जानने का अधिकार है जथार पुली सारा गाल ले जाते आप ओई क्या मिले जाओ क्या मिले जो बैं थन कहे गा रहा है तुम चाल तो सुर्मास को लगा रहा कि जद ले जाओ तो कारण बताना पड़ेगा आपको नमर दो बात है कि थे थारो फिर बठी गंटी मार्स को बलोई मोबाइल दे मेरे वकील ने गंटी मारो था मार्स को थे अच्छा वकील आप अपने इसाब से कर सकते हूं और आपको 24 गंटे के अंदर जद साब के सामने पेश करना पड़ेगा यह अधिकार जरूरी नहीं है कुछ नियमों के तहर कि अधिकार हट जाते जिनका कभी विश्तरित विवरन फिर करेंगे ऐसे याद रख लेना 22 है वो चोईस से संबन दीत है चोईस गंटे के ज्यादा नहीं रख सकते पुलिस कटरडी नियाले में पेश करना पड़ेगा अब देखो क्या क्या बताया अनुचेद उन्नीस यह स्विधान की रीद है छे परकार की सवतंतरता है पहली बोलोगा फिर सबाव हैगी फिर संतन होएगी फिर ते गुमोगा फिर बस होगा और फिर व्याखवार करोगा यार कितनों इजी है मैं डिटेल हो बता जिए और मैं सोट है 22 सिद्धी सरक्षन और 21 प्राण देख दोनों एक दुस्ते से रिलेटिद बाइस सोट वाला अनुट की लगी हमें इसे बताने में एक घंटा है क्योंकि हमने विश्त्रीत विवरण के है सोट में आप रहे है तो सोसन के विरुद अ अधिकार सोसन के विरुद अधिकार यानि अपने मूल अधिकार चल रहे थे सोसन के विरुद जो अधिकार है वो 23 चोईस में सोसन है यान 23 चोईस साल में सोसन है 23 चोईस के अंदर सोसन के विरुद इनका ट्रीक तो मैं पहले बता चुका हूँ लास्ट में दूबारा बता सोशन के विरुद अधिकार समानता सवतनता सोशन 23, 24 आगे क्या सारी? आज़ो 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 नोट्स लिखवाना सराज अरे यार मुल दिकार के शुरू से नहीं लिखाए तो मुल दिकार को छोड़के आगे वाड़ा दिखाना सुरू करते हुआ ठीके? चलो देखो सोशन के विरुद दिकार सोशन का मतलब 23, 23, 23 अब देखो अनुछेद 23 अनुछेद 23 अनुछेद 23 इसमें क्या है? मानव दुर्वेवार मानव दुर्वेवार बेगाल बलाद सरम निशीद है मतलब क्या योगुर्जीद है? आब बताओं नी दुआ छूत के बाद सबसे ज़्यादा दंडनी अगर कोई है तो वो अनुछे 23 है एस्प्रेसिता कान 17 17 के बाद सबसे कानूनन अगर मजबूत कोई है तो वो है ये यानि इसके अंदर मानव दुर्वेवार सरमानव दुर्वेवार में कौन-कौन शाहते देखो मानव दुर्वेवार में कौन-कौन शीची जावाए देखो नमर एक दास पर था चलो माँ आपको अटके क्यूसन पुछता हूँ, बताईए अकबर ने दास पर था कब बंद की थी, इतने में सारे बच्चे आ जाते हैं, बताईए अकबर ने दास पर था कब बंद की थी, बताओ जंदी से, आज नहीं मूल अधिकार के बाद वापस नोट्स दिखा दूए, इनका मैं फिर प अरे वाँ, क्यों यहार है, 64 society, 64, 62 में अकबर ने दास पर था, 63-32 ती, 63-64 में जजिया कर, यानि उस समय क्या किया जाता था, कि जैसे अकबर ने कोई युद्ध जीता, सामने वाला राजा हार गया, तो उनके जो सेनिक होते थे, उनको पकड़ लिया जाता था, और साथ बड़ा बुरा विभार होता था दास कासा विभार होता था यानि उनको सिर्फ जिन्दा रहने के लिए रोटी दी जाती थी बाकि सिर्फ उनसे काम करवाना था जैसे कोई दुरुग बढ़ाना है तो बाल लगा दिया बस रोटी खाओ दुरुग बढ़ाओ ये होता था बलाद सरम यानि दास पर्था जैसे हमारे आंक इबर बोले नहीं हाड़ी आज भी बहुत सी जगे ये पर्था परचलन में आज भी तो यह दास पर्था है वो इसी मानव दुर्व्यापार में नमर दो बेगार पलस बलाद सरम बलाद कार्थ होता है जबरदस्ती किसी से जबरदस्ती काम करवाना नमर तीन, मनुस्यों की वस्तुओं की तरह आयात निर्यात, सर दुबारा बताओ इसको, देखो मैं दुबारा इसको डिटेल से बताताओ, एक सब्द और दिख देता हूँ, स्त्रियों वे बच्चों का ए नेतिक व्यापार, टावरो, ए जगा कई जगा एजेंट बन रिया है नि, पचाँ जार में लिया वे बिनू, अठे बेच है, कुआर आनों, जो कुआर पणों दूर करे, बीननिया लिया आगे दे, पचाँ साजार, तीस, तीस हजार, बैजद फस है नहीं, यह अनुछे दमी फस है, क्यूंकि वो एक परकार का व्यापार है, पचाँ जार में लिया आगे बेच ये दे, वो व्यापार होता है, बीननिन समझगे लिए तो केश ठोकता है, इसी के अंदर आएगा, वो अनुछे दे, इसके अंदर, यानी एक तरीके से मनुस्यों का, स्त्रियों, बच्चों का आप ब्यापार नहीं कर सकते, किसी को बेच नहीं सकते, यह कोई मजदूरी, यानी मैं था ना कह दिए, कई बर कहे रहे हैं, मेरो एगरिमेंट होड़ा है, कि मी को अनुछे एगरिमेंट होगा है, मैं एक साल कातर एगरिमेंट कर रहा है, कि याठे पढ़ाओंगा, यह तो बंदुवा मजदूरी हो गई, यानी मैं यह नहीं कह सकता कि यह नहीं काम करना पड़ेगा, यह तो बंदुवा मजदूरी हो गई, तो वो बंदुवा मजदूरी भी किसी में आएगी, किसी के अंदर आएगी, यानी यह चीजे आती है, किसके अंदर मानों दुर्व्यापार के अंदर आती है, मंजीलो, हाँ, चल, चले, ठीक, नेक्स सकते हैं, अब इसके सर इसके विरूद क्या कानून बढ़े देखो, अनुचेद जो 23 है, 23 में, गोशित अपराद के लिए अनुचेद 35 के अंतरगात संसत जो है, वो दंडन ये, दंडन ये कानून बना सकती है, बिल्गुल बनाएगी इसके खिलाब बबबा, हर बार कानू मंते जाते हैं, ऐसा बहुत बार होता है, आपने देखा होगा, कई बार कहते हैं, यहां से इतने बच्छों को छुड़वाया गया, यहां से इतनी महिलाओं को छुड़वाया गया, तो वो इसी के अंदर आता है, शिक्षा नगरी कोटा से परणाम कोटा, सर बंदवा अनुछे 23 जो आपको मुक्ती देता है किसकी सीच छे इसी सीच छे यानि अनुछे बेगार है बलात सरम है इसके विरूद में यानि दास नहीं रख सकते किसी को आड़ी जगेन बोले नहीं, आपने गावाम आड़ी बोले, बेगार बलात सरम नहीं करवा सकते, जबरदस्ति किसी से काम नहीं करवा सकते, मनुस्य वस्त्रियों आधी का एनितिक व्यापार नहीं कर सकते, ये सारे और किसी को बंदवा मजबूर नहीं रहे, ठीक है, राम न अल्ला का जनम विल्कुल विल्कुल राम नम्मी को आप सबको हाथ इक सुखा आप चालो करते हैं जैसरी राम सबको अनुछेद अब आपको पताए कई जेल में भी रीप्या कमाऊ है जेल में अगर किसी भी केदी से काम करवाया जाता है तो उसको पैसा देना पड़ेगा मैंताना देना पड़ेगा क्यूं क्यूंकि आप उनसे भी बलात सरम नहीं करवा सकते बिना मजदूरी काम कौन करवास को टावरो ऐसा अदिनियम ये दीना बना भारत संग अदिनियम 1983 कहते हैं यानि 23 का उलंगन है अगर किसी केदी से भी काम करवा कि उससे कई फिलमाम को न देख है फिलमाम काम करवा फिर जलर साथ मां रिपिया दे क्यूंकि ये अनुचेद 23 का उलंगन है अरे वागर जी जोरगी बात आतो चालो लेक्स्ट अनुचेद 24 बस सीधा याद रखता हूं मैं तो कि 22 जो है वो अनुचेद 22 तो 24 से समन दीत है यान 24 गंटे से ज्यादा नहीं र कम आयू के बालकों के बारे में है यानि 24 वरसे कम आयू के बालकों आप खतरनाख जगए जैसे कार खाने जो खिमवारे पर्मकारियों से निशेद है और इसका कोई अपवाद भी नहीं है बाकि सब को है नहीं कि ये लेकिन इसमें ये अपवाद है इक तरीके का कोई खाऊंगा नहीं तो मैं इनको एक बार बोल देता हूं, देखो, बालग नियोजन अधिनियम 1928, कार खाना अधिनियम 1928, कार खाना अधिनियम 1922, किस्व अधिनियम 1926, बालशरम अधिनियम जो बना था हो 1926, इसके बाद उसमें चेंज हुआ था, 2026, इसके अनुसार 5-14 वरस के बालग को 13 खतरनाख चुने गए, उनमें काम नहीं करा सकते, 13 मुखे बेउसाय है, अगर करवा लिया तो 3 माह से 1 वरस तक की सजा, और 10-20,000 तक जुरुमाना अर्दुन, किता है, अधिर जाथ 23, सोसन के विरूद है, किसी परकार से किसी को बंदोवा मजदूरी नहीं करवा सकते, व्यापार 27 वड़ा है यान 27 वरस से कम बाल, बताओ किये समस्यारी है, तो ऐसे एका उनलाइन कोर्स रड़ने, ले ले तो, 20 तारीक को मेरी साथ दिया, बधाई हो बधाई हो तो हली, कोई बात नी उन सभी कुवारों के साथ मेरी सहनुव होती है आगे की सीजन को नहीं आँगा चलो तरह जूरू अब नेक्स यानि यान 2327 बहुतीजी है नेक्स साथ में पढ़ लेते हैं धरम की सौतन्तर्ता अधिकार कहां से कहां तक है यह अनुछेद 25-28 सबसे पहले समानता का अदिकार सौ्तनता का अदिकार गोसं के विरुद अधिकार अब किसके है वो रटाथ दिये थी उसमें मैंने ट्रीक बता दी थी अब है धरम की सौ्तनतार का अधिकार अनुछेद 25-28 बहुत दीजी है अब क्या बोन रहे हैं, मैं कमेट देख लेता हूँ, एक इनुट देख लेता हूँ उद्धियों पिछली बार अन्वानगर जिले में टोप था लेकिन मुझे बाहर निकाल दिया गया, अब की बार आपका आशिल बात से मेरे सरक मेरा सेलेक्षन होगा, गुरुजी वन पानवे, चलो बड़ी है, कोई बात नेड़ा कही ना कही, किसी ना किसी उम्मीद पे तो हम जिन्दा है पांच हजार कोश्टे थी, ये तो है नहीं कि सब लगने वाले थी कहीं ना किए, आपकी तैयारी है, तो इस तैयारी को आगे को कहीं ना कई दूसरा लगसे तो लेना पड़ेगा, जिसका पुलीस में नहीं हुआ, ये तो है नहीं कि सब का होने वाला था, जिस तो पहले ही बताई थी कि सब का नहीं होगा, होना तो 5,000 का और कुछ यह पूर रहते रही ओएजुकेशन ट्री तो बहुत बढ़ाई करियर अगर दर्थी पर बगवान है कोई रूप है तो वह आप मतलब मेरे को कभी कभी वैसूस होता है कि अपनी बगवान चैए कि बिलीवी डाइलग भी यह चलो कोई बात नहीं लिखते आगे बहुत मारे हो रहे बहुत सक्क्यों रहे है चलो कोई बात अनुछेद 25 क्या कहता है सुनिएगा सारी बाते द्रम से समंदीते और कंटीन्यू रहेगी बाद में बता दूँगा इसको कंटीन्यू कैसी आध करना है देखो समझो अनुछेद 25 का एक अन्तैकरण को मतलब है मन में कर तेरे मन में किये वो मनवें अन्तैकरण आंतरी किछ्या होती है अन्तैकरण समझो इसको दुबारा देखो पत्चीस एक कहता है कि अन्तह करण की सवतंतरता यानि धरम को यानि आपका जो भी धरम है धरम को अबाद रूप से मानना आचरण करणा की सवतंतरता दी गई है सर दुबारा थोड़ा डिटेल बताओ 25-28 दरम से समन दीते हैं सबसे पहले तो किसी दरम को मानोगे अनुचित 25 यानि आप किसी भी दरम को मान सकते हो अब देखो उसमें मानने के तरह आप कोड़ कोड़ से काम कर सकते हो अगर आप किसी दरम को मान सकते हो अन्तह करण या सब्द है अन्तह करण का अर्थ होता है आं कई दिए ना ना मैं तो श्हांन का भद्ध हूँ बिलकुल आप किशन के भद्ध हूँ ना मैं तो शाही बाबैन मौनूँगा खीक है मैं मेरी इच्छा है कि मुझे सिख THRAM अच्छा लगता है मैं सिख THRAM को स्विकार कूँ दूर। सुohljinkum से समझे निर्माद रूप से धरम को मान सकते और उसकी घोषना कर सकते हो जैसे मैं कहूं कि मैं हिंदू धरम को मानता हूं मैं अबाद रूप से बोल सकता हूं इस बात को सारजनी घोषना कर सकता हूं कि मैं हिंदू धरम को मानता हूं क्यूं क्यों कि ये स्विधान ने आपक अपलब ये हुआ कि हर धरम ने कुछ ना कुछ करमकांड है जैसे मान लो कि मैं जिस धरम को मानता हूँ उसमें पूजा पाठ है तो भई मैं पूजा पाठ कर सकता हूँ मेरे धरम में अगर ये है कि मैं तिलक रखू तो मेरी मर्जी है मैं तिलक रख सकता हूँ मेरे धरम में है कि पगड़ी रखनी है तो मैं मेरे धरम के अनुसार रख सकता हूँ मेरे धरम में अगर कड़ा पहना है तो मैं मान सकता हूँ क्यों कि आपके धरम के अनुसार जो भी चीजे हैं आप अपने धरम विचार परकट कर सकते हैं किसी को समझा भी सकते हैं, जैसे मालो कोई मेरा मित्र है, किसी दूसरे धरम का, मैं उसे समझा सकता हूँ, कि हमारे हिंदू धरम ये ये चीज़ है, हमारा हिंदू धरम ऐसा है, ऐसा है, मैं उसको समझा सकता हूँ, जबरदस्ती नहीं करवा सकता धरम परिवर्द में, समझा स सकता हूँ जितनी भी धार्मिक संस्ता हैं वो समझाती है धरम के बारे में लेकिन वो जबर्दस्ती किसी से धरम स्वीकार नहीं करवा सकते या ने मैं धरम की आचरन कर सकता हूँ धरम का परचार कर सकता हूँ मैं हिंदू धरम को मानता हूँ तो मैं यूटूब पे आके हिंदू धरम के सारे के सारे परवचन दे सकता हूँ यदा यदा ही धरमस से हिंदू धरम का परचार कर सकता हूँ मैं अगर किसी हिंदूों में किसी देवी को मानता हूँ जैसे मैं करनी माता हूँ तो तुम्हें परचार कर सकता हूँ, करनी माता की गुनगान कर सकता हूँ, तो यह यह चीजे भी आप कर सकते हो, अपने धरम का परचार भी दोस्तो कर सकते हो, चलो देखे, हाँ अगर आप रीट माता को मानते हो तो रीट माता का भी बेजिजक आप गोसना कर सकते हो कि मैं रीट माता को मानता हूँ, रीट माता का परमसी से हूँ, रीट माता की मैं कई सालों से पुजा कर दाओ, चल फीक है, तो आनि आप क्या कर सकते हो, इसमें परचा मान लो सिल्क डेरी मिलक लिया देऊ थे मान लो थे कोई पतवारी ना कह देऊ मार लो रीटारो रो धरम बोच्षानदार एक डेरी मिल ले ले राजया ही माज़ा एह हैं आप किसी को लालच देखे धरम का परिवर्ता नहीं करवा सकती है ये थोड़ी सी ध्यान रखना, बाकि आप अनिर्माद रूप से कुछ भी, लेकिन राज्य की ओर से धार्मिक सवतंतरता पर भी रोक लग सकती है, किसा धार पर देखी, लोग वेबस्ता, विल्कुर, जन्ता प्रेशान नहीं होनी ची, नमर दो, सता चार, नमर तीन स्वास्ति, देखो, कुछ चीजों पर रोक लगाई गई, जैसे मैंने कहा कि आप करम कांड कर सकते हो, अपने कापालिक संपरदाय है, कुछ संपरदाय है, जिनमें पहले मानों की खोपड़ी लटकाते थे या, बहुत सारी ऐसे, जोगी, मलब जोगी नहीं जोग, स समचान में किसी वेक्ती मर गई, उसकी खोपड़ी के अंदर जलपान क्या करते थे, अम नर्मूंड लटकाया रापता, यानि गड़ा गया अंदर नर्मूंड लटकाया रापता, ये चीजें बंद कर लेगे, ये सही नहीं है, सदाचार को देखते हैं, इन चीजों पर रो तो ध्यान रहे, हिंदू धरम से ही तो बोद धरम निकला है, हिंदू धरम से ही जें धरम निकला है, हिंदू धरम से ही सिक धरम निकला है, यानि ये दिन्नू भी हिंदू धरम के अंदर ही माने गई हैं, स्विधान के अंदर, यानि हिंदू धरम में खुद हिंदू आ गए जेन भी हिंदु धरम में माने गई हैं बोध भी हिंदु धरम में माने गई हैं और शिक भी हिंदु धरम के अंदर ही माने गई अब एक परसन जो बड़ा इंपोर्टेंट है उसको रटा लगा लेना कि अगर आप से पूछ ले कि शिक जो है वो करपान का धरन करते हैं शिक जो है वो अपने पास क्या रखते हैं करपान रखते हैं कच्छा कंगा के इस कटार करपान जो पांस चीज़े दीगी थी गुर्गोविन सिंग्जी ने उन में से करपान है अब आप और हम तो नहीं रख सकते याने हत्यारों के साथ जुलूस बगे रहे ये लेकिन शिक्कों को किस अनुचेद के तहट करपार रखने का अधिकार है तो याद रखना अनुचेद 25 अनुचेद 25 बड़ा इंपोर्टेंट क्यूसम है सिक्खों को कि सन उचेद के तहट करपान रखने का दिकार है और उचेद पक्ची रख्यक के दूँ सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो मैं बस एक बार आपकी करपा से जोब लग जाओ फिर मैं दंगा कर दूँगी सर आपकी पोल्टी लिकलास दुणना पफ्लोट हो जब ए बावडी कांगा दंगा करा गए तू सर मेरी जबरदस्ती साथी करा रहे है बचाओ हुझे फिलीज बचाओ अच्या जबरदस्ती कुण करा रहे है रहे है लोग आँ ही तो और ही को नहीं ही जबरदस्ती होन लाग रहे है अच्या इतो बड़ आदम है तू कर ले सरी मिलन लाग रहे है फुर्जीता कमेंट पढ़ लिए हमारो एक की नाम ले लिए थार नाम ले आगा चलो, नेक्स्ट चलते हैं, ओके, चलो पिती दूर कमेंट के जल्दी ताल है, मुबाइल में रोख के देखी यह और की चलो, नेक्स्ट, अनुछेद 26 यानि अनुछेद 25 कहता है, आप किसी भी धरम को मान सकते हैं अनुछेद 26 क्या कहता है? अनुछेद 26 यह कहता है, कि धार्मी कारियों परबंदन की सवतंतर था धार्मी कारियों में परबंदन की सवतंतर था अब समझो इस सीज़ को सबसे पहले धार्मी कारियों में परबंदन की सवतंतर था लेकिन व्यक्ति नहीं कर सकता, संस्ता कर सकती इस चीज की ध्यान रखना यालि इस अनुचेद में ये काये, ये सहुतनत्रता व्यक्ति के लिए नहीं है, धार्मी के संपर्दाई के लिए, जैसे रामकर्ष्न मिश्र अगर करें, वो एक संपर्दाय है, संपरदाय बनाता वेक्ति है जैसे मैं कोई नया संपरदाय बना दूँ तो वो संपरदाय का वेक्ति कर सकता है वेक्ति विशेस नहीं कर सकता कि इस संस्ता के तहत ये कारी हो रहा है यानि धार्मी कारियों में परबंदन की यानि ये अधिकार वेक्टी को नहीं है, संस्ता को है, समझ गई, ठीक है गोजी, अब आत्मारे समझ में आ गई, अगे चले, अब अगर संसद कोई चीज बनाई है, जैसे संसद ने बनाई है, जैसे अलिगड मुस्लिम यूनिवर्शिटी है, ये यूनिवर्शिटी कोई धार्मे कारिय नहीं कर सकती, संसद द्वारा बनाई गई अगर कोई है तो वो नहीं कर सकती, मेरे द्वारा बनाई गई कोई भी संस्ता हो, मैं कर सकता हूँ, जैसे मान लो कि मैं कोई संपर्दाई अलग से बना लूँ, तर्डी माता संपर्दाई, उसके तहत में धार्मिकारी करो, बनाईगा तो व अगर संसद ऐसी कोई चीज बनाता है, वो नहीं कर सकती, जैसे मुस्लिम युनिवर्शिटी है, वो नहीं कर सकती, ऐसा कोई कारी है, अच्छो गुर्जी आ बात है, हाँ मुना, आ बात है, चलो, बात समझ में आई यह अनुचेत 25-26 भोती जी है, 25 में किसी धरम को मान सकते पर करपान क्या है, करपान का मानले सिख जो रखते हैं तलवार, एन इसी दिवासा में तलवार माते हैं, ठीक है, अपन तरवार बोल देते हैं, करपान बोल देते हैं, करपान वो जी जो सिखों को 5 चीज़ें, गुर गोविन सिंग जी ने दी थी न, तो वो उनमें से एक पांट चीजे तो नहीं कच्छा, कंगा, केस, कठार, करपान उनमें से एक है करपान ठीक है करपान तलवार को बोखे चलो जंडा समिति का देख जंडा जेबी करफला नी जेबी करफला नी आज़ा चलो ठीक है अनुछेद 27 सबसे पहले धरम को मालेंगे धरम का परचार करेंगे, अब बात आती है टेक्स की 27 के अंदर देखें क्या निखा है धार्मिक अभीवर्दी हेतू कर्मुक्पी सरकार आपसे ऐसा कोई टेक्स नहीं ले सकती जो किसी एक धरम को बढ़ावा दे सरकार आपसे ऐसा कोई कर नहीं ले सकती जो एक धरम को बढ़ावा दे, जैसे सरकार कह दे कि हम हिंदू धरम के बढ़ावा के लिए आपसे टेक्स ले रहे, ना होना ना ऐसा नहीं कर सकती, यानि धार्मिक कारियों में कर की वर्दी, यानि ऐसा कोई कर देने के लिए बात दे इसमें लिखी गई है यानि राज्य जो है वो बीना बेदवाव करेगा लोकिक दार्मिक संस्ताओं की साहिता कर सकता है बीना बेदवाव साहिता कर सकता है जैसे हमारे महवीर स्वामी की 25 वी महा परी निर्वान दियुसाया तो सरकार ने उस आयोजन के लिए और क्या दिया मतलब आयोजन के लिए एक तरीके से साहिता की थी वो किसी दर्म को वर्दी नहीं कर रही थी जैसे महावीर स्वान दियुसाय तो आयोजन के लिए पैसे लग दे दिये सरकार ने आयोजन करवा दिया तो वो उस दर्म को बढ़ावा नहीं दे रहा है वो देक आयोजन करवा है है आयोजन करवा सकती हैं लेकिन किसी एक धरम को वर्दी को नहीं कर सकती है समझ गए क्या राम राम बाया आपने आइस मीती जे भी करना है चलो उपर चलो ये लो जी कितने अनुशेद हो गई एक चीज़ जार रखना सरकार ने तरीके निकार रखे यारी दार्मिक कर नहीं लगा सकती सरकार लेकिन सुल्क ले सकती है सुल्क लिया जाता है सेवा के बदले जैसे हम आपके विवस्ता कर रहे हैं मंदिर पे तो सुल्क लगाएगा लगेगा आपको कर नहीं ले सकती, सुल्क ले सकती है सुल्क होता है, सेवा के बदले आम इतना कुछ कर रहें तो, आप नहीं इतना करो लेकिन टेक्स नहीं लगा सकती समझगे क्या बात को, चैलो ठीक है लाइब कम है सज्दियाज कम है, कոई बात इंतreं कम है अरे आजकार उच्छी कोन रेट आप रहाएंगे कोई भी एक्जामिल जू मान दे हो देख लग कम बेशिव किये फ्राट पड़े है बाबा इन चीजों से उप्रूप सुके है चलो ठीक है मन देखे इगर मन देखे इगर मन देखे इगर चलो अनुचेद लास्ट 28 अनुचेद अठाई सिक्षन संस्ताओं के बारे में किसी भी सिक्षन संस्ता में धार्मिक शिक्षा निशेद है जैसे कोई भी स्कूल है उसमें यह नहीं है कि वो सिर्फ हिंदू धर्म की बाते करे हिंदू धर्म की किताबे लगा दे किसी भी दर्म को, यानि कोई भी शिक्षन संस्ता जो है, उसमें धार्मिक जो है, शिक्ष्या वो है निशेद, अनुछेद 28.1 के तैट ये बाद लिखेए, अब 28.3 में क्या लिखा है, जैसे 28.3 में हमारे सुबह सुबह और प्रातना होती थी, वैसे वो प्रातना हिंदू ध बच्चा होता है, वो स्कूल का बच्चा है, किसी के बैकाओं में, अगर गार्जन आका है, दियो का है, ओ छोरो, अगर सुबह प्रातना बाग नहीं ले रहे हैंगा, दो धोड मार गए, प्रातना करवानी है, वो करवा सकता है, टीचा, समझ गई, बाकी उसके लोग बाद सबसे पहले दरम को मानना, फिर परचार करना, फिर टेक्स, फिर सिक्षन समस्ता, कि इतनों इजी है, वो इंजी और के बताओं, कल हम कप्लीट कर देंगे, समझे क्या बात, होती जी, हाँ, ओके, ठैंक्यू, अरे वीत्रण क्या कह रहे हो, मैं करणी माता को मानता हूँ, ठीक है, अब मैं करणी माता से समंदित गरंतों को, अगर किसी को वित्रण करो, कि ये करणी माता का चारीसा है, या इसमें करणी माता की चमतकार है, तो वो परचार मैं कर सकता हूँ वई, परचार करने की सवतंतरता है, आप, सिर्फ आप बोसना कर सकते हो, आप धरम का परचार कर सकते हो, यह तो परचार का हिंसा है, तो इसमें कोई गलत नहीं है, हम जो पढ़ चुके हैं टोपिक कहां तक 28 तक, धार्विक वाड़ा पढ़ चुके हैं 25-28, आज एक छोटा सा है, उसके बाद में बहुत इंपोर्टेट शुरू हो जोगाज, संसकर्ती और शिक्षा समंदी अधिकार, अनुचेद 39 और 30, यानि आपको हमारी मानलो कोई कल्चर है, कल्चर है, हरवेक्ती के अपनी कल्चर है, हरजाती के अपनी एक कल्चर है, हरजाती में कुछ ना कुछ, माना कि हम सब मान लेके हम सब हिंदू है, लेकिन हि दो में भी अलग लग लोगों में अलग लग कल्चर है कुछ जनजातियों की कल्चर पुर्णते भिल है और हमारी भी कुछ जातियों की कल्चर पुर्णते भिल है तो हमारी कल्चर बचाई रखने का हमारे उपर जिम्मेवारी है और यह एक तरीके का हमारा अधिकार भी है 29-39-39 29-39-39 चालो देखिए सबसे पहले बात करते हैं आनुछेद 29 29 कहता है कि अलब संखियक वर्गों के वर्गों के हितों का सरक्सन परतेक नागरिक अपनी भासा जैसे मालो मेरी कोई अलग भासा हो परतेक नागरिक जो है वो अपनी भासा को है या अपनी ससकर्ती से संबन्दी जो भी चीज़ आए क्योंकि इस 29 में आएगी सारी भासा है लिपी है या ससकर्ती है उसको बचाए रखने का अधिकार है अनुचेद रास्तान के आउट में गई खेलने जाओं क्या भी शाता होते थी तरह एक चीग और बढ़िया चीज़ा में आगड़ा देख लेओ इंग ओपर बहुत बढ़ो बासन देश का ओफ लाइन तो बढ़िया खोला गए कि अब ओन लाइन में थोड़ो सो बढ़िया खोला गए क्योंकर तहीं बढ़ा बढ़ा महान किरकेत रांगी हमा तो खीवली बेश्ती कराऊं थोड़ो सो सोशल मीडिया पर बढ़िया खोला गए चलो देखे वैसे इसे चलो 29 के 29 दो सिक्षन संस्ताओं में परवेश के बारे में है किसी भी नागरी को जाती या फिर धरम जाती धरम लिती को बनाए रखने का अधिकार है यानि कि साधार पे किसी को भी परवेश से भी बंचित नहीं किया जा सकता किसी भी स्कूल सिक्षन संस्ता सरकारी प्राइवेट सद्साउं, जिनके अजिने सरकार्वार मानने के लिए यूर का लाग लागा tips अब प्राइवेट टीर जालते हैं अलब संक्य वरकी भासा लिपी संस्कर्ती को बचाई रखने के लिए अलग से सिक्षन संस्ताउं स्तापित करने का अधिकार है UPP CS 1997 में ये परचल भाई बस, बस, 39, बस, 39 एक में बचाना गिया है, दूसरा है सिक्षन संस्तागी बात आ लिए नोर्मल सी है, भई, एक दमी जी एक 39, 30, बहुत कम परशन पुछा जाता है यहां से ज्यादा तर तो अनुचियत सत्रा बगेर है, यह ज्यादा कुछी जाते है अब हम लास्ट पढ़ते हैं, जो कि अती, अती, अती महत्व वेरी, वेरी, वेरी इपोर्टेंट है, चलो पढ़ते हैं फिर करें शुरू नेक्स्ट है समवेधानिक, समवेधानिक उपचारों का अधिकार, बहुत इपोर्टेंट है, इतना इपोर्टेंट है यह, उपचार किस चीज़ का होता है, किसी ना किसी बिमारी का ही तो उपचार होता है, वे उपचार हमेशा बिमारी का होगा, यह जो अधिकार हमें दि गारंटी कोण लेता है, माल लो मेरे साथ किसी ने छुआ छूत की, तो इस चीज की गारंटी कोण ले रहा है कि आपके साथ छुआ छूत नहीं होगी, माल लो आप कोई दुकान पे सामाल लेने के लिए गए, माल लो गड़ी ले लिए के लिए, कहा कि हम गारंटी लेते हैं, क अनुछेद 32, इतना इंपोर्टेंट है कि डॉक्टर भीवराव अमेड करने इसे स्वीधान की आत्मा कहा, वैसे स्वीधान की आत्मा प्रस्तावना को बोला जाता है, लेकिन ये पूछले कि डॉक्टर भीवराव अमेड करने किसे स्वीधान की आत्मा कहा है, तो वो इसको क कहा है इस गारंटेट को कहा है इस उपचार को का है उन्होंने और यानि इसे हम कह सकते हैं ह多गी घरन में सक पर करना ना आधम में हरदे को ज्यादा में तो आज-सकल फेपटां गोए को गया सारा हर्दे दिल तूट यह बौर-दिल इसब अगर तो लेकिन अब बेरो चाले है का भाई एक लोग दिली सो क्यों को नहीं है फेपडागी भी बहुत जूरत है वित्ती वित्ती जूरत है फेपडागी भी तो इन हर्दे कैस का आपा हो ना रंग की एक राह चला तरास्तान के कोहिनूर हीरा हो बत्तों को आखरी उम्मीद और भी आएंगे बहारों की कलियां चुनने वाले तुमसे बहतर पढ़ने वाले हमसे बहतर पढ़ाने वाले और भी बहुत अच्छे अच्छे आएंगे आते जाएंगे लेकिन वह बात आपको अच्छे लगने लगे तो अच्छे हो गए नहीं लगते तो नहीं लगते हर् अगर आपके मूल अधिकार का उलंगन हुआ है तो अनूचेद 226 के तहत हाई कोर्ट ज्यान ले जा सकते हो यानि आप कोर्ट में दिख आपनी रक्ष्या कूण कर रहे हैं कोर्ट कर रहे है हर कोई ड्र रहे हो क्यों है कोर्ट उड्र है पुलीस से निड़ रहा, कोई कोर्ट से ड़रे लोग है क्यूक죠 हमारा सरक्सर जो है वो कोर्ट है तो गला आंग पर इसके तहत आप कोर्ट आम सुणो कभी नाम सुणाए या आपने जन्हित्याची का जन्हित्याची का बताओ क्ये चीज़ है जन्नित याचीक आचे ज़े गुरु ज़ंबेश्वर की जए हो जबेश्वर महाराथ की ज़े हो शराव की भारता भुगोल आईगा न, मेरी कलास आरी उनकी भी आईगी, जब मेरा गह पाएगा उस दिन उनकी कलास आईगी बिल्कुल भारत की भुगोल हम शूरू करें आपको करवाएगे पूरी और आपको तो अलग गंटा लगा दो जब आपकी कलास उटकी में बहुत रोई और मतलब देश तो क्या बात है विशू गुरू बढ़ने ही वाला है लोग कलास के लिए रो रहे हैं चालो हाँ जी अरे बताईए क्या है जन ही तियाची का इंग्लीज में क्ये बोले हुरू हाँ ठीके हो अरे क्या बात है कबीर जी का है पर साइदी ये दोहा बताईए बताईए जल्दी बताईए ऐसा ही मा आई गया क्या बात कर रहा है बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है तो जल्दी बताईए फिर मैं करूँ अब जरूरी थोड़ी है किया आदमी के पास पैसा हो कई बार अकबार में ऐसी न्यूज चपती है कि देखिए यहाँ लोगों के साथ क्या हो रहा है यहाँ इनके अधिकार तक नहीं मिले हुए उस आधार पर भी कोरट कारवाई कर सकता है यह ऐसा हो क्या रहा है कि कोई बेक्ती कोरट में जायरिट लगाए किसी संग्यान के आधार पर जन हित याचिका के आधार पर भी कोरट इस बात पर कर सकता है कि देखिए यहाँ तो मूल अधिकारों का अनन हो रहा है कारवाई करता है तो वो करता है पांच परकार की कारवाई और बड़े ही इपोर्टेंट ने इनको एक एक पो हम बड़े अच्छे डिटेल से समझते हैं यानि त्वेधानिक उपचारों के अधिकार के तैत यानि अनुछेद पतिस दो के तैत सुप्रीम कोल्ट पांच परका है रडबली टी रीट को निया रीट परकार की यानि जब आपके अधिकारों का हनन्द होगा तो पांच परकार के ओप्रेशन किये जाएगे किसके द्वारा को रट के द्वारा अब देखे हो पांच परकार की ओपरेशन कोन-कोन से है 31 तो वो संपत्ति वाला था तो वो अठा दिया चलो देखे सबसे पहली रिट है बंदी यानि बंदे के गरारी वैं बंदी या थारी कोई बंदी है निए या बंदी होगी बंदी को करना है परतेक्स परतेक्स सी करन थारी इंगलीस बताओं हमें यां इंगलीस की भी जूरड पडती है Libius Corpus बंदी का मतलब वो बंदी निए जो बंदी आपको कई जगे बंदी बोना जब बंदा बंदी ये बंदी वो बंदी है जो बंदी बनाया जाता है यानि किसी को जेल में डाल गिया वो बंदी उस बंदी को परतेक्स करना है किस के सामने कोरट के सामने नाम में पता देखो नाम में सब सुपा बंदी यानि इसका आर्थ होता है व वेक्ती को परस्तू करना यानि मान लो किसी को गिरवदार किया तो इस गंटे से जादा होगे तो भई उसका कोई दोस्त कोई वकील कोर्ट में लगाएगा कि ये कर क्या रखा है आपके सामने पेस ही नहीं किया उसको तो वो ही है फिर कोर्ट आदेश करेगा कि उस बंदी को ऐसे वेक्ति आप अधिकारी के विरूद होता है ये यानि ऐसे अधिकारी के विरूद होता है ये बंदी परतेक्स करो जिसने किसी वेक्ती को अवेद रूप से बंद कर रखा है निरुद कर रखा है नाम से पता चल रहा है बंदी को परतेक्स करो तो बंदी बना रखा है उसको हमारे सामने पेस करो, हम पूछेंगे क्या मामला, आपको 27 गंटे रख लिया, आप हम करेंगे उसके उपर 6 महीने रखना, 12 महीने रखना क्या है, तो वो ही है बंदी पर देख सिंस करें, आराम से याद रह जाएगा, कोई टेंशन, इसमें ज्यादा सोचा विचारी करन आगे चलो, चलो, आगे चलो, देखिए, ना मर्दों के, परमादेस, मेंडेमस, आदेस के उपर जो आदेस होता है, वो इपरमादेस है, अरे इन सब्दों के अर्थ में सब कुछ छुपा है, आदेस के उपर आदेस, एक चीज बताओ, आपके गर में में है, आपके पिता जी, हो सकता है, आपके दादा जी जिन्दा होगे, तो आपके दादा जी में है, आपके दादा जी को, लास्ट आपके दादा जी सुप्रीम कोर्ट है, आपके पिता जी हाई कोर्ट है, आप भी जिला के अंदर ही आते हैं, ठीक है, जिस अमेशा बड़ा वेक्ति छोटे को देगा, आदेश हमेशा बड़े वाड़ा छोटे वाड़े को देगा, परम आदेश यानि तकड़ो आदेश यानि हम आदेश देते हैं, इसका अर्थ हुआ कि हम आदेश देते हैं, यानि बड़ा नयाले, छोटे नयाले को आदेश देगा बड़ा जो है वो छोटे को आदेश देगा प्रमादेश का अब देखो ये जो जारी की जाती है ये नयाले द्वारा किसी वेक्ती या फिर अधिकारी के विरूद भी हो सकती है किसी वेक्ती या फिर अधिकारी या दिनस्त नयाले सरकार या फिर निगम को अवेदकार ये करन यह जो परमादेश है वो ऐसे अधिकारी के लिए की जाती है कि जो सारवजनिक नियमों का सारवजनिक कर्तवियों का पालन नहीं कर रहा हो यानि जो सारवजनिक कर्तवियों का पालन नहीं कर रहा हो इनकार कर रहा हो उसके विरूद की जाती है लेकिन ध्यान रहे ये कभी भी राष्टपती या राज्यपाल के विरूद नहीं होती राष्टपती पलस राज्यपाल के विरूद नहीं होती मान लो चिक्ष्या के अधिकार के तैद आपको जाती बगेरे से विवेद नहीं किया जा सकता आप जाति कमान लोग को किसी स्कूल में आप एडमिशन कराने जाओं और वहां का H.M. साब ये कह दे कि नहीं नहीं तेरी आ जाती है नहीं आ जाती है नहीं आडमिशन ही को लिया तो ऐसा नहीं कर सकता फिर बड़ा दिकारी से कहेगा कि हमादेश दे रहे ये हो गया परमादेश प्राइवेट के विरूद नहीं कर सकते जहान रहे मैं करद्यापक हो आप से पढ़ने का लगी अनुग हो ठेके थगे कबीर भीन मांगे मोती मिले मांगे मिले नभीक मरना बला है तो रोच्या मांगन से मरना बला जे कोई मांगन जाए उससे पहले वो मरा जो खुत नट जाए समझे है पभीर जी का मनना भी दोवाब हो था लड़ी चाल कोण कोण सी बताई बंदी को परतेक्स लाओ हम आदेश देते हैं परमादेश बड़ा अधिकारी बड़ा कोल्ट या कोई तीसरा परतिसेद परतिसेद जिसे इंगलीज में बोलते हैं प्रोहाईवी थेसाल यानि परतिसेद का आर्थ होता है परतिसोद नहीं है ये परतिसेद है परतिसोद होता है बदला ये परतिसेद है परतिशेद कार्थ होता है मना करना मना कोण कर सकता है मना भी हमेशा बडोडो कर सकता है छोटियों बडोडों कर सकता है यानि बड़ा नयाले छोटे नयाले को ही मना कर सकता है छोटियों नयाले कह देऊगे फेतार पिताजी नहीं कह देऊगे वरिष्ट न्याले द्वारा अधिनस्त या अर्ध न्याईक भी रुदू ये रिट रिट नहीं ये रिट ये रिट जो है वो उसी स्थिती में जारी होगी जब कारवाई किसी न्याले या अधिकार छेतर से बाहर बगेर वो तभी जारी होती है यह परती से तभी मना ही की जाती है अब लिए आगे बात नहीं है इसीज़ मना ही है ये भी बड़ा न्याले छोटे न्याले को करता है की कह रहा हूँ एक मिल्ट कमेंट पड़ी की कहनो सारे है तरेप में कलास क्यों नहीं आ रही कलाएगी दो दिनों से थोड़ा वीजित ही वीजित ही ना वीजित ही हम कुछ ना कहीं कह सकए उनसे कि इतने जज़वातों के बाद रही आजनवी के अजनवी रहे इतनी बुलागा तो पड़्रन आएडा हो साहिरी सुना आएडा हो करो, आपकी English बहुत आभी तो ठी एक दस्यूम तो ठी बादर सिरी आठाशा करना गया, वाकी English पड़ी को छी, जुर्टमर पड़ी तैयार कर ले, आम पुए टेंचन नाहीं बाथ को नि, चलो, थोड़ी बहुत सकॉपन भी क्ले लिए, चलो, प्यार नम्मर रिट है उत्प्रेशन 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 साइंस के अंदर हुए तो बिया आचीज है कि यह चीज है उत्प्रेशन यानि कोई चीज अपने पास मंगवा लेना मार्गन बेज दे यानि उत्प्रेशन कार्थ हुआ कि मंगवा लेना या फिर पुर्ण ता सुचित करना मानने बता तूँ उपर मंगवाले के छोटी यो बड़ोड़े कोने कोई चीज मंगवास कहेगे ना गुर्जी छोटी यो बड़ोड़े कोने बड़ोड़े छोटी यो बड़ोड़े कोने हो यानि उपर वाड़ा न्याले छोटे वाले न्याले से कुछ मंगवाएगा यानि उत्प्रेशन के अंदर क्या होता है ये अधिनस्त न्याले उसे मंगवाया जाता है यानि आपके अधिन जो ये मामला है ये हमारे पास बेजिए पर क्यों बेजिए? इसके पीछे कारण होता है कि भी आपके पास ये जो मामला आया हुआ है माल लो कि कोई पढ़ाने से समधित मामला गया कोई तो ये नयाले जो है उपर वाड़ा नयाले नीचे बाड़े से कहेगा कि भाई साब हमारे पास बेद ये मामला कारण देखो इसका क्या है देखो समझो कोई नयाले अपने पास किसी मामले को क्यों मंगवाईगा इसके तराक पारी क्या भाव ओ या फिर काम ज्यादा वाधी क्यों नियाय सहीं नहीं क्या तो अगर ऐसा को यह एक फैसिल सुनाई उन बेजो उपरनो न्याले याणि अगर न्याइ सही नहीं वहा है यानि नैसर्गिक न्याइ का उलनगर या फिर कोई निरने सुनाने में आपनी गल्ति कर दी यानि छोटे वाला न्याले अगर निरने सुनाने में गल्ती कर दे तो भी यह जान रहे परतिसेद और उत्परेशन दोनू जो है वो अधिनस्त न्याले को उपरी वाला न्याले करता है यानि ये दोनु चीजें जो है जारी करता है वो उपरवारा न्याले नीचे वाले न्यालियों के लिए यानि अधिनस्त न्याले के विरुद जारी किये जाते हैं ये दोनु के दो अब एक चीज और बता हूँ आपको ले परतिसेद परति सेथ परति सेथ कार्थ होता है मनाही यानि रोकनी और दूसरा है उत्प्रेशन देखो अधर हो स्टे नाम सुनेट वोगे С्टेख है स्टेख उनजवया माँ बता हो स्टेख उनजवया एग नमर या दो नमर सीधर लिखती हो एक नमर या दो नमर बता उस्टे कॉन सा इसमें कहा है नहीं मैं श्टे लियाए हो वो श्टे किये है भीमा वाड़ा क्या हाँ वो करवा देंगे वो गुरुजी उनके कोई साधी बगेर होगी इस वज़े से आज कल दो तीन टीचर छुटी पे कि साधीयों का चीद न वो आम करवा देंगे बताना इसमें स्टे कॉन सा इसमें देखिए स्टे लियाए हो मैं वो श्टे बोज़ोर की चीज है वहां लोग को या दिनस न्याले ने आपको दे दी सजा और थेत्तुन्द को गारा मरवाओ को बेटियाव आप जल्दी सीवी पर स्टे लियाओ उपर ले न्याले हैं लिजाओ लास्क सुब्रीम को अठाई उसने फैसला दे दी है उसके विलो तो कोई है नी लेकिन ये बड़ा काम आता है स्टे ये तो कारवाई के दोरान कारवाई रोकने मान लो कि न्याले ने ओडर दिया है कि ये सड़क खोड़ दो अब क्या है तो उस सड़क के अंदर मालो नहीं सड़क निर्मान का दिया है कुछ घर जो है वो सड़क से नीचे हो जाएंगे उनके गर पे पानी बरेगा तो उनके पास और तो कोई लाज नहीं है बोल मैं स्टे लिया है तो वो उस्टे है यानि होते कामने रोकण खातर जुक है वो तो है स्टे के परती सेथ अब अगर निर्ने दे दियो निर्ने देगे कोरट समाप्त कर दियो बिंगे विरूद जुक है वो है परती सेथ समझया के बात ने ये तो किसी काम को हो रहा है उसको रोकने के लिए ये अगर कोरट में आदेश दे दिया उसके विरुद कारवाई ये एक तरीक है कि मानने बेज तुम के मामलो है समझया बात ने दोनू चीजों में थोड़ा सांतर है लास्ट और पाँच भी बताईए भाई साब आपने कैसी किया अधिकार प्रच्छा क्यों वारंटो अधिकार क्या है आपके पास यानि इस नाम में पता चल रहा है अधिकार क्या है मानलो पटवारी जी स्कूल से एक करण उर जा अब मैं मास्टर जी चले आजा मान लेओ कोर्ट में तो कोर्ट कहेगो कि पटवारी जी थे आप बताओ कि स्कूल चेक करने कुन से दिखार गयता है दिया था नहीं दिखार दियो कुनो जी अब मान लेओ थे बस गया अंदर बेठिया पुली सारों आगे कहें दिल्या आप टिकेट दिखा तो फिर आप जा सकते हो कि भाई साब कोरट इन से पूछ सकता है कि आप ये बताईए आपको टिकेट चेक करने का अधिकार दिया किसने ये पावर आपके पास आई कहां से कई बार ऐसे कारिये कर देता है अधिकारी तो बाद में समस्चा ही पैदा हो जाती है वो ही अधिकार प्रच्छा है कि आपने किस अधिकार के तैट किया ये ये है अधिकार प्रच्छा यानि ऐसे वेक्टी के विरुद जो लोगपद का अवेद रूप से कर रहा हो कई बार क्या होता है कोई वेक्टी नोकरी कर रहा है जैसे भोज में नोकरी कर रहा है बहुत सारी ऐसे कर लेते हैं और इधर बीए कर रहे हैं वो रेगुलर तर भोजकी नोकरी कर रहे हैं इदर बीए रेगुलर कर रहे हैं यानि आपके फोरूम बरना या पेपर दे दिया मालों किसी प्राइवेट स्कूल से कर रहे हैं वो अब क्या होता है किसी न किसी दोस्त को तो पता होता है इस चीज़ का अब यहां से बाद मालो यहां बीए की रच्छी नोकरी लगया मालो फोजकी कर रहा था वो यहां से बीए कर ली उसने बराबर में रेगुलर और उसके बादे वो ऐसा ही बन गया 20 साल तक करता रहा है उसके दोस्त को पता था एक दिन दोस्त के साथ बिगड़ी उसने कारवाई कर दी बोले ये जब फोज की नोकरी कर रहा था रिदर रेगुलर बिये कर रहा था भाई साब तुरंट आदेश आएगा कोर्ट का लिए आप ये बताईए जब आपने फोज की नोकरी भी वा कर ली रहा रेगुलर बिये भी कर ली कैसी होता है हमें भी समझाईए तब आपने जो 20 साल नोकरी किया है सरकार ब्याद सही तरिकिया लेगे मांगा देगी चालो आजो यानि किसी लोग पद को अवेद रूप से कोई जारी कर सकता है इसको यानि ये जो पद आपने ले रखा है वो कैसे ले रखा है भाई ये बताईए इस रिट का अवेदन कोई व्यक्ति कर सकता है किसी के भी खिलाब सकता है समझे क्या बात को अधिकार परचो गुर्जी समझ गया एल्योजी अनुचेद 32 पांच परकार की रिट जारी करता है पांचु परकार की रिटा मैं थान बता दी, नॉर्मल है एकदम, लेकिन भोट इंपोर्टेंट है बहुत इंपोर्टेंट है वेरी वेरी इंपोर्टेंट है बंदी को परचिक्ष लाओ हम आदेश देते हैं परति शेद मना ही कर रहे हैं उत्प्रेशन उपर भेजो और अधिकार प्रच्ष यानि किस अधिकार के तहतो आप ने ये का रही है अब बताईए कहां क्या समस्या आ रही है अब अनुछेद चो तीस अनुछेद चो तीस ये तब लागू होता है जब सेना की वीदी लागू हो सेना यानि मान लो कि सेनिक सासन लगा हो तब आपके अधिकार मान लो सेनिक सासन लगा हो और फोजी को बाब कर फिला गड़ा है कोई बारे फिर तो फोजी पकड़े दो च्यार वेल दे तो यह मतलब वो कोई नी कोरट में थे उड़िया हुआ क्यों क्योंकि उस समय अलग रूल होते हैं उस समाथ की अधिकार काम नहीं करते तो वो होता है अनुचेद 34 के तहट आप इसको चुनोती नहीं देशके मेरा अधिकार था गूमणे का नहीं भाई कर्फ्यू लगा था तेरा अधिकार स्माथ हो गया था अनुचेद 35 इसमें लिखा है कि संसथ जो है वो विद्धी बनाने की सक्ति है विद्धी बनाने की सक्ति यानि इन अधिकारों से समदित कोई कानून बना सकता है वो सिर्फ संसत बना सकती विधान मंदल नहीं बना सकता है